हेलो बच्चा लोग, welcome to the session. This is your favourite platform SSP, welcoming you all in this beautiful session. आज हम लोग कंप्लीट चैप्टर करने वाले हैं semiconductor, complete chapter specially for NEET and you can see that आप जो है CUET की जो प्रिपरेशन कर रहे हैं उसके लिए भी ये पूरा कंप्लीट वीडियो अगर आप देखते हैं तो आपका सेमीकंडक्टर बहुत अच्छे तरीके से हो जाएगा। NEET के अंदर यहाँ से दो से तीन सवाल आते हैं और आप हंड्रेड परसेंट ये सवाल बना पाएंगे। So watch this session till the end. तो बच्चों अगर हम बात करें कि आज के क्लास की, तो आज के क्लास का जो हैंड रिटन नोट्स है वो मैं आपको टेलीग्राम के अंदर प्रोवाइड करूंगा। इस बैच का नाम है प्रचंड Batch, जो कि यूट्यूब पर पूरी तरह से फ्री है। अगर आप लोग नए हैं इस चैनल पे तो सब्सक्राइब जरूर कर लेना, press the bell icon, because मैं NEET की तैयारी पूरी तरह से फ्री करा रहा हूँ। प्रचंड Batch के बाकी लेक्चर्स को देखने के लिए आप playlist को विजिट कर लीजिए। playlist में प्रचंड Batch का playlist मिल जाएगा, वहाँ पर आपको प्रीवियस सभी चैप्टर्स के NEET के specially NEET point of view से आपको सारे चैप्टर्स मिल जाएंगे। ठीक है, आप मुझे इंस्टाग्राम पर भी फॉलो कर लीजिए, वहाँ पर भी काफ़ी अपडेट मैं देते रहता हूँ, that is Sachin underscore sir underscore physics. And yes, notes के लिए आप टेलीग्राम ज्वाइन करना बिल्कुल ना भूलें। यहाँ जो कुछ भी लिखूंगा वो नोट्स आपको टेलीग्राम में मिलेगा, जिसके लिंक वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स के अंदर है। चलिए शुरुआत करते हैं। तो सेमीकंडक्टर के बारे में मैं आपको बता दूं, सबसे पहले इंट्रोडक्शन में ही मैं जाऊंगा सेमीकंडक्टर के इंट्रोडक्शन के बारे में। ये चैप्टर के बारे में लोगों का बहुत ज़्यादा डर है, लोगों को लगता है कि यार ये चैप्टर में से कुछ भी आता है, कहीं से भी आता है, क्वेश्चन बन नहीं पाता, चाहे वो NEET की तैयारी करने वाले बच्चे हों, चाहे BOARD की तैयारी करने वाले बच्चे हों। बट ट्रस्ट मी, आपको ये वीडियो देखने के बाद आपको प्यार हो जाएगा इस पूरे चैप्टर के साथ। ये मेरा फेवरेट चैप्टर है बच्चों, मैं जब भी पढ़ाता हूँ बहुत दिल से पढ़ाता हूँ। सो आप इस लेक्चर को देखिए, लास्ट तक बने रहना, आपको बहुत मज़ा आएगा। ठीक है, so let us talk about semiconductor. अगर आप हम डेली लाइफ के बारे में बात करें तो आज आपके हाथ में सेलफोन है, लैपटॉप है, बहुत सारी ऐसी डिवाइसेस हैं जिसका आ, हम लाइफ में ना हम अपनी अप, हम इमेजिन ही नहीं कर सकते हमारी लाइफ मोबाइल के बिना, लैपटॉप के बिना, लाइट के बिना। इन सब जगह पर सेमीकंडक्टर है। अगर आज के पच्चीस तीस साल पहले का सिचुएशन को इमेजिन करो, तब शायद आप लोग अभी सत्रह सोलह साल के बच्चे हो, तो दो हज़ार के बाद पैदाइश वाले बच्चे हो, लेकिन हम लोग नाइन्टीज़ के किड्स हैं। तो हमें याद है सबसे पहले सेलफोन आया करता था, बड़ा मोटा सा नोकिया का होता था। कंप्यूटर भी भारी भरकम होते थे, कभी कभी कंप्यूटर के टीचर कंप्यूटर लैब में लेके जाते थे, गेम खिलाते थे, तो बड़ा मज़ा आता था। वो एक टाइम था जहाँ पर हर चीज़ बहुत बड़ी होती थी, काफ़ी बड़ी साइज़ की होती थी, लेकिन आज के टाइम में चिप पर हो गया है सब, एक छोटा छोटे पतले से सर्किट पर हो गया। रिमोट देख लो पतला सा हो गया, मोबाइल देख लो पतला सा हो गया, ये सब सेमीकंडक्टर की ही then है। बट वास्तव में सेमीकंडक्टर की खास बात क्या है कि सारी चीज़ें इतनी पतली हो गई। अब देखिए मैं समझा रहा हूँ बहुत ही सिंपल लैंग्वेज है, पतली हो गई इसका मतलब ये नहीं कि सेमीकंडक्टर है।
बट छोटे चीज़ से आप बड़े बड़े काम कर सकते हो, वो है सेमीकंडक्टर की खास बात। और ऐसी क्या खास बात है कि सेमीकंडक्टर के अंदर की जो चीज़ों को हम अपने हिसाब से जो है चेंज कर सकते हैं। और अरे शुक्ला जी लाइट गिरा दिया हमारा, जस्ट अ सेकेंड में चलो, ये देखो लाइट गिर गया है, लाइट भी हमसे नाराज़ हो गया था, गिर गया, लेकिन चलो अब सही है। तो बच्चा मैंने यहाँ पर एक पॉइंट लिखा है, मैं आपको ये समझाना चाहता हूँ कि सेमीकंडक्टर क्यों इतना स्पेशल है। भाई कंडक्टर भी है, इंसुलेटर भी है, आपको पता है कंडक्टर में करंट फ्लो होता है, इंसुलेटर में करंट फ्लो नहीं होता, लेकिन अलग से physics में सेमीकंडक्टर की क्या खास बात है। तो अगर मैं एक कंडक्टर के बारे में सोचूं तो उसके अंदर इलेक्ट्रॉन है, राइट। बैटरी के साथ मैंने कनेक्ट किया तो ये इलेक्ट्रॉन मूव करने लगेंगे, मोशन होगा और करंट बन जाएगा according to the formula V is equal to I R, जिसे आप ओम्स लॉ के नाम से जानते हैं बहुत अच्छे तरीके से। बच्चा अगर हम इसका ग्राफ बनाएं तो ओम्स लॉ का ग्राफ कुछ इस तरीके का आता है, correct. This is V versus I, या फिर आई वर्सेस वी आप कह लीजिए। वोल्टेज बढ़ रहा है तो करंट भी बढ़ रहा है, वोल्टेज घट रहा है तो करंट भी घट रहा है। ये कुछ स्ट्रेट लाइन इस तरीके से आप यहाँ पर भी वी कर सकते हो, यहाँ पर भी आई, आई वी को चेंज कर सकते हो। सो पॉइंट यहाँ पर यह है कि आपने वोल्टेज बढ़ाया तो करंट बढ़ रहा है, क्योंकि आपका ये जो इलेक्ट्रॉन के मोशन है उस पर कंट्रोल नहीं है। जरा सोचिए कि क्या हम ऐसा भी कर सकते हैं क्या कि अगर मैं यहाँ पर वोल्टेज को बढ़ाते रहूं लेकिन somehow if we can control the motion of current, तो यही ग्राफ कुछ और में कन्वर्ट हो जाएगा, यही ग्राफ कुछ ऐसा हो जाएगा, राइट। यानी शुरू में, अब मैं यहाँ वी लिखता हूँ, यहाँ आई लिखता हूँ सरलता के लिए। शुरू में हम देख सकते हैं कि हमारा वोल्टेज बढ़ रहा है बट करंट बच्चा लोग क्या है, ज़ीरो है। लेकिन सडनली इस पर्टिकुलर वैल्यू के बाद जप करके करंट आपका बढ़ा, तो आपको नहीं लगता कि आपने कुछ डिवाइस की प्रॉपर्टी ही चेंज कर दी? बट आप ये कर कैसे पाए? बेसिक सोचो कि अगर हम मोशन ऑफ इलेक्ट्रॉन, पहले इलेक्ट्रॉन चल रहा था चल रहा था, वोल्टेज बढ़ रहा था, इलेक्ट्रॉन चल रहा था चल रहा था, वोल्टेज बढ़ रहा था, इलेक्ट्रॉन चल रहा था चल रहा था, तब आप कुछ नहीं कर पा रहे थे। सो नॉर्मल ओम्स लॉ जो आप पढ़े हो। लेकिन अगर आप मोशन ऑफ इलेक्ट्रॉन को कंट्रोल कर ले गए तो आप यहाँ से वोल्टेज बढ़ा रहे हैं, आप यहाँ से वोल्टेज बढ़ा रहे हैं, बट इलेक्ट्रॉन चल ही नहीं रहा है क्योंकि आपने कंट्रोल कर लिया। फिर उसके बाद वापस आपने वोल्टेज बढ़ाया, करंट अभी भी ज़ीरो है, सडनली एक वोल्टेज के बाद करंट बढ़ना स्टार्ट हुआ। ये जो आप कर रहे हो ना, ये आप नहीं कर सकते हो, ये सेमीकंडक्टर कर सकता है। तो सेमीकंडक्टर की खास बात ये है, why semiconductor is so special, because of this uh, special reason, and that reason is कि हम कंट्रोल कर सकते हैं मोशन ऑफ इलेक्ट्रॉन्स को अलग अलग तरीके के सेमीकंडक्टर्स बना करके। तो पूरा आप बेसिक पढ़ोगे, आपको ये बीएससी में भी काम आएगा, ये आपके इंजीनियरिंग में भी काम आएगा। बहुत सारे स्टूडेंट्स पिछले चार पाँच साल से इस चैनल से जुड़े हुए हैं, वो कॉलेज में जाते हैं तब भी चैप्टर्स को देखते हैं।
तो will love this. Clear हुआ ये पॉइंट? ठीक है। अब आपके घरों में टीवी है, you know बहुत सारे ऐसे डिवाइसेस होते हैं, ट्रांजिस्टर होता है। अब ये जो मैं माइक पहना हूँ ये यहाँ इसके अंदर ट्रांजिस्टर है, ये भी सेमीकंडक्टर है। तो दुनिया भर के एग्जाम्पल हैं, राइट। तो उन सभी एग्जाम्पल के निचोड़ में आपको ये याद रखना चाहिए कि कैसे हम क्यों सेमीकंडक्टर को इतना स्पेशल समझते हैं। अब बात करते हैं सेमीकंडक्टर के बारे में। जनरली हम जो सेमीकंडक्टर इस पूरे चैप्टर के अंदर NEET point of view, C U E T point of view या आपके BOARD पॉइंट ऑफ व्यू से देखने वाले हैं, वो आपका सिलिकॉन और जर्मेनियम है। उसमें भी सबसे ज़्यादा सिलिकॉन के बारे में हमें चर्चा करनी है। तो आइए अगर हम सिलिकॉन के बारे में समझें तो बच्चों सिलिकॉन का जो एटॉमिक नंबर होता है वो हम सब जानते हैं, दैट इज़ 14, करेक्ट बात है। अब अगर मैं आपसे कहूँ कि इसका इलेक्ट्रॉनिक कन्फिगरेशन क्या है तो आप बड़े आसानी से इसका आंसर दे देंगे कि सर इसका इलेक्ट्रॉनिक कन्फिगरेशन तो पहले वाले ऑर्बिट में दो, दूसरे में आठ और तीसरे में चार, क्योंकि दो आठ दस और चार चौदह हो गए। लेकिन बच्चा लोग अगर हम इलेक्ट्रॉनिक कन्फिगरेशन थोड़ा सा साइंस के भाषा में, क्योंकि हम इलेवन ट्वेल्थ के विद्यार्थी हैं उस भाषा में समझें, तो इसको इस तरीके से कहना चाहिए one S two, two S two, two P six, three S two and three P two. S P D F कक्षक होते हैं हिंदी में, इन्हें ऑर्बिट्स कहा जाता है, के एल एम एन सेल्स होते हैं। तो एस ऑर्बिट के अंदर हमेशा दो की कैपेसिटी होती है और वन एस के अंदर दो इलेक्ट्रॉन बैठे हुए हैं, यानी ये फुल है पूरी तरह से। एस के अंदर दो बैठ सकते हैं, दो बैठा हुआ है, फुल है। पी के अंदर छः बैठ सकते हैं, पूरी तरह से ये भी भरा हुआ है। एस के अंदर भी भरा हुआ है, लेकिन इस पी की कैपेसिटी छः की है और बैठे कितने हैं, दो। इसका मतलब ये हुआ कि सिलिकॉन में अभी भी चार की कैपेसिटी है। इसका मतलब ये हुआ कि एक silicon,
Okay, I found this on the web for silicon में अभी भी की कैपेसिटी है।
अरे काहे परेशान कर रही हो, आए चुप हो जाओ तुम, नहीं चेक करना।
Check it out.
हाँ कभी कभी सीरिया भी परेशान कर देती है। तो बच्चा एक जो सिलिकॉन है वो अपने ही जैसे चार और सिलिकॉन के साथ कुछ इस तरह से कनेक्ट हो जाएगा, राइट। क्यों ऐसा हो रहा है? क्योंकि सिलिकॉन में अभी भी चार की कैपेसिटी है, वो और लोगों के साथ ज्वाइन कर सकता है, जुड़ सकता है। तो अगर ये इस तरीके से ज्वाइन होता है तो इस तरीके का जो बॉन्ड बनता है इसको कोवेलेंट बॉन्ड कहते हैं। और हर एक सिलिकॉन अपने आसपास के चार सिलिकॉन के साथ एक एक इलेक्ट्रॉन की शेयरिंग करके कोवेलेंट बॉन्ड बनाता है। और ये जो स्ट्रक्चर है इस स्ट्रक्चर को कहा जाता है टेट्रावैलेंट स्ट्रक्चर। ये स्ट्रक्चर बिल्कुल डायमंड के स्ट्रक्चर की जैसा ही होता है। इसे टेट्रावैलेंट क्यों नाम दिया गया? Because of this four, so that it can connect with the four neighboring silicon atom so that it can form a covalent bond. तो ये सेमीकंडक्टर के अंदर सबसे पहले आपको ये याद रखना, बिकॉज इसी थियरी पर से, इसी कॉन्सेप्ट पर से आप बहुत सारी बाकी की चीज़ें अच्छे से समझ पाएंगे। ठीक है, तो चलिए अब आगे बढ़ते हैं। हमने सिलिकॉन के बारे में देख लिया, अब एनर्जी बैंड थियरी समझते हैं कि ये एनर्जी बैंड थियरी क्या है।
तो बच्चों हम इसके लिए वापस सबसे पहले सिलिकॉन का क्रिस्टल लेते हैं। बच्चा अगर मैं आपसे पूछूं कि ये जो सिलिकॉन का क्रिस्टल है, इस सिलिकॉन के क्रिस्टल के अंदर ये जो इलेक्ट्रॉन्स बैठे हुए हैं, ये इलेक्ट्रॉन्स कहाँ पर हैं? ऑफ कोर्स कोवेलेंस बॉन्ड के अंदर। नाउ थिंक अबाउट इट कि ये जो इलेक्ट्रॉन है इनका काम आपको नहीं लगता कि इस सिलिकॉन के आसपास सिर्फ चक्कर लगाने का ही काम कर रहे हैं, वैलेंसी को फुलफिल कर रहे हैं, जो सिलिकॉन के लास्ट वाले ऑर्बिट में है, जो घूम रहे हैं। तो इस क्रिस्टल के अंदर कुछ ऐसे इलेक्ट्रॉन्स बैठे हुए हैं जो सिर्फ और सिर्फ चक्कर लगा रहे हैं सिलिकॉन के ऑर्बिट के अंदर। बट जरा सोचिए कि अगर इसी क्रिस्टल को मैं इतनी एनर्जी दे दूं कि ये इलेक्ट्रॉन इस कोवेलेंट बॉन्ड से रिलीज हो जाए, तो वो जो इलेक्ट्रॉन रिलीज हुआ उसकी एनर्जी कैसी रही होगी? थिंक अबाउट इट। वीडियो को रोक करके यहाँ पर आंसर करना, मजा आएगा आप लोगों को, फील करना, आपको प्यार हो जाएगा physics के साथ, because the theme of this channel is come let's fall in love with physics. Once you start learning the physics by clearing the concept of it, day will come in your life when you realize that you are in ishq mohabbat with the subject. मैं फिर से रिपीट करता हूँ मेरे सवाल को कि ये जो सिलिकॉन का क्रिस्टल था, इसमें ये जो इलेक्ट्रॉन्स है जो वैलेंस बैंड के अंदर, सॉरी जो अभी पहले ही वैलेंस बैंड बता दिया, जो अंदर कोवेलेंट बॉन्ड के अंदर है, उनका काम क्या है? तो उनका काम है सिलिकॉन के आसपास ऐसे ऑर्बिट के अंदर घूमते रहना। करेक्ट बात है, ठीक है। लेकिन अगर मान लीजिए हम इसको बहुत सारा एनर्जी दे दें तो हो सकता है कि इलेक्ट्रॉन बाहर निकल जाए, और वो इलेक्ट्रॉन जब बाहर निकलेगा तो उसकी एनर्जी क्या होगी, ज़्यादा होगी, बिकॉज वैसे इलेक्ट्रॉन को आप क्या कहते हैं बच्चा, तो वैसे इलेक्ट्रॉन को हम कहते हैं फ्री इलेक्ट्रॉन, राइट। यानी अब दो तरीके के इलेक्ट्रॉन हैं, एक इलेक्ट्रॉन जो कि हमारे बॉन्ड के अंदर है और एक इलेक्ट्रॉन जो कि एनर्जी मिलने पर फ्री हो गए। तो फ्री इलेक्ट्रॉन की एनर्जी ऑफ कोर्स हाई मानी जाएगी, और जो वैलेंस बैंड में बैठे हुए हैं, जो सॉरी जो कोवेलेंट बॉन्ड के अंदर बैठे हुए हैं, उनकी एनर्जी लो मानी जाएगी। तो साइंटिस्ट लोगों ने एक एक्सपेरिमेंट करा, समझना बहुत मजा आएगा। उन्होंने क्या किया कि इस कोवेलेंट सॉरी इस क्रिस्टल के अक्रॉस में कुछ ग्रुप ऑफ एनर्जीज के बारे में सोचा, खड़ा किया सभी इलेक्ट्रॉन्स को, जितने भी इलेक्ट्रॉन्स यहाँ पर कोवेलेंट बॉन्ड के अंदर हैं या एनर्जी देने के बाद जो इलेक्ट्रॉन्स बाहर निकले, उनमें से देखा गया कि भैया इस एनर्जी से लेकर के इस एनर्जी तक, एनर्जी को हम किससे काउंट करते हैं, इलेक्ट्रॉन वोल्ट से। तो ऐसा बताया गया कि जीरो ईवी से लेकर के पाँच ईवी तक के जितने भी इस ग्रुप के अंदर इलेक्ट्रॉन लोग रह रहे हैं वो लोग खड़े हो जाएं, राइट। इस क्रिस्टल के अंदर जितने भी लोग इस लेवल ऑफ एनर्जी से इस लेवल ऑफ एनर्जी तक हैं वो खड़े हो जाएं। तो कुछ इलेक्ट्रॉन्स खड़े हो गए, बोले भैया हम खड़े हो जाते हैं क्योंकि हमारा तो कुछ काम ही नहीं है, हम तो बस सिलिकॉन के आसपास चक्कर लगाने का ही काम कर रहे हैं। वैसे इलेक्ट्रॉन्स जो सिर्फ और सिर्फ वैलेंसी को फुलफिल कर रहे हैं, उनके ग्रुप ऑफ एनर्जी से एक लेवल बनाया गया और उस लेवल को कहा गया बच्चा वैलेंस बैंड।
ये है आपका एनर्जी लेवल जिसे हम कहते हैं ईवी, यानी कि वैलेंस बैंड। इस वैलेंस बैंड के जो इलेक्ट्रॉन्स होते हैं उनका काम होता है सिर्फ और सिर्फ वैलेंसी को पूरा करना, जो सिलिकॉन के आसपास चक्कर लगा रहे हैं, इसीलिए इसको वैलेंस बैंड कहते हैं। और मैंने जीरो से पाँच इलेक्ट्रॉन वोल्टेज बोला, ये एग्जैक्ट आंकड़ा नहीं है, ये सिर्फ एक नंबर है आपको समझाने के लिए। फिर साइंटिस्ट लोगों ने पूछा कि अच्छा इस घर के अंदर या इस क्रिस्टल के अंदर कौन लोग हैं जो पाँच से दस ईवी एनर्जी कैरी करने वाले इलेक्ट्रॉन है, कोई ऐसा सामने ही नहीं आया। यानी जीरो से लेकर के पाँच ईवी वाले ऐसे हैं जो फुलफिल कर रहे हैं वैलेंसी का, वो एक लेवल के ग्रुप बन गए तो उसको रख दिया, उसको बोल दिया गया valence band energy band, valence energy band, ठीक है। फिर पाँच ईवी से दस ईवी तक कोई मिला ही नहीं, तो ये गैप है, यहाँ पर एक गैप है, मतलब एनर्जी का कोई गैप दिख रहा है हमको। फिर उसके बाद साइंटिस्ट ने बोला कि अच्छा बताओ दस ईवी से पंद्रह ईवी वाले कौन है, तो ये जब हम यहाँ पर एनर्जी बढ़ा रहे थे, वोल्टेज बढ़ा रहे थे, तो जो इलेक्ट्रॉन फ्री हुए थे वो लोग खड़े हो गए, अरे सर हम हैं, सर मैं पंद्रह ईवी वाला हूँ, मैं पंद्रह पॉइंट वन ईवी वाला हूँ, मैं पंद्रह पॉइंट छः ईवी वाला हूँ, मैं सोलह ईवी वाला हूँ, मैं सत्रह ईवी वाला हूँ, मैं बीस ईवी वाला हूँ। तो एक एनर्जी मिल गई, एक एनर्जी का गैप मिल गया, मतलब एक एनर्जी का लेवल और यहाँ पर मिला जो कि ऑफकोर्स वैलेंस बैंड से ज़्यादा है। वैलेंस बैंड से ज़्यादा जो एनर्जी होती है वो लेवल को हम कहते हैं conduction band, conduction energy band, इसको रिप्रेजेंट ईसी से करते हैं। अच्छा, इसके जो इलेक्ट्रॉन्स होते हैं ये कैसे इलेक्ट्रॉन्स होते हैं, ये फ्री वाले इलेक्ट्रॉन्स होते हैं, इसीलिए कंडक्शन एनर्जी का हमेशा वैलेंस बैंड एनर्जी से एनर्जी ज़्यादा होता है, यानी इस लेवल में रहने वाले इलेक्ट्रॉन्स की एनर्जी ज़्यादा मानी जाती है और इस लेवल में रहने वाले इलेक्ट्रॉन्स की एनर्जी कम होती है। और कुछ ऐसे एनर्जी लेवल्स होते हैं जिस एनर्जी के इलेक्ट्रॉन्स पॉसिबल ही नहीं होते, उसको एनर्जी गैप कहा जाता है। अच्छा, मैं अगर आपसे बोलूँ कि क्या ऐसी कोई चीज़ एटम के अंदर होती? नहीं, ये बच्चा सिर्फ एक एक्सपेरिमेंट के थ्रू एनर्जी के लेवल को डिफाइन किया गया है कि there are in a there is a crystal of silicon in which there are a group of electrons having this energy and they are only performing a doing a valency across the silicon, उसका नाम दे दिया कि भैया वैलेंस बैंड। फिर उस एनर्जी के ऊपर के जो इलेक्ट्रॉन्स की एनर्जी है वो मिली ही नहीं, तो ये गैप है, और उसके ऊपर जो इलेक्ट्रॉन्स मिले वो फ्री है, वो बहुत ज़्यादा एनर्जेटिक है, उसको कंडक्शन बैंड नाम दे दिया गया। अब यहीं से ना टाइप्स ऑफ सॉलिड डिसाइड डिसाइड किया गया, क्लासिफिकेशन ऑफ सॉलिड, जिसे आप कहते हो कंडक्टर, जिसे आप कहते हो इंसुलेटर, जिसे आप कहते हो सेमीकंडक्टर। देखिए बहुत ही प्यारी सी बात यहाँ पर आएगी, आपको मजा आ जाएगा। तो ये जो है वो हम कह रहे हैं एनर्जी गैप। अब क्लासिफिकेशन ऑफ सॉलिड्स क्या है, तो एक है कंडक्टर, ठीक है, एक है आपका सेमीकंडक्टर, राइट, और एक है आपका इंसुलेटर। अब अगर मैं आपसे पूछूं कि बच्चा बताइए कंडक्टर क्या होगा, कंडक्टर वो है जिसके अंदर इलेक्ट्रॉन्स फ्री में होते हैं और वो चलते हैं, करंट को कंडक्ट करते हैं। इसका मतलब इलेक्ट्रॉन्स फ्री है। आप कंडक्टर किसे कहते हो? जिसके अंदर हमें फ्री इलेक्ट्रॉन्स मिलते हैं। तो भैया अगर फ्री इलेक्ट्रॉन मिल रहा है, फ्री इलेक्ट्रॉन मिल रहा है, इसका मतलब है कि बैलेंस से सारे के सारे इलेक्ट्रॉन यहाँ कंडक्शन बैंड में है, मतलब सब फ्री है, तो कोई वैलेंसी का काम ही नहीं कर रहा। इसका मतलब है कि ये गैप है क्या? नहीं। अरे गैप नहीं होगा तभी तो सारे इलेक्ट्रॉन्स मुझे यहाँ दिख रहे हैं, बैलेंस बैंड है ही नहीं। बैलेंस बैंड है नहीं तो इसका मतलब क्या है कि ये एनर्जी गैप बहुत कम है। तो आप कंडक्टर को डिफाइन कर सकते हैं कैसे? कंडक्टर एक ऐसा मटेरियल हो गया जिसके अंदर एनर्जी गैप बहुत कम होती है, बहुत ही कम। मतलब समझ लो बैलेंस बैंड कंडक्शन बैंड एकदम पास पास में, हमें एनर्जी गैप बिल्कुल दिखती ही नहीं, तो उसे हम कंडक्टर कह देते हैं। अच्छा, फिर इंसुलेटर आप किसे कहोगे? इंसुलेटर एक ऐसा चीज हो गया, एक ऐसा मटेरियल हो गया जिसके अंदर एनर्जी गैप बहुत ज्यादा होती है, इतनी ज्यादा कि वैलेंस बैंड वाले एनर्जी लेवल के इलेक्ट्रॉन कभी कंडक्शन में जा ही नहीं पाते, फ्री ही नहीं हो पाते। और अगर वो फ्री नहीं हो पाते इसका मतलब है कि उसमें से करंट कंडक्ट नहीं हो पाता। अब आई बात समझ में? हम लोग नॉर्मली ये कह देते हैं कि इंसुलेटर का मतलब जिसमें से करंट नहीं चलता, बट यहाँ पर रियल रीजन है कि क्यों नहीं चलता, उसके पीछे का रीजन ये है। क्या रीजन है कि यहाँ वैलेंस बैंड से कंडक्शन बैंड में जाने के लिए एनर्जी गैप इतनी ज़्यादा होती है कि इलेक्ट्रॉन जंप मार ही नहीं सकता। अब डिफाइन करो सेमीकंडक्टर, कमेंट करना क्या होगा सेमीकंडक्टर का मतलब। सेमीकंडक्टर का मतलब हुआ जिसके अंदर एनर्जी गैप इंसुलेटर से तो छोटी लेकिन कंडक्टर से बड़ी होती है, क्योंकि अगर कंडक्टर से छोटी हो जाती तो ये कंडक्टर से अच्छा हो जाता, लेकिन ये सेमीकंडक्टर है, ना पूरी तरह से कंडक्टर ना ही पूरी तरह से इंसुलेटर। सो सेमीकंडक्टर को आपने कैसे डिफाइन करा कि जिसका एनर्जी गैप कंडक्टर से कम हो बट इंसुलेटर से आपका कम हो, लेकिन कंडक्टर से क्या हो, ज़्यादा हो, उसे हम क्या कहते हैं, semiconductor. So this is the energy band theory. I hope आप लोगों को यहाँ तक मज़ा आ गया है। एंड चलिए अब आगे बढ़ते हैं। अब बात करते हैं बच्चा concept of holes in semiconductor. अच्छा, यहाँ पर मेरा एक सवाल है जो आप लोगों को कमेंट करके आंसर देना होगा, कमेंट जरूर करना। सवाल ये है कि एक इलेक्ट्रॉन है जो कि वैलेंस बैंड के लास्ट वाले ऑर्बिट में है, मतलब लास्ट वाले पोजीशन पे है, और 5 ईवी है। यहाँ जाने के लिए 10 ईवी की रिक्वायरमेंट है, कंडक्शन में जाने के लिए 10 ईवी है और यहाँ है 5 ईवी। सोच लीजिए अगर यहाँ पर बैठा हुआ 5 ईवी है और यहाँ जाने के लिए 10 ईवी की रिक्वायरमेंट है और मैं उसे 7 ईवी दूँ तो क्या वो बैलेंस बैंड में रहेगा, क्या वो कंडक्शन बैंड में जाने का प्रयास करेगा, या वो एनर्जी गैप में कहीं पर आ जाए? I repeat my question, there is a electron in the valence band having energy 5 eV and to reach in conduction band there should be energy of 10 eV. Now if we are giving 7 eV energy to that electron which is in the last position of the valence band, what should be the condition? Whether it will go into the energy gap, whether it will try to go from valence to conduction, or it will remain as it is in the valence band that we uh, I don't have that much energy, so I will not go anywhere. Answer करिएगा कमेंट सेक्शन के अंदर। चलो आगे बढ़ते हैं। अब बात करते हैं इस चैप्टर के सबसे खास पॉइंट की, and that is concept of holes in semiconductor. जैसा कि हमारे सामने दिख रहा है कि हमारे पास में सिलिकॉन का एक क्रिस्टल है। होल के कॉन्सेप्ट को समझने के लिए आप एक सिचुएशन को इमेजिन करो कि हम जीरो केल्विन टेम्परेचर के बारे में सोच रहे हैं, ठीक है। इसका मतलब ये हुआ कि ये जो हमारा सेमीकंडक्टर है वो जीरो केल्विन टेम्परेचर पर है। तो जीरो केल्विन टेम्परेचर पर सारे के सारे इलेक्ट्रॉन्स कोवेलेंट बॉन्ड के अंदर है, no such free electrons. Electrons free बिल्कुल भी है ही नहीं, क्योंकि सारे के सारे कहाँ हैं, कोवेलेंट बॉन्ड के अंदर है। अगर सारे के सारे कोवेलेंट बॉन्ड के अंदर है तो फ्री इलेक्ट्रॉन तो है ही नहीं, पक्की बात है ये, there is no free electron. So my dear student, अगर फ्री इलेक्ट्रॉन्स यहाँ पर है ही नहीं तो आपको क्या लगता है कि यही इंसुलेटर की तरह बिहेव करेगा? Because insulator हम किसे कहते हैं? हम इंसुलेटर कहते हैं जिसके अंदर से करंट फ्लो नहीं करता, राइट? तो इंसुलेटर की तरह ये बिहेव कर रहा है। बट जैसे ही हम बात करते हैं रूम टेम्परेचर की, मतलब जीरो केल्विन टेम्परेचर नहीं, अब रूम टेम्परेचर मतलब टेम्परेचर थोड़ा सा एड ऑन हुआ, किसको? इस क्रिस्टल को। तो अब जैसे ही टेम्परेचर मिलेगा तो टेम्परेचर मिलते ही चांसेस हैं कि ये एनर्जेटिक हो जाएगा क्रिस्टल आपका, कोवेलेंट बॉन्ड टूट जाएगा, क्योंकि टेम्परेचर का रिलेशन सीधा सीधा थर्मल काइनेटिक एनर्जी से है। फॉर्मूला आपको बता दूं, three by two K B T पढ़े हैं इलेवेंथ क्लास में, के बी बोल्ट्जमैन कांस्टेंट होता है, one point three eight ten raise to minus twenty three joule per mole per kelvin. तो ये three by two K B T के हिसाब से टेम्परेचर जितना ज़्यादा जाएगा, thermal kinetic energy, oscillation energy इसको मिलेगी किसको? इस क्रिस्टल को, जिससे कोवेलेंट बॉन्ड वाइब्रेट होंगे और वाइब्रेट होने के बाद एक सिचुएशन ऐसा आएगा कि ये टूट जाएगा। और जब बच्चा कोवेलेंट बॉन्ड टूटेगा तो ऑफ कोर्स यहाँ से इलेक्ट्रॉन्स फ्री हो जाएंगे। अब जरा बहुत ध्यान से समझना, जैसे मान लीजिए कि यहाँ से इलेक्ट्रॉन टूट के बाहर निकला, ये इलेक्ट्रॉन फ्री हो गया, तो यहाँ पर तो एक गैप बना ना, ये इधर यहाँ पर आपको एक गैप दिखेगा। ऐसा ज़रूरी नहीं है कि एक ही जगह दिखेगा, बहुत सारे इलेक्ट्रॉन्स बाहर निकलेंगे तो बहुत सारा गैप दिखेगा। तो जरा सोचो कि ये जो गैप दिखा, ये जैसे ही गैप दिखा तो इस गैप के आ जाने से पहले शांति बनी हुई थी, सारे इलेक्ट्रॉन्स बैठे हुए थे, स्टेबल था आपका पूरा सिस्टम, बट क्योंकि एक इलेक्ट्रॉन निकला तो ये अनस्टेबल हो गया। और सिस्टम हमेशा क्या चाहता है कि स्टेबिलिटी को अचीव कर ले, यानी अभी ये जो वैकेंसी है, ये वैकेंसी चाहेगा कि भैया वापस मैं इलेक्ट्रॉन को खींच लूं अपने अंदर, कहीं और से टूटे होंगे इलेक्ट्रॉन्स तो उसको ये खींच ले अपने अंदर। इसको रिकॉम्बिनेशन कहा जाता है। इलेक्ट्रॉन निकलना किसी जगह से और वापस इलेक्ट्रॉन का वापस किसी जगह, उसी जगह पर आ जाना, इसको रिकॉम्बिनेशन कहा जाता है। तो वास्तविकता में ये जो गैप है, ये जो वैकेंसी है बच्चा, इसी वैकेंसी को होल कहा जाता है। तो ये जो वैकेंसी क्रिएट हुई इसी को हम होल्स कहते हैं। बोर्ड्स वाले स्टूडेंट जो भी वीडियोस अगर NEET की तैयारी के लिए देख रहे हो ये वीडियोस, तो मैं सारे पॉइंट्स भी आपके लिए लिखते जा रहा हूँ और इसे आप टेलीग्राम से डाउनलोड कर लेना ताकि आपके हैंड रिटन नोट्स तैयार हो जाए। तो वैकेंसी यानी होल्स यही है। तो सर इस हिसाब से अगर ये होल इलेक्ट्रॉन को वापस अपने अंदर खींचना चाहता है तो ये तो एक पॉजिटिव चार्ज पार्टिकल की तरह बिहेव कर रहा है। सवाल ये उठता है कि क्या ये एक रियल पार्टिकल है इलेक्ट्रॉन की तरह? तो इसका आंसर सुनिएगा, नहीं बच्चा, ये रियल पार्टिकल बिल्कुल भी नहीं है, बट ये बिहेव जरूर करता है। किसकी तरह बिहेव करता है? तो ये बिहेव करता है पॉजिटिव चार्ज पार्टिकल की तरह। ठीक है, अब अगर ये पॉजिटिव चार्ज पार्टिकल की तरह बिहेव करता है, वैकेंसी है इसके अंदर एक, तो इसका मास कैसा होगा? ऐसे बेसिक सोचो तो इलेक्ट्रॉन का मास लाइट होता है nine point ten minus thirty one K G. वास्तविकता में होल जैसा चीज़ मतलब क्या कि जैसे ये सिलिकॉन है, यहाँ पर इलेक्ट्रॉन है, यहाँ पर इलेक्ट्रॉन है, यहाँ पर इलेक्ट्रॉन है और यहाँ पर एक होल है। तो भाई हम होल का मतलब ये नहीं कह रहे हैं कि खाली डब्बा निकल करके चला गया, ऐसा कुछ नहीं होता। ये डब्बा के साथ साथ सिलिकॉन और उसके आसपास में तीन इलेक्ट्रॉन है भाई। तो अब सोच करके देखिए कि मास किसका ज़्यादा हुआ, इलेक्ट्रॉन का या होल का? ऑफ कोर्स होल का मास ज़्यादा है। तो अच्छी मोबिलिटी किसकी हुई? These are very good points, इसको गोल्डन की पॉइंट्स आप कह सकते हो आपके NEET के लिए, असर्शन रीजन के लिए, सीबीएसई BOARD के लिए, कि अच्छी मोबिलिटी इलेक्ट्रॉन की हुई, क्योंकि मास और इलेक्ट्रॉन तो फ्री होता है, वो तो अलग से चलता रहता है, लेकिन जहां से इलेक्ट्रॉन निकलता है वो ये जो खाली डब्बा है वो अलग थोड़ी ना हो जाता है। अरे वो डब्बा है सिलिकॉन का ही लास्ट वाला ऑर्बिट यहाँ से, तो उसमें इलेक्ट्रॉन तो अटैच है ही और फिर यहाँ पर एक वैकेंसी है, तो अलग से डब्बा नहीं निकल रहा है, तो डब्बे के साथ बाकी के इलेक्ट्रॉन्स भी है, इसीलिए इनका जो मास होता है वो ज़्यादा होता है comparison to electron. So mass of hole is greater than mass of electron. इससे आप ये पॉइंट भी बना सकते हैं कि मोबिलिटी के मायने में, यानी कि करंट को फ्लो कराने के मायने में हमारे लिए इलेक्ट्रॉन ज़्यादा अच्छे होते हैं कंपैरिजन टू होल्स। तो ये है आपका होल का कहानी। क्लियर यहाँ तक अच्छे से पॉइंट डन। चलिए, कुछ भी डाउट हो बच्चा तो कमेंट जरूर करना। हैवीली एक्टिवेटेड हूँ ऑन यूट्यूब, तो आपके सभी सवालों का जवाब भी मैं कमेंट सेक्शन के अंदर दूंगा। एंड टेलीग्राम जरूर ज्वाइन करिए for this beautiful notes. Next, effect of impurity in a semiconductor. वाह, एक सेमीकंडक्टर के अंदर इम्प्यूरिटी का क्या रोल है? ये रोल तो बिल्कुल पानी की, आ, पानी के अंदर दूध मिलाने जैसा है। पानी के अंदर दूध नहीं, दूध के अंदर पानी मिलाने जैसा है। अगर किसी भी मिल्क के अंदर आप पानी मिलाते हो तो प्रॉपर्टी चेंज होती है ना, वैसे ही सेमीकंडक्टर के अंदर भी बाहर से कुछ इम्प्यूरिटी को हम ऐड करते हैं, यानी कि जैसे मान लीजिए कि हमारे पास में सिलिकॉन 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 है, ये सिलिकॉन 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 है। अब मैं एक सिलिकॉन को हटा के किसी एक और कोई और अलग से एटम को ऐड करूं, अभी देखेंगे कि किस एटम को ऐड करेंगे, तो क्या इसकी प्रॉपर्टी चेंज हुई? तो आंसर है हाँ, बिल्कुल चेंज हुई। जब भी हम प्योर सिलिकॉन के अंदर किसी चीज़ को मिलाएंगे तो प्रॉपर्टी चेंज हो जाएगी। इसी प्रॉपर्टी चेंज के माध्यम से सेमीकंडक्टर को क्लासीफाई किया गया है दो चीज़ों में, एन टाइप सेमीकंडक्टर और एक पी टाइप सेमीकंडक्टर। यहीं से एन टाइप और पी टाइप से आपके बहुत सारे टॉपिक बनेंगे। अगर आप अच्छे से एन टाइप समझ लोगे तो पी टाइप समझ में आएगा, फिर पी एन जंक्शन समझ में आएगा, फिर आपको फॉरवर्ड बायस रिवर्स बायस समझ में आएगा, फिर आपको जेनर डायोड भी समझ में आएगा। तो चलिए समझते हैं। तो दो तरीके का बच्चा आपके पास में इम्प्योरिटी ऐड करने पर सेमीकंडक्टर बन जाता है। एक होता है एन टाइप सेमीकंडक्टर और एक होता है बच्चा पी टाइप सेमीकंडक्टर। ठीक है, एन टाइप सेमीकंडक्टर जिसके अंदर हम पेंटावैलेंट इंप्योरिटी मिलाएंगे। अब के क्यों नाम इसका पड़ा एन टाइप वो भी हम समझते हैं आगे के स्लाइड में। मैंने एन टाइप अलग से रखा है, मैं क्लासीफाई समझा रहा हूँ, क्लासिफिकेशन समझा रहा हूँ। और पी टाइप का मतलब होता है जिसके अंदर हम ट्राईवैलेंट इंप्योरिटी को मिलाएंगे, राइट। अच्छा, जब हम इंप्योरिटी को ऐड करते हैं तब जाकर के ये ट्राईवैलेंट और पेंटावैलेंट यानी कि एन टाइप और पी टाइप बना, क्योंकि आपने इंप्योरिटी को ऐड किया बाहर से तब जाकर के ये बना, इसीलिए इस तरीके के सेमीकंडक्टर को कहा जाता है एक्सट्रिंसिक सेमीकंडक्टर, एक्सट्रिंसिक सेमीकंडक्टर। और ऐसा भी सेमीकंडक्टर होगा जिसके अंदर सिर्फ सिलिकॉन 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 या सिर्फ जर्मेनियम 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 है, तो उन्हें हम इंट्रिंसिक सेमीकंडक्टर कहते हैं।
ठीक है, तो इंट्रिंसिक सेमीकंडक्टर का मतलब प्योर सिलिकॉन या प्योर जर्मेनियम, और एक्सट्रिंसिक का मतलब जिसके अंदर इलेक्ट्रॉन होल्स के नंबर्स डिफरेंट हो सकते हैं, लेकिन जो इंट्रिंसिक होगा उसके अंदर सब कुछ सेम होगा। चलो अगर आप यहाँ कंफ्यूज हो रहे हैं तो मैं आगे की स्लाइड पर समझाता हूँ, लेकिन ये चीज़ क्लियर हुई क्या कि इम्प्योरिटी को ऐड किया तो प्रॉपर्टी चेंज हुई, प्रॉपर्टी चेंज हुआ तो भाई हमारे पास में एन टाइप और पी टाइप बना, इसे हम एक्सट्रिंसिक सेमीकंडक्टर कहते हैं। और अगर प्योर सिलिकॉन है, प्योर जर्मेनियम है, तो उसे हम इंट्रिंसिक सेमीकंडक्टर कहते हैं। Let us understand one by one N type semiconductor and then P type semiconductor. आइए बात करते हैं एन टाइप सेमीकंडक्टर की। सो बच्चा लोग, एन टाइप सेमीकंडक्टर बनाने के लिए हमने कहा कि हमने पेंटावेलेंट इंप्योरिटीज ऐड की, ठीक है। अब पेंटावेलेंट में बेस्ट एग्जांपल आप ले लो फॉस्फोरस। कितना होता है एटॉमिक नंबर? पंद्रह, दो आठ दस पाँच पंद्रह। तो पहले वाले में दो, दूसरे वाले में आठ और तीसरे वाले में पाँच। सोच करके देखिए कि एक सिलिकॉन के आसपास में चार सिलिकॉन इस तरीके से थे और सबने क्या बनाया था? सबने बनाया था कोवेलेंट बॉन्ड। क्या करके? एक एक इलेक्ट्रॉन को शेयर करके। इस कोवेलेंट बॉन्ड के अंदर सभी लोगों ने एक एक इलेक्ट्रॉन को शेयर किया था। बट अब हम क्या कह रहे हैं? हम ये कह रहे हैं बच्चा कि हमने एक सिलिकॉन को यहाँ से हटाया और यहाँ पर फॉस्फोरस ऐड कर दिया, बट फॉस्फोरस अपने साथ लास्ट वाले ऑर्बिट में पांच लेकर के आ रहा है इलेक्ट्रॉन। तो ये फॉस्फोरस अपने साथ के पांच इलेक्ट्रॉनों में से चार इलेक्ट्रॉन को तो कोवेलेंट बॉन्ड के साथ सेट कर देगा, बट एक इलेक्ट्रॉन फ्री हो जाएगा, राइट। तो जो एक इलेक्ट्रॉन आपका फ्री हुआ, देखो मैं इसको थोड़ा डार्क कर देता हूँ, फॉस्फोरस के तीन इलेक्ट्रॉन्स आए, चार इलेक्ट्रॉन्स और पांचवा इलेक्ट्रॉन्स यहाँ पे फ्री में है। तो ये जो एक इलेक्ट्रॉन फ्री में मिला वो किसे मिला? ऑफ कोर्स इस क्रिस्टल को मिला। किसको? इस क्रिस्टल को मिला। अच्छा, आपने फॉस्फोरस ऐड कर दिया, पांच इलेक्ट्रॉन्स आए, पांच में से चार तो कोवेलेंट बॉन्ड में सेट हो गए, ये एक इलेक्ट्रॉन फ्री में इसे मिला। इसीलिए ये जो इम्प्यूरिटी, जो फॉस्फोरस जैसी इम्प्यूरिटी है, इसे डोनर इम्प्यूरिटीज कहते हैं, क्योंकि बच्चा इसने एक इम्प्यूरिटी को क्या कर दिया? डोनेट कर दिया। नाउ थिंक अबाउट इट, अगर एक फॉस्फोरस आता है तो अपने साथ एक फ्री इलेक्ट्रॉन लेकर के आता है, दो फॉस्फोरस आएगा तो दो फ्री इलेक्ट्रॉन लेकर के आएगा, तीन फॉस्फोरस आएगा तो तीन फ्री इलेक्ट्रॉन्स लेकर के आएगा। ऐसे ही अगर हम एक मोल फॉस्फोरस की बात करें, सॉरी एक मोल प्योर सिलिकॉन की बात करें, तो उसके अंदर तो ऐसे बहुत सारे इम्प्योरिटीज होंगे, ऐसे बहुत सारे इम्प्योरिटीज से बहुत सारे इलेक्ट्रॉन्स आएंगे। तो अल्टीमेटली हुआ क्या कि नंबर ऑफ इलेक्ट्रॉन्स की संख्या नंबर ऑफ होल से बढ़ गई। अब ये इलेक्ट्रॉन है, इलेक्ट्रॉन पे साइन कैसा होता है? नेगेटिव होता है, इसीलिए इसका नाम दिया गया एन टाइप सेमीकंडक्टर। अब बात अच्छे से समझ पड़ा कि क्यों इसको एन टाइप सेमीकंडक्टर कहते हैं। तो करंट बनेगा इलेक्ट्रॉन की वजह से भी, करंट बनेगा होल की वजह से भी, लेकिन ज़्यादा करंट जो है सेमीकंडक्टर एन टाइप के अंदर वो इलेक्ट्रॉन की वजह से ज़्यादा बनेगी। तो ये मैंने यहाँ पर बना दिया I E greater than I H, आप लोगों के लिए पॉइंट। अब सवाल ये उठता है, जो कि बड़ा जेन्युइन सवाल है, जो कि NEET के सिलेबस में मैं देखूंगा, देखता हूँ तो कहीं नहीं बताया जा रहा, बट ये बड़ा जेन्युइन सवाल है कि सर हम कितना इम्प्योरिटी मिला सकते हैं, कितना भी मिला सकते हैं क्या? आंसर है नहीं, एक फिक्स रेशियो है। जैसे अगर आप दूध के अंदर पाँच लीटर दूध है तो पाँच लीटर पानी मिला दीजिएगा तो दूध का तो बवाल हो गया भाई साहब, खराब हो गया। दस लीटर पानी मिला दीजिएगा पाँच लीटर मिल्क के अंदर तो, तो और ही खराब हो गया। तो एक प्रॉपर रेशियो रखा जाता है ताकि पूरी तरह से दूध की प्रॉपर्टी खत्म ना हो जाए। वैसे ही एक रेशियो है, एक मोल के अंदर टेन पावर सेवनटीन इम्प्योरिटीज ही मिलाई जा सकती है। मतलब कि अगर एक मोल जितना प्योर सिलिकॉन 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 है तो उसके अंदर आप ten raise to seventeen impurities मिला सकते हो। तो ये टेन पावर सेवनटीन इम्प्योरिटीज अपने साथ, यस, तो हम बात कर रहे थे कि एक मोल के अंदर सिर्फ टेन रेस टू सेवनटीन इम्प्योरिटीज ही मिलाई जा सकती है। अगर टेन पावर सेवनटीन इम्प्योरिटीज अगर आती है तो एक इम्प्योरिटी अपने साथ एक फ्री इलेक्ट्रॉन लेकर के आ रहा था, तो ऐसे टेन पावर सेवनटीन इम्प्योरिटीज अपने साथ ten raise to seventeen free electrons इस क्रिस्टल को दे देंगे इस तरीके से, क्योंकि चार तो यहाँ पर सेट हो चुके हैं। इसका मतलब अल्टीमेटली क्या हो गया कि number density of electron is greater than number density of holes, जिससे करंट बना तो सही होल के वजह से भी, बना इलेक्ट्रॉन की वजह से भी, लेकिन मेजोरिटी किसकी वजह से बना? इलेक्ट्रॉन की वजह से। क्यों? क्योंकि इलेक्ट्रॉन की संख्या काफी ज्यादा बढ़ गई है, राइट। तो इस तरीके से हम कह सकते हैं कि एन टाइप सेमीकंडक्टर के अंदर जो मेजोरिटी होता है वो आपका इलेक्ट्रॉन होता है और जो माइनॉरिटी चार्ज कैरियर होता है वो होल्स होता है। करंट ज़्यादा बनता है किसकी वजह से? इलेक्ट्रॉन की वजह से। देखिए आपके NEET एग्जामिनेशन के अंदर असर्शन रीजन के क्वेश्चन काफ़ी सारे आते हैं, तो आपको ये सारे पॉइंट्स को बहुत अच्छे से याद रखना होगा। अब आप लोगों को लगता होगा कि सर सडनली बदल कैसे गए, <laughs> तो मैं क्या बताऊं, यहाँ पर जब मैं वीडियो को शूट कर रहा था तो सडनली लाइट गिरा और फिर दूसरा एक प्रॉब्लम हुआ कि स्पेस ख़त्म हो गया था, तो मुझे वापस इसको रिकॉर्ड करना पड़ रहा है। क्लियर है पॉइंट यहाँ पर सारे? अच्छा, अब एक और बहुत बेहतरीन पॉइंट पॉइंट यहाँ पर यह है कि हमारे पास अब तीन तरह के इलेक्ट्रॉन हो गए। इस अगर क्रिस्टल को हम देखें तो एक जो इसकी वैलेंसी को फुलफिल कर रहा है जो कि वैलेंस बैंड एनर्जी लेवल होगा, एक जो ये फ्री इलेक्ट्रॉन हो गया वो आपका कंडक्शन बैंड के अंदर है, और एक और इलेक्ट्रॉन, ये वाला इलेक्ट्रॉन यहाँ से जो जो निकलेगा वो तो आपका फ्री इलेक्ट्रॉन बोला जा रहा है, जो इस कोवेलेंट बॉन्ड के टूटने से बाहर आता है वो कंडक्शन बैंड में तो है ही, लेकिन उसके साथ साथ ये वाला इलेक्ट्रॉन कहाँ से आ रहा है? ये तो इम्प्योरिटी ऐड करा है वहाँ से आया तो डोनर इम्प्योरिटी। इसीलिए जब हम इनकी एनर्जी लेवल बनाते हैं तो वो एनर्जी लेवल कुछ इस तरीके का होता है, ध्यान से देखिए।
ये हमारा हो गया कंडक्शन बैंड, उसके ठीक नीचे कुछ गैप दिखाई दे रहा है आप लोगों को, दैट इज एनर्जी गैप, और उसके बाद जो नीचे जस्ट मैंने अभी अभी ड्रॉ किया वह है आपका वैलेंस बैंड। तो this is your valence band, this is your conduction band and my dear student ये जो बीच में है वो आपका एनर्जी गैप है, correct. But apart from that, क्योंकि ये डोनर इम्प्योरिटी का भी एनर्जी लेवल होगा तो ये भी तो कहीं ना कहीं आएगा। अब जरा सोचो डोनर में क्या है, डोनर में एक फ्री इलेक्ट्रॉन है। अब इलेक्ट्रॉन ऑलरेडी फ्री है तो वो जाहिर सी बात है यहाँ पर नज़दीक में होना चाहिए। ये किताबों के अंदर डायरेक्टली बना दिया जाता है, समझ में नहीं आता है, लेकिन यहाँ पर मैंने आपको बहुत अच्छे से एक्सप्लेन कर दिया कि क्यों कंडक्शन के ठीक नज़दीक डोनर एनर्जी लेवल होगा। उसका रीज़न बहुत सिंपल सा है कि डोनर का मतलब फ्री इलेक्ट्रॉन, फ्री इलेक्ट्रॉन किसके पास हो सकता है, तो फ्री इलेक्ट्रॉन आपका कंडक्शन बैंड के पास में ही हो सकता है। तो ये है आपका energy level diagram for N type semiconductor. अगर आपने एन टाइप सेमीकंडक्टर को बहुत अच्छे से जी लिया तो ट्रस्ट मी आप पी टाइप सेमीकंडक्टर बहुत आसानी से समझ जाएंगे। आइए चलते हैं नेक्स्ट स्लाइड पर। अब पी टाइप सेमीकंडक्टर की बात करें तो सबसे पहले वही, यस, तो हमारे पास में यहाँ पर क्या है, एक सिलिकॉन का प्योर सिलिकॉन क्रिस्टल। यानी हमने ये देखा है कि इंट्रिंसिक सेमीकंडक्टर का मतलब सबके सब प्योर हो, सबके सब प्योर हो मतलब कि सिर्फ सिलिकॉन है तो सिर्फ सिलिकॉन ही रहे, दूसरा कोई ना हो। लेकिन अगर हमें पी टाइप सेमीकंडक्टर बनाना है तो पी टाइप सेमीकंडक्टर बनाने के लिए हमें एक इम्प्योरिटी तो ऐड करनी पड़ेगी। तो यहाँ पर हम जो इम्प्योरिटी ऐड करने जा रहे हैं वो एल्यूमिनियम है। बच्चा सबको पता है कि एल्यूमिनियम का जो एटॉमिक नंबर होता है वो थर्टीन होता है, तेरह, यानी कि पहले में दो बैठेगा, दूसरे में आठ बैठेगा और तीसरे में कितना हो जाएगा, तीन, करेक्ट। अब क्योंकि यहाँ पर लास्ट वाले ऑर्बिट में सिर्फ तीन इलेक्ट्रॉन ही है और आप यहाँ पर सेट करना चाहते हो इस सिलिकॉन को हटा करके एक एल्यूमिनियम, इसको डोपिंग प्रोसेस बोल रहे हैं, हमने यहाँ पर एल्यूमिनियम लाया। तो अब ज़रा सोचिए कि एल्यूमिनियम के लास्ट वाले ऑर्बिट में तीन इलेक्ट्रॉन है, इसीलिए हम इसे कौन सा वैलेंट बोलेंगे, हम इसे कहेंगे ट्राई वैलेंट इम्प्योरिटी। यानी हमने जो यहाँ पर मिलाया वो क्या है, ट्राई वैलेंट इम्प्योरिटी है। अब सिलिकॉन था तो चार लोगों के साथ कनेक्टेड था, बट एल्यूमिनियम तो अपने साथ सिर्फ तीन इलेक्ट्रॉन ही लेकर के आया लास्ट वाले ऑर्बिट में, तो तीन इलेक्ट्रॉन यहाँ पे, यहाँ पे, यहाँ पे सेट हो जाएंगे, क्योंकि अब एल्यूमिनियम आया, तीन लेकर के आया, तीन लोग तो सेट हो गए, बट कोवेलेंट बॉन्ड बनाने के लिए हमें तो चार की जरूरत है। तो यहाँ पर एक खाली हो गया स्पेस। अब ये जो स्पेस खाली हो गया ये वास्तव में क्या है, होल है। और ये होल कर क्या सकता है, हमने पढ़ लिया आज ही के सेशन के अंदर कि होल इलेक्ट्रॉन को एक्सेप्ट करता है, इसीलिए इस तरीके की इम्प्योरिटी जो कि ट्राइवेलेंट इम्प्योरिटी होती है उसे एक्सेप्टर इम्प्योरिटी कहते हैं, क्योंकि वो एक इलेक्ट्रॉन को एक्सेप्ट कर लेता है, इसीलिए हम इसे कहेंगे एक्सेप्टर इम्प्योरिटीज।
करेक्ट। तो ये हमारे लिए एक्सेप्टर इम्प्योरिटीज है। अब वही कहानी फिर से कि एक मोल प्योर सिलिकॉन के अंदर ten raise to seventeen impurities आई जा सकती है, राइट। एक मोल के अंदर आपका टेन पावर सेवनटीन इम्प्योरिटीज आएगा, मतलब कि हर एक इम्प्योरिटी अपने साथ एक होल लेकर के आ रहा है। तो टेन पावर सेवनटीन अपने साथ क्या लेकर के आया, टेन पावर सेवनटीन होल लेकर के चला आया। तो अल्टीमेटली हुआ ये कि एन ई कम हो गया और एन एच ज़्यादा हो गया। अब अगर होल की संख्या बढ़ गई है, इसका मतलब है कि current of hole is greater than current of electron, यानी पी टाइप सेमीकंडक्टर एक ऐसा सेमीकंडक्टर हुआ जिसके अंदर हमें करंट मिलेगा होल की वजह से ज़्यादा और इलेक्ट्रॉन की वजह से हमें क्या मिलेगा, कम मिलेगा। तो ये कहानी आपकी हो गई पी टाइप सेमीकंडक्टर की। अब जरा बात कर लें कि सर इसका एनर्जी लेवल कैसा होगा। तो देखिए इसका एनर्जी लेवल भी वैसे ही सेम है सब कुछ। ये आपका सबसे टॉप पे होता है कंडक्शन बैंड, जहाँ पर इलेक्ट्रॉन फ्री होते हैं, उसके ठीक नीचे एनर्जी का गैप होता है और उसके ठीक नीचे होता है आपका वैलेंस बैंड। तो ये हमारे लिए है वैलेंस बैंड, ये हमारे लिए है कंडक्शन बैंड, ये हमारे लिए एनर्जी गैप है। बट ये एक्सेप्टर इम्प्यूरिटी का लेवल कहाँ होगा, देखिए जरा ध्यान से। जैसे डोनर में फ्री इलेक्ट्रॉन्स थे तो फ्री इलेक्ट्रॉन्स कंडक्शन बैंड के नज़दीक आए, करेक्ट। तो एक्सेप्टर का मतलब क्या है, इलेक्ट्रॉन को एक्सेप्ट कर लेना। ज़्यादातर इलेक्ट्रॉन जीरो डिग्री सेल्सियस या पे या एकदम नॉर्मल टेम्परेचर पे कहाँ मिलेंगे, सारे के सारे इलेक्ट्रॉन तो वैलेंस बैंड में ही बैठे होते हैं, कंडक्शन में तो फ्री इलेक्ट्रॉन्स है। इसका मतलब है कि अगर ये एक्सेप्टर अपने साथ होल लेकर के आ रहा है तो उसके जो होल्स होंगे वो यहाँ पर नज़दीक में होंगे, किसके, वैलेंस बैंड के, क्योंकि उनका काम है एक्सेप्ट करना। तो ये ज़्यादातर यहाँ के सभी इलेक्ट्रॉन को एक्सेप्ट करेंगे, एक आध दो ज़्यादा एनर्जेटिक होगा तो वो कंडक्शन बैंड में छटक करके जा सकता है। So this is all about P type semiconductor. I hope आपको सारी बारीकियां बहुत अच्छे से समझ में आई होंगी। इन्हें जितने अच्छे से आप फील कर लेंगे उतना बेहतर तरीके से आप सारे क्वेश्चन को सॉल्व कर पाइएगा, NEET, C U E T, board examination सब। तो हम एक बार फिर से रिकॉल कर लेते हैं। एन टाइप सेमीकंडक्टर में पेंटावैलेंट मिलाते हैं, पी टाइप में ट्राईवैलेंट मिलाते हैं। पेंटा में पाँच इलेक्ट्रॉन होता है इसीलिए पेंटा कहते हैं, तो पाँच में से एक इलेक्ट्रॉन फ्री हो गया इसीलिए उसको डोनर इम्प्योरिटीज़ कहते हैं। अच्छा, आ, कितना जो होता है इसके अंदर रेशियो होता है, तो टेन पावर सेवेंटीन दोनों के अंदर सेम है, हालांकि एक आंकड़ा ही है। इसे अगर बहुत सारी किताबों में आप देखेंगे तो ये नंबर नहीं होता, बट ये बीएससी और इंजीनियरिंग में जब हम जाते हैं तो ये नंबर दिया रहता है, बट एक फील आने के लिए कि भैया कितना रेशियो होता है तो उस हिसाब से आप याद रख सकते हैं। तो एन टाइप सेमीकंडक्टर के अंदर मेजोरिटी आपकी इलेक्ट्रॉन्स होती है और पी टाइप सेमीकंडक्टर के अंदर आपका मेजोरिटी क्या होता है, होल्स होता है। और हमने इसके साथ साथ में डायग्राम देख लिया कि कंडक्शन में कहाँ होगा एंड कंडक्शन के नीचे ठीक क्या होगा और वैलेंस बैंड के ठीक ऊपर क्या होगा। डन। चलिए अब हम लोग आगे बढ़ते हैं। एक बहुत ही इंपॉर्टेंट टॉपिक है जहाँ से अक्सर क्वेश्चन पूछे जाते हैं। ये एक लौता चैप्टर ऐसा है physics के अंदर जहाँ पर से जो हमारे क्वेश्चन होते हैं वो थ्योरेटिकल होते हैं, लेकिन कुछ कुछ न्यूमेरिकल पॉइंट ऑफ व्यू से भी क्वेश्चन आते हैं, और जो न्यूमेरिकल बनता है वो इस वाले टॉपिक से आता है। छोटा सा टॉपिक है, समझना है, सिर्फ एक इक्वेशन है, रिकॉम्बिनेशन रेट, या इसे कई सारे किताबों में मास एक्शन लॉ भी कहा जाता है। क्या है इसका मतलब? बच्चा, जितनी तेज़ी से हमारे होल्स से इलेक्ट्रॉन बाहर निकलता है, जितनी तेज़ी से किसी होल से इलेक्ट्रॉन बाहर निकलता है, उतनी तेज़ी से ये वापस इलेक्ट्रॉन उसी होल के अंदर आ जाता है। अगर हम किसी प्योर इंट्रिंसिक सेमीकंडक्टर की बात करें तो प्योर इंट्रिंसिक सेमीकंडक्टर के अंदर जो एन ई और एन एच होता है वो आपके, जस्ट अ सेकेंड, जो आपका एन ई और एन एच होता है, यानी number of electrons number of holes, ये तो सेम होता है इंट्रिंसिक सेमीकंडक्टर के अंदर, ठीक है, ये आपके इंट्रिंसिक सेमीकंडक्टर के अंदर सेम होता है। इसे हम एन आई का नाम दे देते हैं, इंट्रिंसिक है इसलिए। और प्रैक्टिकली देखा गया कि जो रिकॉम्बिनेशन रेट होती है, इसे मैं शॉर्ट में आर कह दूं, वो डायरेक्टली प्रोपोर्शनल टू होता है एन ई इंटू एन एच। अगर N type semiconductor P type semiconductor है या फिर एक्सट्रिंसिक सेमीकंडक्टर है तो वो इन बातों पर डिपेंड करता है। जाहिर सी बात है, कॉम्बिनेशन रेट, इसका मतलब क्या हुआ, इलेक्ट्रॉन होल्स के पेयर, मतलब कि number of electrons and number of holes जितने ज़्यादा है वही रिकॉम्बिनेशन रेट हुआ, है ना। बहुत ज़्यादा कंफ्यूज नहीं होना, इसको जस्ट फील करो कि रिकॉम्बिनेशन रेट का म-, क्या मतलब हो सकता है। रिकॉम्बिनेशन रेट का मतलब है कि जितनी तेज़ी से, अ, किसी सिलिकॉन के ऑर्बिट में से इलेक्ट्रॉन गया, वहाँ होल बना, उतनी तेज़ी से इलेक्ट्रॉन वहाँ पर आ भी जाता है। तो ये जो रिकॉम्बिनेशन रेट है वो डायरेक्टली प्रोपोर्शनल टू होता है एन ई और एन एच पे। जितना ज़्यादा एन ई और एन एच होगा उतना ही रेट बढ़ेगा, और जितने एन ई और एन एच कम होंगे उतना ही रेट घटेगा। अब फील आया ये बात से समझे? मुझे एन ई और एन एच बढ़ाना है तभी मेरा रेट बढ़ेगा। जितना ज़्यादा एन ई और एन एच होंगे, try to feel the point, जितने इलेक्ट्रॉन जितने होल्स हैं तो उतना ही रिकॉम्बिनेशन रेट बढ़ जाएगा, और जितने कम है उतना ही रिकॉम्बिनेशन रेट घट जाएगा। बट ये किसके लिए? ये हमारे एक्सट्रिंसिक सेमीकंडक्टर के लिए। बट अगर ये इंट्रिंसिक सेमीकंडक्टर है तो ये आपका एन आई का स्क्वायर हो जाएगा रिकॉम्बिनेशन रेट। और ये दोनों को इक्वल अगर हम कर दें तो देखिए यहाँ पर एक कांस्टेंट आता है, आप यहाँ पर अगर हटा दें तो इसे आप इस तरीके से भी लिख सकते हैं, प्रोपोर्शनलिटी को हटाया तो is equal to K N E and then N H, यहाँ पर के एंड then N आई का square. So finally when you compare this two equation you will get this equation that is N I का square is equal to N E into N H. बने रहिएगा, अभी हम आगे इस पर से एक क्वेश्चन भी करेंगे तो आपको और अच्छे से क्लैरिटी हो जाएगी कि कैसे इसके क्वेश्चन पूछे जाते हैं। ध्यान रहे, N E number density of electron है, N H number density of holes है, N I number density of intrinsic semiconductor है, correct. So this is all about the mass action law और द रिकॉम्बिनेशन.
आइए आगे बढ़ते हैं। जैसे हमने कहा कि थियोरेटिकल क्वेश्चन ज़्यादा यहाँ से पूछता है, उसी तरीके से कुछ कुछ न्यूमेरिकल्स, जैसे अभी आप ट्रांजिस्टर पढ़िएगा, ये आपके सीबीएसई में तो नहीं है, सिलेबस से डिलीट हो गया है, बट क्योंकि हम NEET की तैयारी कर रहे हैं प्रचंड Batch में, तो हम ट्रांजिस्टर भी करेंगे, सब कुछ करेंगे। तो वैसा ही एक न्यूमेरिकल जो होता है यहाँ से भी पूछता है, and that is all about the resistivity and the conductivity of a semiconductor. प्यारे विद्यार्थी, मेरे लाल बाल गोपाल बच्चों, अगर हम बात करते हैं करंट डेंसिटी का रिलेशन, तो हमने ये पहले ही देखा हुआ है कि J is equal to होता है N E V D, right. अच्छा, जो हमारी मोबिलिटी का इक्वेशन था वो था V D upon में E, यानी कि drift velocity divided by electric field. यानी अगर मुझे V D यहाँ से कैलकुलेट करना है तो ये हो जाएगा म्यू इंटू ई। सो आपका J का इक्वेशन हुआ N E and then mu and then capital E, right. साथ ही J का और एक इक्वेशन होता है, ये सब करंट इलेक्ट्रिसिटी के अंदर आपको पढ़ाया जा चुका है। जो बच्चे ये सेशन डायरेक्टली देख रहे हैं, I would strongly recommend कि please watch those previous session as well. बहुत हार्डवर्क किया है प्रचंड Batch, फ्री में सारे सेशंस इस प्लेटफॉर्म पर मिल रहे हैं। तो जे का एक और इक्वेशन देखें तो J is equal to sigma into E होता है, जहाँ पे सिग्मा कंडक्टिविटी होता है और ये आपका इलेक्ट्रिक फील्ड होता है। तो यहाँ आप सिग्मा इंटू ई रखिए and then N E mu into E. तो आप क्लियरली देख पा रहे हैं कि ई से ई कट जाएगा, ये आपका इलेक्ट्रिक फील्ड से इलेक्ट्रिक फील्ड कट जाएगा। सो फाइनली आपको इक्वेशन क्या मिलेगा, sigma is equal to N E and then mu. Now प्यारे बच्चा party, this is sigma. Sigma क्या है, कंडक्टिविटी, जो कि आपसे यहाँ पूछा था। तो कंडक्टिविटी तो हमें मिल गई, लेकिन अगर हमें रजिस्टिविटी चाहिए तो रजिस्टिविटी ठीक कंडक्टिविटी का उल्टा होता है। So one upon N E into mu. तो we have this two certain things which is sigma, that is your conductivity, and this one is your resistivity. But क्योंकि हम सेमीकंडक्टर पढ़ रहे हैं तो सेमीकंडक्टर तो दो तरीके का होता है, एक होता है आपका एन टाइप सेमीकंडक्टर, एक होता है आपका P type semiconductor. But apart from that, इससे पहले क्या था, इससे पहले तो वो प्योर इंट्रिंसिक सेमीकंडक्टर था ना। तो अगर हम प्योर इंट्रिंसिक सेमीकंडक्टर के लिए बात करें तो इक्वेशन थोड़ा चेंज हो जाएगा। क्या होगा, यहाँ देखिए इसको, अगर हम इंट्रिंसिक की बात करते हैं, ठीक है, इंट्रिंसिक सेमीकंडक्टर, तो sigma I, right, N I, right, फिर ई, ई क्या है यहाँ पर, वैल्यू इलेक्ट्रॉन का, वो तो फिक्स है one point six ten to minus nineteen, and then साथ में आपका म्यू इंटू ई। ये देखिए, तो ये है एन ई इंटू म्यू, तो एन आपका एन आई हो गया, right, E as it is, और ये जो म्यू है क्योंकि इंट्रिंसिक सेमीकंडक्टर है तो इंट्रिंसिक सेमीकंडक्टर के अंदर आपका इलेक्ट्रॉन और होल्स सेम है, तो दोनों की मोबिलिटी आ जाएगी, इसीलिए यहाँ पर आपका हो जाएगा mu electron and then mu hole. अब अगर हम एक्सट्रिंसिक सेमीकंडक्टर की बात करें और उस एक्सट्रिंसिक सेमीकंडक्टर के अंदर भी if we are talking about N type semiconductor, तो आपका इक्वेशन क्या हो जाएगा, N E, N type semiconductor के अंदर कौन है, इलेक्ट्रॉन्स है, साथ में ई तो है ही, और ये जो आपका म्यू है उसके जगह पर आपका होगा सिर्फ म्यू इंटू ई। और इसी तरह से अगर हम कंडक्टिविटी किसके लिए बात करें, होल्स के लिए बात करें, यानी कि पी टाइप सेमीकंडक्टर, तो यहाँ पर मैं पी टाइप लिख देता हूँ, तो ये आपका हो गया N H E and then mu H. तो इस तरीके से इक्वेशन को चेंज करना आपको अच्छे से आना चाहिए। अगर आप इन इक्वेशंस को बहुत अच्छे तरीके से चेंज कर लेते हो तो आपके लिए न्यूमेरिकल बहुत आसान हो जाएगा। कम ऑन बच्चों, अभी हम ऐसा ही एक और क्वेश्चन करेंगे, ठीक है। अब इसी में एक और चीज़ आपसे मैं चाहूँगा कि आपको एक क्वेश्चन मैं पूछ रहा हूँ और आप उसका आंसर कमेंट सेक्शन के अंदर देना कि इंट्रिंसिक सेमीकंडक्टर के लिए जे का इक्वेशन क्या होगा, और एक्सट्रिंसिक सेमीकंडक्टर के लिए अगर एन टाइप है तब ये इक्वेशन क्या होगा, और अगर पी टाइप है तो ये इक्वेशन क्या होगा। कमेंट करके लिखिएगा ज़रूर, ठीक है। ये सवाल आप लोगों के लिए। चलिए आगे बढ़ते हैं। अब हम ये जो टॉपिक करने वाले हैं बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। साइंस के ट्वेल्थ क्लास के student, C B S E, Gujarat board, Bihar board, UP board, Bharat में किसी भी आप कोने में हो, जिस तरीके से मैं आपको इसको बताऊंगा ट्रस्ट में आपको प्यार हो जाएगा। सो प्लीज़ फोकस करें। इवन ये आपके बीएससी में, इंजीनियरिंग के फर्स्ट ईयर में भी काम आ जाएगा। पीएन जंक्शन डायोड, जैसा कि नाम से पता चल जा रहा है, पीएन जंक्शन डायोड क्या है, नाम से पता चल रहा है कि इसमें दो चीज़ें जरूर हैं, पी और एन टाइप सेमीकंडक्टर। अब सबसे पहले तो दिमाग में आना चाहिए कि डायोड क्या है। तो डायोड बेसिकली एक डिवाइस है, ठीक है, जो अभी हम आगे देखेंगे कि डायोड का काम स्विचिंग, स्विच जो बनता है उसके लिए भी होता है। फिर यही डायोड का काम जो होता है ट्रांजिस्टर के अंदर होता है, यही डायोड का काम जो होता है एक ट्रांसमीटर के अंदर भी होता है, रिसीवर के अंदर भी होता है। तो डायोड एक डिवाइस है जो कैसे बनता है, जो एक पी और एन को मिलाने से बनता है। यानी आप एक पी टाइप सेमीकंडक्टर लीजिए और एक एन टाइप सेमीकंडक्टर लीजिए, दोनों को आपस में मिला दीजिए, जैसा कि आपको इस डायग्राम में दिखाई दे रहा है। मैं हाईलाइट करता हूँ, ये एक पी टाइप लिया हमने और ये हमने लिया एक एन टाइप, कुछ इस तरीके से। जैसे ये एक पी टाइप सेमीकंडक्टर है, ये एन टाइप सेमीकंडक्टर है, दोनों को आपस में ला के मिला दीजिए, तो ये हो जाएगा आपका P N junction diode. But अब हमें एक्चुअल में इसके अंदर क्या होता है वो चीज़ को फील करना है। तो देखिए पी टाइप में मेजोरिटी कौन है, होल्स है, तो हम होल्स को ना कुछ इस तरीके से रिप्रेजेंट कर देते हैं सर्कल से। इससे हमें पता चल रहा है कि पी टाइप में कौन है, होल्स है, ठीक है, ये हमारे होल्स हो गए। और एन टाइप में कौन है, तो एन टाइप में ये ये पी था और ये आपका डिपार्टमेंट एन था, और एन टाइप में आपके इलेक्ट्रॉन्स है, ठीक है। इलेक्ट्रॉन्स को मैं इस तरीके से सर्कल से, सॉरी डॉट से रिप्रेजेंट कर रहा हूँ, ये देखिए कुछ इस तरीके से। अब बच्चों ज़रा सोचो कि यहाँ पर ये डिपार्टमेंट को मैं एक लाइन से ऐसे ड्रॉ कर देता हूँ, मतलब ये मेरे लिए जंक्शन था। ये क्या था, ये लाइन जंक्शन था, जहाँ पर P और N आपस में आकर के मिले। ये लाइन का क्या मतलब है मैं आपको वो भी समझाता हूँ। हुआ ये कि जैसे ही आप एक P और N को आपस में कनेक्ट करते हो, मैं कुछ की पॉइंट्स लिखना चाहूँगा बोर्ड पे, ज़रा ध्यान दीजिएगा, उसके बाद मैं वापस इसको एक्सप्लेन करता हूँ।
अब इस टॉपिक को समझना बहुत आसान हो जाएगा क्योंकि मैंने सारे की पॉइंट्स लिख दिए हैं। आपकी चाहे कोई BOARD की एग्ज़ाम हो, चाहे आप NEET, JEE mains, IIT advance की तैयारी कर रहे हैं, ये पॉइंट्स आपके माइंड में रहेगा तो कभी भी गलत नहीं होगा। चलिए, तो सबसे पहला पॉइंट मैंने लिखा है जंक्शन की पॉइंट में। तो मैंने ये कहा कि जब हम एक पी को और एन को आपस में मिलाते हैं तो हमारे को एक बीच में बाउंड्री दिख रही है, जैसे कि ये था और कहाँ गया मेरा ये, हम इसे ही पी एन जंक्शन डायोड समझ लेते हैं। तो ये ऐसे आपस में मिल रहा है, मतलब कि ये वाला जो डिपार्टमेंट है वो जंक्शन है। अब होता ये है कि जैसे ही दोनों आपस में कनेक्ट करते हैं पी टाइप और एन टाइप, तो एन डिपार्टमेंट में है कौन मेजोरिटी में? इलेक्ट्रॉन्स, और पी डिपार्टमेंट में कौन है मेजोरिटी में? होल्स। सोचिए इलेक्ट्रॉन का काम क्या है, इलेक्ट्रॉन प्लस से अट्रैक्ट हो जाता है, और होल का काम क्या है? इलेक्ट्रॉन को खाने का। यानी कि यहाँ पर जंक्शन के एक ओर के एन टाइप के इलेक्ट्रॉन्स पी टाइप के जंक्शन में चले जाते हैं, ऐसे, ये ऐसे चले गए। मतलब हुआ क्या कि ये जो होल है और जो इलेक्ट्रॉन है उन्होंने खुद को डिफ्यूज कर दिया। ट्राई टू अंडरस्टैंड, उन्होंने क्या कर दिया, खुद को डिफ्यूज कर दिया। इसीलिए ये प्रोसेस को कहा जाता है डिफ्यूजन प्रोसेस, क्योंकि इलेक्ट्रॉन चला है कहां से, एन डिपार्टमेंट से पी डिपार्टमेंट की तरफ, और हम सब जानते हैं कि इलेक्ट्रॉन के चलने से, यानी कि किसी भी चार्ज के चलने से, यानी कि किसी भी चार्ज के मोशन से क्या बनता है बच्चा लोग, करंट बनता है। तो यहां पर जो करंट आया डिफ्यूजन प्रोसेस की वजह से, उसे हम डिफ्यूजन करंट कहते हैं। Got my point? Yes. तो हुआ ये कि एन टाइप के इलेक्ट्रॉन्स कूदी मार के पी टाइप के पास चले गए। सवाल ये उठता है कि सर ये वाला जंक्शन के पास वाले इलेक्ट्रॉन तो गए, लेकिन दूर के इलेक्ट्रॉन्स क्यों नहीं जा सकते? ऐसे तो फिर ये इलेक्ट्रॉन भी इसमें आ जाएगा, ये इलेक्ट्रॉन भी ऐसे आ जाएगा, ये इलेक्ट्रॉन भी ऐसे आ जाएगा, तो, तो कुछ बचेगा ही नहीं, सब डिफ्यूज्ड हो गया, सब खत्म हो गया। तो इसका आंसर है ऐसा बिल्कुल नहीं होता कि सारे के सारे एन टाइप के डिपार्टमेंट के इलेक्ट्रॉन्स पी टाइप के जंक्शन में जाकर के खत्म कर देते हैं खुद को। ऐसा क्यों हुआ? सवाल बनता है, question should arise in your mind. इसके दो रीजन है। पहला रीजन, जंक्शन के जो बहुत पास में है वो अपनी एनर्जी खर्च करने को तैयार है, ये वाले इलेक्ट्रॉन अपनी एनर्जी खर्च करने को तैयार है, क्योंकि वो पास के ही होल्स को देख के एक्साइटेड हो जाते हैं, जंप मार के खुद को डिस्ट्रॉय कर दिए, डिफ्यूज्ड हो गए। बट ये चीज यहाँ पर इलेक्ट्रॉन्स कुछ डिस्टेंस पर है, कंपैरिजन टू जंक्शन के ये डिस्टेंस थोड़ा बढ़ गया, तो हो सकता है कि ये इलेक्ट्रॉन को एनर्जी ज़्यादा लगे। जैसे कि अगर मैं आपको कहूँ कि आपका घर से स्कूल की दूरी 10 किलोमीटर है तो आप कोशिश करेंगे चलने का, लेकिन मैं अगर आपको कहूँ कि आपके घर से स्कूल की दूरी 70 किलोमीटर है, 100 किलोमीटर है, आप चल के जाइएगा नहीं। क्यों? क्योंकि डिस्टेंस बढ़ गया, एनर्जी ज़्यादा चाहिए। इसीलिए जंक्शन के पास वाले इलेक्ट्रॉन ही खुद को डिफ्यूज़ करते हैं। ये कॉमन रीज़न अभी समझ में आया। अब यहाँ पर और थोड़ा सा डीप में चलते हैं।
बच्चा, हमने कहा पी टाइप में मेजोरिटी होल्स है, लेकिन माइनॉरिटी में इलेक्ट्रॉन्स भी तो है, बहुत ज़्यादा नहीं है तो कम तो होंगे बट होंगे ज़रूर। तो यहाँ पर इलेक्ट्रॉन्स भी है, तो इसे हम सर्कल से रिप्रेजेंट कर देते हैं एक दो तीन करके, राइट। और एन डिपार्टमेंट में मेजोरिटी इलेक्ट्रॉन्स है बट उसके साथ साथ कुछ नहीं है, ऐसा नहीं है, यहाँ पर होल्स भी हैं, तो चलिए यहाँ पर भी हमने होल्स रिप्रेजेंट कर दिया। अब जरा सोचो कि जैसे ये वाले इलेक्ट्रॉन्स यहाँ पर जंप मार के गए, करेक्ट, तो ये भी तो हो सकता है कि पी टाइप के अंदर जो माइनॉरिटी है और एन टाइप के अंदर जो माइनॉरिटीज हैं होल्स, इनका भी तो डिफ्यूजन जैसा कुछ हुआ होगा। Answer is yes. P type के अंदर रहे हुए माइनॉरिटी इलेक्ट्रॉन्स एन के मेजोरिटी होल्स के साथ कंबाइन करते हैं, तब भी हमें एक करंट मिलता है, और ये करंट डिफ्यूजन करंट से अपोजिट होता है, क्योंकि डिफ्यूजन करंट में इलेक्ट्रॉन ऐसे चल रहा था और ये वाले करंट में इलेक्ट्रॉन ऐसे चल रहा है, तो डिफ्यूजन करंट के अपोजिट डायरेक्शन वाले करंट को कहा गया drift current. I repeat my sentence, junction के एक और के डिपार्टमेंट के इलेक्ट्रॉन कूदी मार के पी टाइप में गए, वो डिफ्यूजन करंट, और माइनॉरिटी वाले कूद करके गए तो वो आपका ड्रिफ्ट करंट। ये दोनों ही अपोजिट डायरेक्शन में चल रहे हैं। तो ऐसे ही आगे सोच लो, मैं आगे कुछ पढ़ा, आगे आगे मैं कुछ पढ़ाया नहीं आपको, आगे मैं कुछ बताया नहीं, लेकिन फिर भी क्या दिमाग में चीज़ क्लियर है कि इस तरीके से चलने वाले करंट से नेट करंट कितना हुआ? आंसर बहुत सिंपल है, क्योंकि एक इलेक्ट्रॉन ऐसे चल रहा है, एक इलेक्ट्रॉन ऐसे चल रहा है, तो नेट ही कितना हो गया, जीरो। यानी डिफ्यूज भी हो रहा है, ड्रिफ्ट भी हो रहा है, बट ओवरऑल करंट आपकी क्या है, जीरो है। चलिए अब एक और खास पॉइंट पर चलते हैं। बेसिकली हमने physics में, केमिस्ट्री में हर जगह पर ये देखा है कि जहां से इलेक्ट्रॉन निकलता है, इसका मतलब है कि वो जगह चार्ज्ड हो जाती है, वो जगह पॉजिटिव हो जाती है, और जहां पर इलेक्ट्रॉन आता है, जहां पर इलेक्ट्रॉन गेन होता है, वो नेगेटिवली चार्ज हो जाती है, वो भी चार्ज होता है बट नेगेटिवली चार्ज। इस लिहाज से प्यारे बच्चा लोग, हमारा ये जो एन डिपार्टमेंट का ये वाला पॉइंट है वो सब प्लस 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 हो जाना चाहिए, और ये वाला सब क्या हो जाना चाहिए, माइनस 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 माइनस, क्योंकि यहाँ से इलेक्ट्रॉन यहाँ पर गए, एक जगह से इलेक्ट्रॉन दूसरे जगह पर निकल के गए, ठीक है। तो एक जगह पर आपका प्लस हो गया, ये पूरा टर्मिनल आपका प्लस हो गया और ये पूरा टर्मिनल आपका माइनस हो गया। इससे यहाँ पर ना एक लेयर बनी। पहले पी डिपार्टमेंट में जहां पर होल्स थे, एन डिपार्टमेंट में जहां पर इलेक्ट्रॉन्स थे, क्योंकि ये यहाँ पर जाकर के खुद को डिस्ट्रॉय कर चुके हैं, डिस्ट्रॉय कर चुके हैं इन द सेंस जंप मार के उन्होंने खुद को डिफ्यूज कर लिया। तो अब इस डिपार्टमेंट में, कौन से डिपार्टमेंट में, इस वाले लेयर में, इतने लेयर के अंदर, मैंने पहले ही कहा था ना इसका मतलब जंक्शन है, इसका भी कुछ मतलब था। इसका मतलब है कि यहाँ पर कुछ बनेगा, एक अजीब सा लेयर बनेगा, और इस अजीब से लेयर को कहा जाता है डेप्लेशन लेयर। तो डेप्लेशन लेयर भी एक बहुत इंपॉर्टेंट की पॉइंट है। अब सवाल ये उठता है कि डेप्लेशन लेयर में है क्या, तो उसके लिए हम एक और डायग्राम बनाते हैं, आइए देखिए। तो जैसे ही डेप्लेशन लेयर बना तो इस डेप्लेशन लेयर के अंदर क्या है, ये सवाल अपने आप से पूछो, क्योंकि ये इलेक्ट्रॉन तो यहाँ जाकर के न्यूट्रल हो गया, न्यूट्रल हो गया, खत्म कर दिया खुद को। मेरा सवाल आप लोगों से, जिसका आंसर अगर आप लोग कमेंट सेक्शन के अंदर करोगे तो बड़ा मजा आएगा, खैर मैं बता भी दूंगा, लेकिन आंसर प्लीज़ कमेंट सेक्शन के अंदर करिए, वीडियो को यहाँ पर रोक करके आगे मैं एक्सप्लेन करूँ उससे पहले ही। अब इस डिपार्टमेंट में क्या है यार, कुछ है कि नहीं है? आंसर है सर नहीं है, बट ये गलत आंसर है। क्यों नहीं है? आपको ऐसा लग रहा है कि सर ये इलेक्ट्रॉन माइनस था, ये प्लस वाले होल पे जाके माइनस प्लस जीरो हो गया, न्यूट्रल हो गया। अरे बट न्यूट्रल हो गया इसका मतलब कुछ नहीं है, ऐसा गलत है। न्यूट्रल एटम है अब यहाँ पर, मतलब कि एटम है बट चार्ज्ड नहीं है, ना वो प्लस है ना वो माइनस है। यहाँ पर चार्ज्ड का शॉर्टेज हो गया। इंग्लिश में किसी चीज़ का शॉर्टेज होना मतलब डिप्लेक्ट हो जाना बोलते हैं, उसी नाम पर से ये पड़ा है इस लेयर का नाम डेप्लेशन लेयर। आ रही है बात समझ में? तो इसे हम क्या कहते हैं, डेप्लेशन लेयर कहते हैं। अच्छा, अब ये डेप्लेशन लेयर की एक और खास बात, क्योंकि एन डिपार्टमेंट का एक टर्मिनल प्लस बन गया और पी डिपार्टमेंट का टर्मिनल माइनस बन गया, तो यहाँ पर ना एक इलेक्ट्रिक फील्ड सेट हो गई, राइट, प्लस से माइनस की तरफ एक इलेक्ट्रिक फील्ड सेट हो गई। ऊपर से यहाँ पर एक पर्टिकुलर डिस्टेंस भी है, यानी डेप्लेशन लेयर का कुछ गैप है जिसको हमने डी नाम दिया कि डिस्टेंस डेप्लेशन लेयर का डी है। बच्चों मेरा सवाल आप लोगों से ये है कि क्या ये डेप्लेशन लेयर को बढ़ाया जा सकता है, और क्या ये डेप्लेशन लेयर के बढ़ने से इलेक्ट्रिक फील्ड बढ़ेगी? जरा इसका आंसर भी प्लीज कमेंट सेक्शन के अंदर देना, वीडियो को रोक करके, मैं तो आगे एक्सप्लेन करूंगा ही। तो आंसर बहुत ध्यान से सुनना। अगर हम पी टाइप में इम्प्योरिटीज को बढ़ा दें, अगर मैं पी टाइप में इम्प्योरिटीज को और बढ़ा दूं, तो ये पहले वाले रहे हुए होल्स और अब नए आने वाले होल्स के बीच में रिपल्सिव फोर्स बढ़ेगा। एन टाइप्स में मैं अगर इम्प्योरिटीज बढ़ा दूं तो पहले के ये तीन इलेक्-, छह इलेक्ट्रॉन, एक इलेक्ट्रॉन और आते ही रिपल्सिव फोर्स बढ़ गया। तो एन में इलेक्ट्रॉनों की वजह से रिपल्सिव फोर्स बढ़ रहा है और पी में होल्स की वजह से रिपल्सिव फोर्स बढ़ रहा है। अगर आप कहीं यहाँ पर बीच में खड़े हैं तो आपको पी वाला ऐसे रिपल्सिव फोर्स देगा, है ना, और एन की तरफ से ऐसे रिपल्सिव फोर्स लगेगा। यानी आप यहाँ बीच में हैं तो आपको एन से ऐसे रिपल्सिव फोर्स लग रहा है और यहाँ से ऐसे लग रहा है, तो अल्टीमेटली आपका डिप्लेशन लेयर ऐसे दब जाएगा, श्रिंक हो जाएगा। बहुत इंपॉर्टेंट पॉइंट, इसे लिख लीजिएगा।
कि क्या हम डेप्लेशन लेयर को घटा सकते हैं? आंसर है यस। कैसे? अगर हम इम्प्यूरिटी लेवल को बढ़ा दें तो हमारा डेप्लेशन लेयर घट जाएगा, इसका ठीक उल्टा। अगर हम इम्प्यूरिटीज को निकाल दें तो रिपल्सिव फोर्स कम हो जाएगा, तभी आपका डेप्लेशन लेयर बढ़ जाएगा। जरा सोचिए, डेप्लेशन लेयर के बढ़ने पे क्या इलेक्ट्रिक फील्ड बढ़ेगी? आंसर है यस। कैसे डेप्लेशन लेयर बढ़ सकता है बच्चों? ये वाला इलेक्ट्रॉन कूदी मार के यहाँ पर आ जाए, ये इलेक्ट्रॉन कूदी मार के यहाँ पे आ जाए, ये इलेक्ट्रॉन कूदी मार के यहाँ पर आ जाए, जितने ज्यादा इलेक्ट्रॉन्स निकलेंगे उतना ज्यादा यहाँ पर plus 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 बनेगा, उतने ज्यादा यहाँ पर minus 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 बनेगा, उतना ज्यादा ही इलेक्ट्रिक फील्ड स्ट्रांग होता जाएगा। ये सारी चीजें आपस में कनेक्टेड है, drift current, depletion layer, diffusion current, फिर ये इलेक्ट्रिक फील्ड, फिर ये डिस्टेंस, फिर ये impurity level in the P and N. I hope you are getting my point. कहीं पे कुछ भी डाउट हो तो प्लीज कमेंट कर देना, ठीक है। बट सर आपने पहले तो बोला था कि सिर्फ जंक्शन के पास वाले इलेक्ट्रॉन ही जा सकते हैं, बात बिल्कुल सही है। तो सर आप ये कैसे कह सकते हो कि ये वाला भी जा सकता है? यही तो पॉइंट है, ये डिपेंड करेगा कि इम्प्योरिटी लेवल कितनी है। अगर आप इम्प्योरिटी लेवल बढ़ा देते हो तो डेप्लेशन लेयर छोटा हो जाएगा, उस वक्त इलेक्ट्रिक फील्ड उस हिसाब से चेंज हो जाएगी। और अगर हम इम्प्योरिटी लेवल को कम कर देते हैं, राइट, तो डेप्लेशन लेयर में रिपल्सिव फोर्स कम लगेगा तो वो बड़ा हो जाएगा, उस हिसाब से इलेक्ट्रिक फील्ड भी बढ़ जाएगा। क्लियर हुई पॉइंट? ठीक है। अब इसी में आपके किताब के अंदर एक बहुत ज़बरदस्त डायग्राम आता है, चाहे हम सीबीएसई का किताब देखें, आईएससी का किताब देखें या कोई भी BOARD का किताब देखें, अजीब सा डायग्राम होता है। कुछ यहाँ पर ऐसे रहता है, फिर ये ऐसे लाइन जाती है और फिर यहाँ रहता है, यहाँ प्लस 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 दिखता है, यहाँ माइनस माइनस दिखता है और बच्चों को समझ में ही नहीं आता। मैं डायग्राम बना करके आपको एक्सप्लेन करता हूँ, बहुत मज़ा आएगा आपको, प्यार हो जाएगा इस टॉपिक के साथ। देखिए कुछ ऐसा डायग्राम आप लोग अक्सर आपकी किताबों में देखते हैं। अब बच्चा ज़रा बहुत ध्यान से समझना कि सर डिफ्यूज़न प्रोसेस की वजह से डिफ्यूज़न करंट मिला, ड्रिफ्ट करंट की वजह, ड्रिफ्ट इलेक्ट्रॉन जो पी टाइप में थे माइनॉरिटी वो एन में जा करके चले, तो ये सर डिफ्यूज़न प्रोसेस कब तक चला? डिफ्यूज़न प्रोसेस तब तक चलता रहता है जब तक डिफ्यूज़न करंट ड्रिफ्ट करंट के बराबर ना हो जाए। एक बार डिफ्यूज़न और ड्रिफ्ट करंट बराबर हो जाते हैं, ये प्रोसेस रुक जाता है, और जैसे ही प्रोसेस रुक जाता है तो हमें डेप्लेशन लेयर के अंदर एक terminal plus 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 दिखता दिख रहा है, तो हम इसको बोलेंगे हायर पोटेंशियल, और एक टर्मिनल माइनस दिख रहा है, हम इसको बोलेंगे लोअर पोटेंशियल। समझने के लिए ऐसा बताया जाता है कि ऊपर है तो हायर पोटेंशियल, मतलब ऊपर हायर पोटेंशियल, और ठीक उसके नीचे लोअर पोटेंशियल। ये आपका हायर पोटेंशियल और ये आपका क्या है, लोअर पोटेंशियल। तो बेसिकली ये पोटेंशियल डिफरेंस। आपको नहीं लगता बच्चों कि यहाँ पर एन डिपार्टमेंट के पास में एक पॉजिटिव टर्मिनल मिला और पी टाइप में एक नेगेटिव टर्मिनल मिला, तो ये एक पोटेंशियल डिफरेंस ही है।
प्लस माइनस का मतलब क्या होता है? Potential difference. But potential difference वास्तव में इलेक्ट्रॉन्स को चलाता है जिससे करंट मिलती है। अरे भाई बिल्कुल सही है, बैटरी प्लस माइनस होती है, कंडक्टर के अंदर से करंट चलता है, प्लस से माइनस और करंट हमें मिल जाता है। बट यहाँ पर ये जो पोटेंशियल बैरियर है वो इलेक्ट्रॉन को चलाने का काम नहीं कर रहा। कैसे? अब मेरा वो दूसरा वाला एग्जाम्पल जो मैंने आपको पहले कहा था कि एक एग्जाम्पल ये है कि सारे इलेक्ट्रॉन क्यों नहीं यहाँ से यहाँ चले जाते। एक तो था एनर्जी की कमी और दूसरा है यही इलेक्ट्रिक फील्ड का नेगेटिव पोटेंशियल और पॉजिटिव पोटेंशियल। सोचो बच्चा, यहाँ पर माइनस है इलेक्ट्रॉन, क्या वो इस माइनस की तरफ जाएगा? कभी जाना चाहेगा? नहीं। पी में मेजोरिटी आपका होल है, क्या वो यहाँ जाना चाहेगा? नहीं, क्योंकि ये होल भी पॉजिटिव और यहाँ पर भी पॉजिटिव, तो पॉजिटिव पॉजिटिव एक दूसरे को रिपेल करेंगे। अनलेस आप बाहर से कोई एक्सटर्नल सपोर्ट के लिए वोल्टेज ना दे दो, ताकतवर वोल्टेज ना दे दो अंदर। इसीलिए कह रहे हैं ना डिफ्यूजन प्रोसेस रुक गया। जब ड्रिफ्ट करंट और डिफ्यूजन प्रोसेस एक दूसरे के बराबर हो गए तो ये प्रोसेस रुक गई। डिफ्यूजन करंट का डायरेक्शन कहाँ से कहाँ है? यहाँ से यहाँ तक है, और ड्रिफ्ट करंट का डायरेक्शन यहाँ से यहाँ तक। तो सवाल यही है कि जब दोनों इक्वल हो गए तो ये प्रोसेस रुक गया, और जब ये प्रोसेस रुक गया तब उस वक्त क्यों ये सारे इलेक्ट्रॉन यहाँ नहीं गए? उसका रीज़न है ये इलेक्ट्रॉन इस वाले माइनस के साथ रिपेल हुआ और ये वाला होल इसके साथ, इस पॉजिटिव के साथ रिपेल हुआ। उसी समय दिमाग में एक कॉन्सेप्ट को जगाओ कि अब ये इलेक्ट्रॉन को यहाँ नहीं जाने दे रहा है, ये होल को यहाँ नहीं जाने दे रहा है, मतलब चार्ज कैरियर्स को ये हमारा पॉजिटिव और नेगेटिव पोटेंशियल डिफरेंस सपोर्ट नहीं कर रहा है, ये एक बैरियर की तरह काम कर रहा है। इसीलिए इसे कहा जाता है पोटेंशियल बैरियर। इसे क्या कहते हैं? Potential barrier. अब फिर ये किताब में डायग्राम का क्या मतलब है? बहुत सिंपल है, ध्यान दीजिए। तो पोटेंशियल डिफरेंस, पोटेंशियल बैरियर यानी कि वी और इलेक्ट्रिक फील्ड और डिस्टेंस, तीनों चीज़ें साथ में आ गई। हमारे पास एक इक्वेशन है V is equal to E D. अगर मैं इसको कंपेयर करूं y is equal to M X plus C के साथ, तो c का मतलब होता है इंटरसेक्ट, m का मतलब होता है स्लोप, x और y, तो x पर आप d को रख दीजिए, y पर आप v को रख दीजिए, तो आपका देखो ग्राफ कुछ इस तरीके से बन जाएगा। ये y पर हमारा वोल्टेज हो गया, x पे हमारा डिस्टेंस हो गया, तो ये बेसिकली हमें इलेक्ट्रिक फील्ड की वैल्यू दे रहा है। वही चीज़ यहाँ समझाई जाती है कि ये प्लस, ये आपका प्लस और ये आपका माइनस, मतलब कि ये लाइन, ये आपका पोटेंशियल बैरियर हो गया, और ये आपका जो डिस्टेंस है, ये डिस्टेंस और ये जो स्लोप है वो आपका इलेक्ट्रिक फील्ड हो गया। अब जितना डिस्टेंस कम होगा इलेक्ट्रिक फील्ड भी उतनी कम हो जाएगी, जितना इलेक्ट्रिक फील्ड कम होगा डिस्टेंस भी उतनी कम होगी, और उस हिसाब से आपका पोटेंशियल बैरियर भी क्या हो जाएगा, कम हो जाएगा। अब इलेक्ट्रिक फील्ड को कम करना है, डिस्टेंस को चेंज करना है, तो आप इम्प्योरिटी को चेंज करो। जैसा कि मैंने आपको बताया कि इम्प्योरिटी लेवल बढ़ा दो तो डेप्लेशन लेयर क्या हो जाएगा, कम हो जाएगा। डेप्लेशन लेयर अगर कम होगा, डी कम हो गया तो इलेक्ट्रिक फील्ड कम हुआ, यानी पोटेंशियल बैरियर भी ऑटोमेटिकली कम हो जाएगा। ये पूरा खेल है पीएन जंक्शन डायोड का। इसको थोड़ा और फील करो।
तो हुआ इसका क्या मतलब निकला कि पीएन जंक्शन डायोड का क्या मतलब निकल करके आ रहा है कि ये एक ऐसा डिवाइस है जिसके अंदर ऑलरेडी एक पॉजिटिव और नेगेटिव अंदर सेट है और इसको हम पोटेंशियल बैरियर कह रहे हैं। अगर ये सिलिकॉन है तो सिलिकॉन के लिए पोटेंशियल बैरियर 0.7 वोल्टेज है, अगर ये जर्मेनियम है तो इसके लिए 0.3 वोल्टेज है। मतलब कि अगर आप एक पीएन जंक्शन डायोड सिलिकॉन का यूज़ कर रहे हैं तो जब तक आप 0.7 वोल्टेज से ज़्यादा एक्सटर्नल वोल्टेज नहीं देंगे इनमें से करंट नहीं चलेगा। जब तक आप जर्मेनियम में 0.3 वोल्टेज से ज़्यादा करंट नहीं देंगे करंट नहीं चलेगा बॉस। क्लियर कट बात समझ में आई। और हम पीएन जंक्शन डायोड के सिंबल की बात करें तो इसका सिंबल इस तरीके से होता है, ये आपका पी या आपका एन, इसे ट्रायंगल बना करके यहाँ पर हमेशा एक लाइन खींचा जाता है। This is the symbol of PN junction diode and I hope you people have understood all the points related to the PN junction diode. मजा आया बच्चा लोग तो कमेंट करके जरूर बताना। अब आगे बढ़ते हैं, पर आगे बढ़ने से पहले हम अभी तक जो पढ़े हैं उससे रिलेटेड कैसे क्वेश्चन आते हैं वो करते हैं, फिर हम पीएन जंक्शन डायोड के अंदर फॉरवर्ड बाइसिंग और रिवर्स बाइसिंग भी सीखते हैं। आई थिंक हमें पहले फॉरवर्ड रिवर्स कर लेना चाहिए, फिर हम क्वेश्चन करते हैं। आइए करते हैं क्वेश्चन। चलिए बच्चों अब समझते हैं behaviour of PN junction diode when extended external voltage applied. इस तरीके का खूबसूरत और प्यारा नोट्स जो मैं आप लोगों के लिए बना रहा हूँ, अगर आप लोगों को ये चाहिए तो आप हमें टेलीग्राम पे फॉलो ज़रूर कर लीजिएगा, हमें ज्वाइन कर लीजिएगा टेलीग्राम। टेलीग्राम के अंदर जो भी क्लासेस मेरी रेगुलर लाइव सेशन पे पढ़ाता हूँ फ्री ऑफ कॉस्ट आपके इस ब्यूटीफुल प्लेटफॉर्म पर, एंड साथ ही साथ NEET वाले बच्चों को भी फ्री में सारे कंटेंट दे रहा हूँ, तो आपको ये नोट्स अगर चाहिए तो हमें टेलीग्राम पे ज़रूर फॉलो कर लीजिएगा। तो बच्चा अब इसके बाद न्यूमेरिकल करते हैं, राइट। तो जब हम एक पीएन जंक्शन डायोड को, यानी कि जो हमने पूरा पढ़ा ये ये पीएन जंक्शन डायोड को एक्सटर्नल बैटरी से कनेक्ट करते हैं तो इसका बिहेवियर क्या होगा। देखिए दो तरीके का पॉइंट यहाँ पर निकल करके आता है, दो पर्सपेक्टिव निकल करके आते हैं कि जब हम पीएन जंक्शन डायोड को एक्सटर्नली किसी बैटरी से जोड़ते हैं तो बैटरी से जोड़ने के तरीके को बायसिंग कहा जाता है, और दो तरीके की बायसिंग की जाती है, एक सीधा सीधा जोड़ो, एक उल्टा जोड़ो। जब हम सीधा सीधा जोड़ते हैं यानी पीएन जंक्शन डायोड के पी टर्मिनल को बैटरी का पॉजिटिव दिया जाता है और एन को नेगेटिव है तो नेगेटिव दिया जाता है। सिंपल फॉरवर्ड बायस मतलब होता है true connection. What is the meaning of true connection? True connection का मतलब है कि आप पीएन जंक्शन डायोड के पी को प्लस दीजिए और एन को माइनस दीजिए। ऐसा जोड़ने वाले कनेक्शन को ट्रू कनेक्शन कह दो और इस तरीके की बायसिंग को फॉरवर्ड बायसिंग कहते हैं। सवाल ये उठता है कि ऐसा होने से क्या हुआ जिसकी वजह से हमने इसे फॉरवर्ड बायसिंग कहा। ध्यान देना, ये रहा बैटरी का पी, सॉरी ये रहा पीएन जंक्शन डायोड का पी टर्मिनल जिसे हम बैटरी के प्लस के साथ जोड़ रहे हैं, और ये है बैटरी का माइनस जिसे हम, सॉरी एन टाइप सेमीकंडक्टर जिसे हम नेगेटिव को नेगेटिव दे रहे हैं। ध्यान देने वाली बात ये है कि अंदर जो प्लस से माइनस है, यानी अंदर जो पोटेंशियल बैरियर का डायग्राम है वो देखिए प्लस से माइनस ऐसा है, ठीक है, ये आपका पोटेंशियल बैरियर है। और एक्सटर्नली जो आप लगा रहे हैं वो प्लस से माइनस कुछ इस तरीके का है। तो हुआ ये कि सर्किट के अंदर, यानी कि पीएन जंक्शन डायोड के अंदर ऑलरेडी एक वोल्टेज है, that is called your potential barrier, और बाहर से आप एक बैटरी लगा रहे हैं जिसे हम कह रहे हैं एक्सटर्नल वोल्टेज। दोनों का डायरेक्शन देखो बच्चा, तो दोनों का डायरेक्शन अपोजिट हो गया। अगर दोनों का डायरेक्शन अपोजिट है तो ओवरऑल बैरियर घट गया। एक है दस वोल्टेज, एक है तीन वोल्टेज, अपोजिट डायरेक्शन में है, एक इधर जा रहा है, एक इधर जा रहा है, तो कितना हुआ सात वोल्टेज। इसीलिए जो हमारा पोटेंशियल बैरियर पहले ऐसा था, यानी ये डायग्राम में हमने देखा था इस तरीके का है, ये अब घट जाएगा। अगर हमारा पोटेंशियल बैरियर घट जाएगा तो इलेक्ट्रिक फील्ड और डी भी घट जाएंगे, यानी डेप्लेशन लेयर छोटा हो जाएगा, करेक्ट। तो ये देखिए यहाँ पर ये जो डॉट डॉट करके एक्सप्लेन किया गया है वो ये बता रहा है कि net potential barrier decreases because of the direction. तो हुआ ये कि डेप्लेशन लेयर छोटा हो गया। अगर हमारा डेप्लेशन लेयर छोटा हो गया बच्चा, तो अब चांसेस हैं कि इलेक्ट्रॉन पी में कूदी मार ले। Majority in the n-type semiconductor will crosses the junction and then because of the motion of the charge carriers and that too for the uh, majority charge carrier we again get the current. हम करंट पा जाते हैं इस तरीके के कनेक्शन में, इसीलिए इसको एक्टिवेट मोड इंजीनियरिंग और बीएससी में कहा जाएगा, आगे आप पढ़ेंगे। और यहाँ पर ट्वेल्थ साइंस के अंदर हम इसे फॉरवर्ड बाइसिंग कहते हैं क्योंकि इसे में हमें करंट मिलता है। प्रैक्टिकली देखा गया कि इस तरीके की जो करंट हमें मिलती है वो इस ऑर्डर में मिलती है, that is about milli ampere के फॉर्मेट की करंट मिलती है, करेक्ट। बात समझ में आया? तो ओवरऑल पूरा सीन क्या है, फॉरवर्ड बायस का मतलब ट्रू कनेक्शन, ट्रू कनेक्शन का मतलब बैटरी के पी को प्लस दीजिए, एन को माइनस दीजिए। ऐसा करने से एक्सटर्नल वोल्टेज का डायरेक्शन और अंदर जो हमारा पोटेंशियल डिफरेंस है दोनों अपोजिट डायरेक्शन में है, ओवरऑल घट गया, डेप्लेशन लेयर छोटा हो गया, यानी एन के मेजोरिटी पी के होल्स में जाके खुद को डिफ्यूज कर रहे होंगे, मतलब करंट बन जाएगा। कितने फॉर्म फॉर्म में, तो मिली एम्पियर के ऑर्डर में, two milli ampere, three milli ampere, कुछ ऐसा। अब बात करते हैं कि अगर हम इस पीएन जंक्शन डायोड को, ये हमारा जो पीएन जंक्शन डायोड को है, इस तरीके से फॉरवर्ड बायसिंग करके अगर मैं यहाँ पर बैटरी को चेंज करूँ, मतलब कि इस वोल्टेज को लगातार चेंज करूँ, तो इसके चेंज से पीएन जंक्शन डायोड के अंदर क्या चेंजेस आता है वो हमें पढ़ना है, इसका बिहेवियर पढ़ना है। इस बिहेवियर को ही कैरेक्टरिस्टिक कहा जाता है। और इस कैरेक्टरिस्टिक को समझने के लिए आपके ट्वेल्थ साइंस में एक प्रैक्टिकल भी है, बट स्कूल के टीचर्स प्रैक्टिकल क्या ही कराते हैं हम सब जानते हैं, ठीक है। आइए यहाँ समझाता हूँ, बट अब जब स्कूल में जाना तो ये मैं जैसे समझा रहा हूँ अगर करोगे तो प्रैक्टिकल अच्छे से समझ में आएगा।
तो यहाँ पर हमारे पास है बच्चा एक पीएन जंक्शन डायोड है। इस डायोड के अक्रॉस में हमने एक वोल्टमीटर लगा दिया, डिवाइस लगा दी वोल्टमीटर, जो माप के बताएगा हमें कि इसके अक्रॉस में कितना वोल्टेज आ रहा है, राइट। और पैरेलल में, पैरेलल में तो हमारा वोल्टमीटर लगा और सीरीज में हमने एक एमीटर भी लगा दिया जो बताएगा कि कितना करंट सर्किट में से फ्लो हो रहा है। और यहाँ पर एक वेरिएबल वोल्टेज है जो लगातार वोल्टेज को चेंज करते रहेगा। मैं एक एग्जाम्पल आपके सामने रख रहा हूँ, उससे आपको तुरंत आइडिया आ जाएगा कि ग्राफ कैसा बनेगा। शुरू में वोल्टेज जीरो रखा गया, करंट आपका जीरो था, देखा गया यहाँ पर आपका जो है वेरिएबल से वोल्टेज कुछ दिया जीरो, करंट आपका जीरो है। यहाँ तक बात सही है कि वोल्टेज जीरो है तो करंट भी जीरो है। फिर उसके बाद फिर उसके बाद बच्चा हमने वोल्टेज को थोड़ा सा बढ़ाया, हमने कहा वन वोल्टेज चले जाओ, हमने देखा यार करंट अभी भी जीरो है। हम्म, ये तो ओम्स लॉ के खिलाफ हो गया बात, मतलब अलग हो गया। फिर हमने वोल्टेज थोड़ा और बढ़ाया, करंट हमारा अभी भी जीरो है। फिर हमने तीन वोल्टेज देखा तो करंट थोड़ा सा बढ़ा। फिर हमने चार वोल्टेज देखा, करंट बढ़ने लगा। हमने पाँच वोल्टेज दिया, करंट बढ़ने लगा। अब जरा दिमाग लगाओ कि शुरुआत में क्यों जीरो से लेकर के दो वोल्टेज तक करंट आपका जीरो था? क्योंकि ये पीएन जंक्शन डायोड है। पीएन जंक्शन डायोड में ऑलरेडी पहले से अंदर एक बैरियर वोल्टेज होता है और उस बैरियर वोल्टेज से जब तक हम ज़्यादा वोल्टेज नहीं दे देते तब तक करंट नहीं बनता है। यहाँ जो मैंने एक्सपेरिमेंट किया उसमें ज़ीरो से लेकर के दो यानी कि दो वोल्टेज मेरे लिए बैरियर है। लेकिन अगर हम ये सिलिकॉन का रियलिटी में बात करें सिलिकॉन का, तो सिलिकॉन के लिए 0.7 वोल्टेज होता है। यानी बच्चा अगर हम इसका ग्राफ बनाने जाएं तो देखिए कुछ ग्राफ इसका इस तरीके से बनता है। This is I versus V. आप वोल्टेज बढ़ा रहे हैं, बढ़ा रहे हैं, बढ़ा रहे हैं, बट ये ज़ीरो था, सडनली आपका करंट बढ़ना स्टार्ट हुआ। मतलब कि यहाँ तक ये 0.7 वोल्टेज के बाद में ही करंट बढ़ना स्टार्ट हुआ है। शुरू में आपका वोल्टेज बढ़ रहा था, करंट अभी भी आपका ज़ीरो है, सडनली आपका करंट बढ़ना स्टार्ट हुआ। जिस पर्टिकुलर पॉइंट के बाद में करंट बढ़ना शुरू हुआ, यहाँ पर ये घुटने की तरह दिख रहा है ना, इसलिए इसको नी वोल्टेज भी कहा जाता है। इसे हम क्या कहते हैं? नी वोल्टेज। और हम इसे थ्रेशोल्ड वोल्टेज भी कहते हैं, और हम इसे कट इन वोल्टेज भी कहते हैं। अलग अलग किताबों में अलग अलग नाम होता है, कंफ्यूज नहीं होइएगा। नी वोल्टेज, कट इन वोल्टेज या थ्रेशोल्ड वोल्टेज, वो वोल्टेज जहां पर करंट जंप करना स्टार्ट किया। So this is all about the forward bias का कैरेक्टरिस्टिक। अब चलते हैं हम इसका ठीक उल्टा, that is reverse bias mode. क्या होता है रिवर्स बायस मोड के अंदर? तो ये सीधा सीधा हमारे फॉरवर्ड बायस का सिंपल भाषा में कहूँ तो उल्टा है, यानी गलत कनेक्शन। मतलब पी टाइप सेमीकंडक्टर को नेगेटिव दीजिए, एन पी एन, और एन को दे दीजिए पी दे दीजिए। जब एन एन पी पी होता है तो forward, P N N P होता है तो रिवर्स बायस मोड। ऐसा होने से हुआ क्या, उल्टा हो जाएगा सब कुछ। तो पी को हमने माइनस दिया, एन को हमने प्लस दिया। बाहर आप देख रहे हैं वोल्टेज का डायरेक्शन प्लस से माइनस ऐसा है, अंदर भी प्लस से माइनस ऐसा है, क्योंकि दोनों का डायरेक्शन सेम है, एक सात वोल्टेज एक तीन वोल्टेज दोनों सेम डायरेक्शन में है, तो ओवरऑल हमारा पोटेंशियल बैरियर बढ़ जाएगा। तो बच्चा पहले हमारा पोटेंशियल बैरियर कुछ ऐसा था, लेकिन अब वो बढ़ करके थोड़ा बड़ा हो गया, क्योंकि अगर पोटेंशियल बैरियर बड़ा हो गया, सॉरी पोटेंशियल बैरियर बड़ा हो गया तो V is equal to E D के इक्वेशन के हिसाब से, V is equal to E D के हिसाब से अगर V बड़ा हो रहा है तो हमारा D भी बड़ा हो जाएगा, मतलब डेप्लेशन लेयर भी क्या होगा, बड़ा हो जाएगा। अगर डेप्लेशन लेयर बड़ा हो गया तो चांसेस कम है कि मेजोरिटी एन के इलेक्ट्रॉन्स मेजोरिटी होल्स में जाके खुद को डिफ्यूज करें, तो करंट बहुत कम बनेगी क्योंकि जंक्शन बड़ा हो गया, सॉरी डेप्लेशन लेयर बड़ा हो गया। बट फिर भी रिवर्स बायस मोड में कुछ करंट चलती है जो नेग्लिजिबल होती है, ना के बराबर होती है, इसीलिए इसको रिवर्स बायस मोड इंजीनियरिंग में बीएससी में डीएक्टिवेट मोड कहा जाता है, because इसमें से करंट नहीं चलती है, अगर चलती भी है तो ना के बराबर। और वो कितने एम्पियर की चलती है, माइक्रो एम्पियर। सवाल यही उठता है कि सर ये करंट माइक्रो एम्पियर की चल भी रही है तो कौन बना रहा है, तो जरा ध्यान से समझो। एन में माइनॉरिटी कौन था, होल, और पी में माइनॉरिटी कौन है, इलेक्ट्रॉन। हमारे बैटरी का कनेक्शन देखिए ये प्लस है, तो यहाँ पर ये टर्मिनल प्लस है जो अंदर के रहे हुए होल को रिपेल करता है, ठीक है। पी में माइनॉरिटी कौन है, इलेक्ट्रॉन, यहाँ टर्मिनल क्या है, माइनस, मतलब ये माइनस अंदर रहे हुए इलेक्ट्रॉन को रिपेल करता है, तो यहाँ से होल रिपेल हो रहा है, यहाँ से इलेक्ट्रॉन रिपेल हो रहा है, तो दोनों जाकर के रिकम्बाइन हो जाते हैं, क्योंकि एन में भी कम ही है माइनॉरिटी, माइनॉरिटी होल है, और पी में माइनॉरिटी कौन है, इलेक्ट्रॉन है, तो कम लोग हैं ना, तो कम लोगों का कॉम्बिनेशन होगा भी तो कम करंट आएगी, इसीलिए वो करंट किसके फॉर्मेट की होती है, माइक्रो एम्पियर के कम की, ऑर्डर की होती है। प्यार हो जाएगा बच्चा लोग जिस तरीके से पढ़ा रहा, अगर ध्यान से सीखते चले गए तो, ठीक है। फिर देखा गया एक्सपेरिमेंटली कि शुरुआत में ये जो करंट चल रहा है वो करंट इतना कम है कि उसको बाहर वाले वोल्टेज से कोई फर्क ही नहीं पड़ता, बट बाहर वाले वोल्टेज का वैल्यू धीरे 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 बढ़ाया जाए तो सडनली एक वोल्टेज के बाद करंट अचानक बढ़ जाता है। वो जो करंट अचानक बढ़ा जिस पर्टिकुलर वोल्टेज के बाद, उसे ना ब्रेकडाउन वोल्टेज कहते हैं, नाम से पता चला ब्रेकडाउन वोल्टेज। और जब तक करंट आपका कांस्टेंट था माइनॉरिटी की वजह से, उसको सैचुरेशन करंट कहा जाता है। तो up to saturation current the voltage, this is totally independent from the external voltage. Till saturation current the inside of the PN junction diode is independent of the external voltage, but suddenly the current in reverse bias situation increases, जिसे कहा जाता है ब्रेकडाउन वोल्टेज, जिस पर्टिकुलर वोल्टेज पर ये हुआ। इसकी कैरेक्टरिस्टिक समझते हैं, कैरेक्टरिस्टिक समझेंगे तो हमें आगे क्लियर हो जाएगा, और फिर मैं समझाता हूँ कि क्यों करंट बढ़ जाता है, उसके पीछे की बहुत इंटरेस्टिंग कहानी है, आगे देखते हैं।
तो वही कहानी फिर से बच्चा, पीएन जंक्शन डायोड के पैरेलल में हमने यहाँ पर एक वोल्ट मीटर लगा दिया एंड यहाँ पर हमने लगा दिया एक एमीटर, और ये सिंबल दिखाता है कि हम वोल्टेज को लगातार चेंज कर रहे हैं। तो आइए ज़रा आपको एक एक्सपेरिमेंट करके दिखाते हैं। मान लीजिए कि एग्जाम्पल एक्सपेरिमेंट करने आप लैब में गए और आपने सब पहले ज़ीरो वोल्टेज रखा था, करंट भी आपका ज़ीरो था। फिर बच्चा आपने एक वोल्टेज दिया तो करंट आपका एक एम्पियर था, दो वोल्टेज दिया करंट अभी भी एक है, तीन वोल्टेज दिया करंट अभी भी एक है, चार दिया अभी भी एक है, पाँच दे दिया सडनली छः हो गया, फिर उसके बाद में छः दिया सडनली आठ हो गया, फिर आपने सात वोल्टेज किया ये सडनली दस हो गया। अब यहाँ पर हमें एक चीज़ समझ में आ रही है, ज़ीरो वाला हटा दीजिए। जब शुरू में वोल्टेज बढ़ रहा था तो करंट हमारा कांस्टेंट था। ये कांस्टेंट करंट किसकी वजह से आया? माइनॉरिटी चार्ज कैरियर की वजह से, जो कि एक्सटर्नल वोल्टेज पर डिपेंडेंट नहीं है। लेकिन सडनली करंट में बदलाव हुआ, करंट सडनली एक से छः एम्पियर हुआ एक्सटर्नल वोल्टेज की वजह से। क्यों हुआ ये अभी हम समझेंगे, लेकिन हमें ये समझ पड़ गया तो अब इसके हिसाब से ग्राफ देखो क्लियरली पता चल जाएगा। तो ये रिवर्स बायस का ग्राफ होता है, ये आपका आई रिवर्स करंट, ये आपका रिवर्स बायस वोल्टेज, ठीक है। तो शुरू में करंट आपका लगभग कांस्टेंट था, कांस्टेंट था, कांस्टेंट था, मतलब आप वोल्टेज लगातार रिवर्स बायस बढ़ा रहे हैं, ठीक है, बट करंट आपका ऑलमोस्ट कांस्टेंट है, यहाँ जो भी है माइक्रो एम्पेयर के फॉर्म में है तो माइक्रो एम्पेयर के फॉर्म में है, लेकिन सडनली यहाँ पे करंट राइज हो गया और ये जो आपका पर्टिकुलर वोल्टेज है ये आपका ब्रेकडाउन वोल्टेज है। अभी हम समझेंगे कि भैया ये करंट अचानक ही क्यों बढ़ा रिवर्स बायस के केस के अंदर, ठीक है। तो will understand. चलिए आगे बढ़ते हैं। यस बच्चा, तो नोट्स इज रेडी। अब देखते हैं कि आ, क्यों ये सडनली यहाँ पर करंट जो है इतना ज़बरदस्त राइज हो गया रिवर्स बायस सिचुएशन के अंदर। तो देखिए ये करंट बढ़ने के पीछे के दो तरीके के रीज़न हो सकते हैं और वो दोनों रीज़न की वजह से नाम पड़ा है। एक है जेनर इफेक्ट और एक है एवलांच इफेक्ट। मतलब ये ब्रेकडाउन दो तरीके के बात पर डिपेंड करता है, या तो वो साइंटिस्ट के नाम पर से ये, तभी आप जेनर डायोड पढ़ोगे। और मुझे फिजिक्स से इतना प्यार है कि ये देखिए आज के चार साल पहले ही यहाँ पर मैंने जेनर डायोड बनवा लिया था। Sachin love physics, Zener diode. मेरे दोस्त ने मेरे का नाम ही चेंज कर दिया था, ये डायोड यहाँ हुआ, वो यही बोलता था। तो जो यहाँ पर सडनली करंट बढ़ रहा है ब्रेकडाउन के अंदर, ब्रेकडाउन वोल्टेज के अंदर, वो दो तरीके के बात पर डिपेंड करता है। एक होता है जेनर इफेक्ट, जिससे जो ब्रेकडाउन हुआ उसे हम जेनर ब्रेकडाउन कहेंगे, और दूसरा है एवलांच ब्रेकडाउन, एवलांच इफेक्ट। बहुत सिंपल करके आपको समझाऊंगा। एनसीईआरटी के टेक्स्ट बुक से आप जाएंगे तो इतना टफ लैंग्वेज यूज़ करता है कि बहुत अजीब सा लगता है कि यार क्या लिखा हुआ है, but here I will explain in such a way that you will be in love with physics.
तो बच्चों जेनर ब्रेकडाउन का मतलब ये होता है कि इस तरीके के इम्पैक्ट, तो बच्चा जेनर ब्रेकडाउन यानी जेनर इफेक्ट के अंदर इम्प्योरिटी को ज़्यादा रखा जाता है। अब याद करने का सबसे अच्छा तरीका है, हम सब हिंदी भाषी हैं, भारत में रहते हैं, हिंदी हमारा गर्व है, तो जेनर में ज़्यादा वर्ड याद रखिए, कभी भी लाइफ में गलती नहीं होगी। तो जेनर ब्रेकडाउन तब आता है जब इम्प्योरिटी ज़्यादा रखी जाती है। बच्चा हमने आपको पहले ही समझाया कि इम्प्योरिटी ज़्यादा होती है तो डेप्लेशन लेयर छोटा होता है। अच्छा, डेप्लेशन लेयर छोटा हो जाने से बहुत ही छोटा सा रिवर्स बायस वोल्टेज आप दीजिएगा, यहाँ पे छोटा सा ही रिवर्स बायस वोल्टेज पे इलेक्ट्रिक फील्ड बहुत पावरफुल बन जाता है। मैं कैसे कह रहा हूँ, एक एग्जांपल देता हूँ। अच्छा, डेप्लेशन लेयर बहुत छोटा हो गया मतलब एंगस्ट्रॉम ten raise to minus ten already बहुत छोटा है यार। और रिवर्स बायस वोल्टेज चलिए मान लीजिए कि आपने दो वोल्टेज दिया, छोटा ही है दो वोल्टेज, बहुत ज़्यादा नहीं है, वो तो बहुत छोटा है। तो इस सिचुएशन में अगर मैं V is equal to E D formula apply करूं तो मुझे इलेक्ट्रिक फील्ड मिल जाता है two divided by ten raise to minus ten, यानी कि ten power ten. My god, two into ten raise to ten voltage per metre. जिंदगी के अंदर 220 वोल्टेज का झटका नहीं सह पाइएगा, ये तो ससुरा दो गुणे दस की घाते दस वोल्टेज पर मीटर है। क्या इतना जबरदस्त इलेक्ट्रिक फील्ड काफ़ी है? काफ़ी है ये इलेक्ट्रिक फील्ड इस पी और एन के अंदर रहे हुए और कोवेलेंट बॉन्ड्स को तोड़ने के लिए? आंसर है यस सर, क्योंकि इलेक्ट्रिक फील्ड का काम होता है फोर्स लगाना, E is equal to F upon Q. तो हुआ ये कि छोटा सा रिवर्स बायस वोल्टेज पे ही डेप्लेशन लेयर में इलेक्ट्रिक फील्ड बहुत पावरफुल बन गई, और इलेक्ट्रिक फील्ड पावरफुल बन जाने की वजह से आसपास के पी और एन के अंदर जो कोवेलेंट बॉन्ड्स हैं वो टूटने लगते हैं। अगर कोवेलेंट बॉन्ड्स टूटता है तो you know my dear student, electrons release होता है, होल्स बनने शुरू हो जाते हैं। These are a kind of charge carriers, यानी करंट सडनली बढ़ जाता है। यही रीज़न है कि हमें अचानक ही यहाँ पर करंट बढ़ता हुआ दिखाई देता है, तब जब इम्प्योरिटी ज़्यादा हो, तब इम्प्योरिटी ज़्यादा हो और इस तरीके का जब ब्रेकडाउन हुआ तो उसे हम जेनर ब्रेकडाउन कहते हैं। जनरली जेनर ब्रेकडाउन सिलिकॉन के अंदर चार वोल्टेज तक होता है तो वो जेनर ब्रेकडाउन कहा जाता है, यानी लगभग चार वोल्टेज तक आप दीजिएगा तो वो जेनर ब्रेकडाउन ही है, ठीक है। तो breaking of covalent bond, more and more charge carrier से निकलते लगते हैं, जिससे करंट आपका इंक्रीज हो जाता है। तो एक बहुत अच्छा सा पॉइंट मैंने यहाँ पे एक्सप्लेन कर दिया है, जेनर ब्रेकडाउन है। अच्छा, अब अगर इम्प्योरिटी ज़्यादा थी तो जेनर ब्रेकडाउन, और अगर इम्प्योरिटी कम है, इम्प्योरिटी कम है तो उसे हम एवलांच ब्रेकडाउन कहते हैं। एवलांच का नाम सुना है आपने? समुद्री बर्फ, बर्फीला तूफान जो होता है, अचानक ही पूरा बर्फ गिरने लगता है, धड़ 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 धड़, सडनली एक तूफान आता है, तो बवंडर टाइप कुछ इसी पर से नाम है एवलांच। तो बच्चों जब इम्प्योरिटी कम होती है तो डेप्लेशन लेयर ज़्यादा होता है। अगर डेप्लेशन लेयर ज़्यादा होता है इसका मतलब है कि पोटेंशियल बैरियर भी ज़्यादा होता है। ये पोटेंशियल बैरियर इतना ज़्यादा होता है, इम्प्योरिटी को इतना कम रखते हैं कि जैसे डिप्लेशन लेयर बहुत ज़्यादा हो और डिप्लेशन बहुत ज़्यादा हो, मतलब पोटेंशियल बैरियर इतना ज़्यादा होता है बच्चा लोग कि उस वक्त पोटेंशियल बैरियर के बढ़ जाने से भूले भटके से एन डिपार्टमेंट के इलेक्ट्रॉन्स अगर इस जोन में आ जाएं तो ये वोल्टेज इस इलेक्ट्रॉन को बहुत ज़्यादा एक्सिलरेट कर देता है, बहुत ज़्यादा एनर्जेटिक कर देता है। सर आप ये कैसे बोल रहे हो? तो देखो आपको समझाता हूँ। हम सब जानते हैं कि वोल्टेज से हमारा सीधा सीधा रिलेशन वर्क का होता है। Work is equal to charge multiply by voltage, E into V, और वर्क ही हमारे लिए काइनेटिक एनर्जी है, half M V square maximum. मतलब बच्चा अगर मेरा ये बढ़ गया, वोल्टेज बढ़ गया, तो स्पीड भी बढ़ जाएगा, यानी काइनेटिक एनर्जी भी बढ़ जाएगी। अब सोचो इस डिपार्टमेंट के इलेक्ट्रॉन जो गलती से एक आध इलेक्ट्रॉन एन से पी में कूदी मार रहे होंगे, तो वो इलेक्ट्रॉन इस वोल्टेज के चक्कर में बहुत ज़्यादा एनर्जेटिक हो गए, जो पहले मरे मरे से चल रहे थे सडनली एनर्जेटिक हो गए। अब अगर इलेक्ट्रॉन ऑलरेडी एनर्जेटिक हो गया तो वो अपनी एनर्जी लेके जुई दबा करके अटैक करेगा पी के अंदर, और पी के अंदर के कोवेलेंट बॉन्ड्स को तोड़ देगा, तो इलेक्ट्रॉन्स बाहर निकलेगा। फिर चांसेस है कि इलेक्ट्रॉन्स फिर इस वोल्टेज के अंतर्गत आ जाए, तो वो भी एनर्जेटिक हो जाएगा, जुई दबाक, वो फिर से, ये तो कौन सा गेम था ना, एक वो चिड़िया ऐसे जाती वही <laughs> ऐसे करके कुछ टूटता रहता था, पता नहीं कौन सा गेम था, कोई तो गेम था यार, हम लोग कॉलेज में बहुत खेलते थे, जो भी है कमेंट कर देना। तो इट समथिंग लाइक यार वो चटाई वाला पटाखा नहीं होता, एक फुटेगा तर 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 सब फुटेगा, तो बर्फीला तूफान आ जाएगा, मतलब एक तूफान आ जाएगा। एक इलेक्ट्रॉन पागल हुआ, उसने तोड़ा, फिर दूसरे इलेक्ट्रॉन निकले, वो भी पागल हुआ, इधर थर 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 चलने लगता है, बहुत सारे कोवेलेंट बॉन्ड टूट जाते हैं, बहुत सारे इलेक्ट्रॉन बाहर निकलते हैं, और बहुत सारे इलेक्ट्रॉन के बाहर निकलने से हमको दिखाई देता है कि सडनली भैया करंट हमारा जो है इंक्रीज हो गया, और इस तरीके के इम्पैक्ट को कहा जाता है एवलांच ब्रेकडाउन। जनरली छः वोल्टेज से ज़्यादा हो तो एवलांच ब्रेकडाउन, और अगर चार वोल्टेज से कम हो तो जेनर, और अगर चार और छः के बीच में हमें ब्रेकडाउन मिल रहा है, मतलब कि ये वोल्टेज हमें चार और छः के बीच में मिल रहा है, तो मतलब हम कहेंगे वहाँ जेनर भी है और एवलांच ब्रेकडाउन भी है। ठीक है, चलिए अब हम कुछ क्वेश्चन करते हैं। इतने टॉपिक हमने पढ़ लिए बहुत अच्छे से, तो अब हम क्वेश्चन करते हैं। आइए चलिए, अब तक हमने जो पढ़ा उससे रिलेटेड आपके NEET में, जेईई मेंस में कैसे क्वेश्चन आते हैं वो देखते हैं। तो यहाँ पर बोल रहा है P type semiconductor has acceptor level 57 mega electron milli electron voltage above the valence band. What is the maximum wavelength of light required to create the hole? So the point is कि यहाँ पर हम लोगों को कैलकुलेट करना है maximum wavelength. So the equation is what, that is E is equal to H C upon में lambda. So E is equal to H C by lambda. बच्चों यहाँ से क्लियर हो गया कि lambda is equal to what, that is H C divided by E. H की वैल्यू फिक्स है six point six two five into ten power minus में thirty four. C is what, that is your speed of light. So three into ten power eight and the energy is what, fifty seven milli यानी ten raise to minus three, and हम ई वी को भी चेंज कर देंगे which is one point six into ten raise to minus में नाइनटीन। इसे सॉल्व करते ही आपका आंसर वेवलेंथ लैम्डा निकल जाएगा। ध्यान रहे इसका आंसर आपको करके कमेंट सेक्शन के अंदर जरूर लिखना है, ठीक है। आइए आगे बढ़ते हैं। यहाँ पर अच्छा सोल्यूशन भी दे रखा है two one double seven double zero angstrom, that's it. Next question करते हैं। ये बड़ा इंटरेस्टिंग है, ध्यान दीजिए। ये वाला क्वेश्चन इंपॉर्टेंट इसलिए भी है क्योंकि ऐसा ही N I N H N E recombination rate के अंदर आया था, तो मैंने आपसे कहा था कि क्वेश्चन आएगा तो हम करेंगे। अब देखो सवाल देखो क्या है।
Pure silicon at 300 kelvin has equal Ne and NH concentration of this, यानी बेसिकली ये हमारे लिए Ni हो गया, इंट्रिंसिक सेमीकंडक्टर तो Ni हो गया। Doping by indium NH increases to this, calculate Ne। कितना सिंपल है बच्चा, बहुत सिंपल होते हैं इस चैप्टर के न्यूमेरिकल अगर आप ध्यान से सभी चीज़ों को सुने हैं तो। सो एन आई का square is equal to N E into N H, आपको पूछा है N E, so N E is equal to N I का स्क्वायर अपॉन में एन एच लगा दीजिए and you will get your answer. Here we go. ठीक है, नेक्स्ट चलते हैं। नेक्स्ट नंबर थ्री पर है what will be the conductivity of a pure silicon crystal at 300 kelvin temperature if electron hole pairs per centimetre cube is this. Electron hole pair का ये दे रखा है one point zero seven two ten is to ten. At this temperature mu E and mu H is also given. So हमें पूछ रहा है कंडक्टिविटी, राइट। इसका इक्वेशन बहुत सिंपल सा था कि conductivity sigma is equal to N E and then mu, क्योंकि बच्चों यहाँ पर ये प्योर सिलिकॉन कह रहा है, इसका मतलब है कि आपका जो म्यू होगा वो म्यू ई और म्यू एच दोनों हो जाएगा। तो ये आपका हो गया N I E and then we have mu E plus mu H. What is this mu E and mu H? That is your mobility which is given 1350480, यहाँ रख दीजिए E 1.6 ten to minus nineteen and this N I is also given which is 1.072 10 power 10। चलो तो यहाँ पर सॉल्यूशन करने के बाद ये आंसर निकल जाएगा। कैलकुलेट करिए 3.14 ten to minus six mho per centimetre. आगे बढ़ते हैं, एक और क्वेश्चन करते हैं। चलिए देखिए, ये बहुत इंटरेस्टिंग लग रहा है मुझे, अच्छा सवाल लग रहा है, ध्यान से देखो। अ पोटेंशियल बैरियर 0.5 वोल्टेज, ठीक है, एग्जिस्ट अक्रॉस पी एन जंक्शन, तो यहाँ पर वोल्टेज 0.5 वोल्टेज है। If the depletion region is this, अब ये देखो हमारे पास में वी है, हमारे पास में डी है, कितना सिंपल हो गया। So what is the average intensity of the electric field, कितना सिंपल बच्चा, सीधा इक्वेशन है V is equal to E D और हम यहाँ से E को कैलकुलेट कर सकते हैं, right. The second one is an electron with this speed, now V is given, right, approaches the PN junction from the N side, with what speed will it enter into the P side? Interesting. हमारे पास में वोल्टेज तो है, तो हम वोल्टेज से एनर्जी निकाल लेंगे, that is E into V, और जो वर्क होता है बच्चा that is half M V square, यानी आपसे पूछ रहा है कि वो कितने स्पीड से एंट्री मारेगा पी टाइप के अंदर।
यहाँ पर समझने वाली बात यह है कि इनिशियल स्पीड आपका इतना है, ठीक है, तो फाइनल स्पीड हमें कैलकुलेट करना है, इसीलिए मैं यहाँ पर हाफ एम वी स्क्वायर लिखूँ तो थोड़ा गलत हो जाएगा। Half m v square minus में half m u square I should write. Why? क्योंकि W is equal to what? Change in kinetic energy. Reality में तो ये है ना, इनिशियली अगर हम जीरो लेते तो हम हाफ एम वी स्क्वायर लिख सकते थे, लेकिन क्योंकि यहाँ पर इनिशियली वेलोसिटी दी गई थी इसीलिए काइनेटिक एनर्जी थियरम लगाया हमने, half m v square minus में half m u square. Now you have to find this v, u is given which is five into ten to five, and then voltage is also given, you can calculate, you can get your answer. तो जब आप इसमें सारा वैल्यू रख देंगे तो देखिए ये आपका निकल करके आएगा two point seven into ten to five metre per second. आइए आगे बढ़ते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए यहाँ पर क्या लिखा है। Figure shows a diode connected to an external resistance and EMF assuming that the barrier potential developed in a diode is 0.5 voltage. Obtain the value of current in the circuit in the milliampere. माफी चाहेंगे डायग्राम मिस हो गया, मैं डायग्राम बना के आपको कंटिन्यू करता हूँ, देखो ध्यान से। ऑलराइट, सो डायग्राम हमारे सामने आ चुका है। तो यहाँ पर वी कैन सी दैट कि, uh, पोटेंशियल बैरियर जो है वो दे रखा है कितना, 0.5 वोल्टेज, मतलब यहाँ पर 0.5 वोल्टेज है, ये 4.5 वोल्टेज है, यहाँ पर 100 ओम का रेजिस्टेंस है, तो we have to find the current. Now बच्चा if you understand the logic of P N junction diode, तो ये करंट को ऐसे चला रहा है एक्सटर्नली, लेकिन जो पी और एन के अंदर होता है वहाँ पर एन के साइड प्लस होता है और ये आपका माइनस होता है, तो ये करंट ऐसे चलाता है। अब ये तो करंट इलेक्ट्रिसिटी में हमने सीखा है कि करंट का डायरेक्शन अगर अपोजिट है तो ओवरऑल वोल्टेज घट जाता है, या अगर आप ऐसे साधारण भाषा में समझें तो पी एन जंक्शन डायोड यहाँ पर फॉरवर्ड बायस में है, जिससे ओवरऑल वोल्टेज घट ही जाता है। तो हमारा जो ओवरऑल वोल्टेज हो गया वो कितना हो गया, तो 4.5 माइनस में 0.5, यानी अगर हमें करंट चाहिए तो I is equal to सीधा सीधा वी बाई आर लगा दीजिए, you will get your answer. Done. तो करेक्ट आंसर है आप लोगों का 40 मिली एम्पियर। आइए एक और क्वेश्चन करते हैं। हाँ, यहाँ डायग्राम बना हुआ है। तो if the current in a given circuit is 0.1 ampere, then calculate the resistance of PN junction diode. हमें इस PN junction diode का रेजिस्टेंस हमें फाइंड करना है और सर्किट में से चलने वाली करंट जो है वो दे रखी है। तो जैसा कि हमें पता है कि I is equal to V by R में वोल्टेज अगर फॉरवर्ड बायस में है तो घट जाएगा। तो यस दिख रहा है ये P है ये N है, P को आपने प्लस दे रखा है माइनस, तो ओवरऑल वोल्टेज घट गया। बट यहाँ पर वोल्टेज PN junction diode का गिवन है नहीं, यहाँ पर आपको PN junction diode का वोल्टेज दिया नहीं, तो हम इसके वोल्टेज को एज्यूम कर लेंगे कितना, जीरो। तो यहाँ पर तो आपके पास में 5 है, divided by the resistance, they are in series. 30 plus 10 कितना हो गया 40, और इसका रेजिस्टेंस हम मान लेते हैं आर, सो 40 प्लस में R. So the current is already given 0.1 is equal to 5 divided by 40 plus R. बच्चों कैलकुलेट करो and you will get your answer. इसको आप सॉल्व करेंगे तो आपका करंट आंसर आएगा निकल करके 10 ओम। ठीक है, डन। चलिए आगे बढ़ते हैं। एक और बहुत ही प्यारा सा क्वेश्चन हमें दिखाई दे रहा है।
So what is the value of current I in the given circuit? All right, ध्यान से देखो तो आपको पता चलेगा कि ये है टर्मिनल प्लस। कलर मैं थोड़ा चेंज करता हूँ, रेड कलर ले लेते हैं या दूसरा कलर लेते हैं ब्लू। तो ये टर्मिनल प्लस है, मतलब कि ये टर्मिनल प्लस होगा। अब आप देखोगे तो ये आपका P है, ये आपका N है, यानी कि नेगेटिव एन टाइप सेमीकंडक्टर को प्लस मिल रहा है। एन पी पी एन होता है तो ये फॉल्स कनेक्शन होता है, और अगर फॉल्स कनेक्शन होगा तो पी एन जंक्शन डायोड से किसी भी तरह की करंट नहीं बहने वाली है। तो ये वाला तो अब सर्किट के अंदर होने का कोई लॉजिक नहीं बनता है। तो सीधा सीधा I is equal to V divided by R, voltage is 20 and the resistance is what 10 plus 10 20, so the answer is what 1 ampere, correct? Yes, the final answer is 1 ampere. एक और क्वेश्चन बच्चों कर लेते हैं, आइए देखिए। तो यहाँ पर हमारे पास 0.7 voltage, 0.3 voltage, that is potential barrier is given and we have to calculate the current in the circuit. तो सबसे पहले आप ये देखो कि यहाँ पे फॉरवर्ड बायस में कौन है, रिवर्स बायस में कौन है। तो क्योंकि ये एक्सटर्नल प्लस है तो ये आपका प्लस हुआ, ये आपका प्लस, ये आपका P, ये आपका N, यहाँ पे ये N, ये आपका P, correct. तो आप क्लियरली देख पा रहे हैं कि P को प्लस मिल रहा है, मतलब ये फॉरवर्ड बायस में हो और ये रिवर्स बायस में है, मतलब इसमें से करंट बिल्कुल नहीं जाएगी, ये सर्किट में ना के बराबर, ठीक है। तो एक्सटर्नल वोल्टेज में ये इसके साथ कनेक्टेड है फॉरवर्ड बायस में, मतलब कि जो ओवरऑल हमें वोल्टेज मिलेगा वो तो घट जाएगा। ये 2.7 और 0.7 यानी कि 2 वोल्टेज और रेजिस्टेंस कितना हो गया, तो ये 1 किलो ओम दे रखा है, यानी कि 10 power 3, that means 2 into ten raise to minus three, that means 2 milli ampere is your final answer, right बच्चा लोग? Yes, 2 milli ampere is the correct answer, ठीक है। चलिए, तो ये हमने कर लिए हैं अच्छे अच्छे क्वेश्चन, लगभग 8 क्वेश्चन हमने कर लिए इतने अच्छे अच्छे प्यारे प्यारे टॉपिक पढ़ने के बाद। अब हम आगे जब कंटिन्यू करेंगे, आगे सेक्शन कंटिन्यू करते हैं, तो आगे हम देखेंगे ट्रांजिस्टर, राइट। ट्रांजिस्टर से भी पहले बहुत सारी चीज़ें हैं, जेनर डायोड है तो वो भी करेंगे, और फिर लॉजिक गेट तक एलईडी है, सोलर सेल है, फोटो डायोड है, बहुत सारी चीज़ें हैं। तो लेट्स कंटिन्यू द क्लास। चलिए बच्चों, तो अब आगे कंटिन्यू करते हैं। ये क्वेश्चन तो हमने देख लिया है अच्छे से, राइट। तो अब हम आगे पढ़ेंगे PN junction diode, forward bias, reverse bias पढ़ने के बाद जिस सेगमेंट के अंदर हम एंट्री मारने जा रहे हैं, विश्वास मानिए मेरा, इस तरीके से आपको कंटिन्यू कराएंगे कि again I am saying this, and मैं ये हमेशा कहते रहूँगा, you will be in love with physics if you are following video lectures from the SSP channel. So अभी ना application of PN junction diode हमें करना है, तो uh, इसमें बहुत सारी चीज़ें आ जाती हैं। ये आपके BOARD पॉइंट ऑफ व्यू से भी बहुत इंपॉर्टेंट है, NEET में भी क्वेश्चन आते हैं, मे भी नहीं आते ही आते हैं, एंड आप अगर jee mains के स्टूडेंट हो तो भी इन वीडियोस को अच्छे से कर सकते हो। तो we will understand half wave rectifier, full wave rectifier, filter circuit, Zener diode, LED, solar cell and photo diode. ये हम अभी इस application of PN junction diode के अंदर कन्वर्ट कवर करेंगे पूरा।
तो चलिए शुरुआत करते हैं हाफ वेव रेक्टिफायर से, देर किस बात की। अब सवाल सबसे पहले मन में ये आना चाहिए कि हाफ वेव रेक्टिफायर में हाफ और वेव को छोड़ दो तो सर ये रेक्टिफायर क्या है? क्योंकि हाफ वेव तो हमें समझ में आ रहा है कि वेव का आधा portion that is going to be the half wave, <laughs> लेकिन रेक्टिफायर सर क्या है? तो बच्चा देखो, जैसे कि मान लीजिए कि हमारे घर में एक डिवाइस है, अभी वैसे तो ये एसी का रिमोट है, लेकिन अगर मान लीजिए कि मैं आपसे कहूँ कि ये एक डिवाइस है और ये डिवाइस ऐसा डिवाइस है जो सिर्फ डीसी पे काम कर सकता है, लेकिन आपके घरों में आने वाला सप्लाई तो बच्चों एसी होता है, अल्टरनेटिंग, जो लगातार वैरी करते रहता है इस तरीके से प्लस माइनस के फॉर्म में। बट कुछ चीज़ें ऐसी होती हैं जो एसी पे ऑपरेट ही नहीं कर सकती, वो हमेशा डीसी पर ही चलती है। जैसे रेडियो हो गया, अब रेडियो तो बहुत पुरानी डिवाइस है, अब जब हम लोग पढ़ाई करते थे तब टीचर्स रेडियो का एग्जाम्पल देते थे, उस समय सेलफोन था नहीं इतना ज़्यादा, आज के पंद्रह साल पहले था, बट वो नोकिया का पुराना वाला फ़ोन हुआ करता था, जो कि मैंने आपको चैप्टर के स्टार्टिंग में एग्जाम्पल दिया। So I can give you the example of yes, battery का चार्जर। यहाँ पर बहुत सारे चार्जर मुझे दिखाई दे रहे हैं, बट मैं निकालूंगा तो लाइट चला जाएगा। तो जो बैटरी के चार्जर होते हैं यार, अगर आप सोचो कि आप उनको एसी दोगे प्लस माइनस प्लस माइनस, तो प्लस और माइनस तो न्यूट्रलाइज हो जा रहा है, खत्म हो जा रहा है, तो बैटरी तो कभी चार्ज ही नहीं होगी। तो आपको क्या चाहिए कि आपके पास एक ऐसा डिवाइस हो जो इस प्लस माइनस को इसमें कन्वर्ट कर दे, प्लस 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 में, माइनस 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 में। तो ये जो एसी से डीसी कन्वर्ट करने की प्रक्रिया है, प्रोसेस है बच्चा लोग, उसे हम रेक्टिफिकेशन कहते हैं। And this rectification will be done by a circuit known as half wave rectifier and full wave rectifier. So basically rectifier is a kind of circuit and the rectification is the process or the rectification is the task done by the uh, rectifier circuit, correct? तो हमारे घरों का सप्लाई एसी है, सब कुछ डिवाइस है जो काम नहीं कर सकते, एसी से डीसी में कन्वर्ट करने की प्रोसेस को रेक्टिफिकेशन प्रोसेस कहते हैं। Now let us understand कि ये हाफ वेव रेक्टिफायर काम कैसे करता है। तो यहाँ पे आप देखिए डायग्राम। तो जैसा कि आप ये देख पा रहे हो, ये एसी सोर्स का सिंबल है, मतलब कि हमारे घरों में आने वाला सप्लाई, मतलब कि इनपुट। अब क्योंकि बच्चा लोग आपको ये भी पता होगा कि घरों में आने वाला सप्लाई जो बाहर से आता है वो 230, मतलब घरों के अंदर सप्लाई से भी पहले जो ट्रांसफार्मर से आता है वो तो ससुरा और ख़तरनाक होता है। आपके, आप जिस सोसाइटी में रहते हो तो वहाँ पर ट्रांसफार्मर लगा होता है जो स्टेप डाउन ट्रांसफार्मर होता है, जो वोल्टेज को और कम कर देता है। ये हमने अल्टरनेटिंग चैप्टर के अंदर पढ़ लिया अच्छे से, उस अगर आपने वीडियो नहीं देखा तो देख लेना, playlist प्रचंड Batch के अंदर ही अवेलेबल है। तो ये जो सिंबल आप देख रहे हो ये ट्रांसफार्मर का है, मतलब रेडियो हो गया, मोबाइल हो गए, इन सब के अंदर छोटा सा ट्रांसफार्मर लगा रहता है और वो ट्रांसफार्मर स्टेप डाउन ट्रांसफार्मर होता है। नाम क्या है इसका? स्टेप डाउन, मतलब कि ये आपके यहाँ वाले 230 वोल्टेज को ज़रूरत के हिसाब से और कम कर देगा, क्योंकि जाहिर सी बात है आपका चार्जिंग वाला जो होता है स्लॉट वो 230 थोड़ी झेल सकता है, डायरेक्टली लगाएंगे तो फट जाएगा, ब्लास्ट हो जाएगा। तो कोई चाहिए एक मीडियम जो हमारे 230 को काट करके थोड़ा और कम कर दे, और वो मीडियम हमारे बेसिकली क्या है, ट्रांसफार्मर। तो भैया ट्रांसफार्मर का आउटपुट हमें मिल चुका है 230 वोल्टेज का, मान लीजिए कि उसने 20 वोल्टेज कर दिया है, बट 230 वोल्टेज इस तरीके से था, बट 20 वोल्टेज अभी इस तरीके से है, वोल्टेज भले छोटा हुआ बट अभी भी तो ये एसी में है, तो अब हमें डीसी में कन्वर्ट करना है। तो बेसिकली हाफ वेव रेक्टिफायर हो या फुल वेव रेक्टिफायर हो, हमेशा एक पीएन जंक्शन डायोड का यूज़ किया जाता है। यहाँ पे एक लोड रेजिस्टेंस है जिसके अक्रॉस में मुझे आउटपुट मिलेगा, और ये हमारा यहाँ पर क्योंकि ये एसी सोर्स है तो input wave positive negative positive negative इस तरीके से चल रही है। हम एक कंप्लीट ऑसिलेशन कब कहते हैं? जीरो से लेकर के टू पाई तक, करेक्ट। तो ये ज़ीरो है, ये नाइन्टी है, ये वन एटी है, ये टू सेवेंटी है बच्चा लोग, और ये आपका थ्री सिक्सटी है। तो ये हमारा इनपुट वेव फॉर्म है और यहाँ पर हम देखेंगे आउटपुट वेव फॉर्म क्या आता है। इसको समझने के लिए बहुत ही सिंपल प्रोसेस को मैं बोलूँगा, अगर आप उसको याद रख गए तो लाइफ टाइम तक याद होगा। ये मान लीजिए कि प्राइमरी कॉइल होता है, मानना क्या है, ये तो प्राइमरी कॉइल हमारा होता है और ये हमारे लिए सेकेंडरी कॉइल है, ठीक है। एस वन और एस टू के एंड पे इनपुट कहाँ से आ रहा है? इनपुट आ रहा है सर इस एसी के जगह से आ रहा है। तो शुरुआत में अगर मैं फर्स्ट ज़ीरो टू पाई के टाइम की बात करूँ, यहाँ की बात करूँ, इस इनपुट की बात करूँ, तो इस इनपुट के दरमियान बच्चा एस वन मेरा पॉजिटिव हुआ तो उसके रिस्पेक्ट में एस टू नेगेटिव हो गया। चलिए मैं लिख देता हूँ, एस वन आपके लिए पॉजिटिव है तो जो एस टू है वो आपके लिए क्या है, नेगेटिव है। अच्छा सर इससे हुआ क्या? बहुत ही सिंपल। अब ये डायोड का ये वाला हिस्सा पी है, ये वाला हिस्सा एन है, यानी पी को देखो ध्यान से तो प्लस मिल रहा है, पी को प्लस मिल रहा है, है ना। अगर पी को प्लस मिल गया, पी को आपके प्लस मिल गया, तो इसका मतलब है ये तो पीपी कनेक्शन है, यानी कि पी को प्लस मिला, एन को माइनस मिल गया, तो ये तो अपना कौन सा बायस हो गया, फॉरवर्ड बायस हो गया। एंड ये हम सब जानते हैं अच्छी तरीके से बच्चा कि फॉरवर्ड बायस में करंट फ्लो होता है डायोड से, यानी करंट लोड रेजिस्टेंस से भी पास होगा। अगर लोड रेजिस्टेंस से करंट पास होगा तो according to V is equal to I into R हमें आउटपुट वोल्टेज मिल जाएगा। कहने का मतलब कि ये वाले डिपार्टमेंट के समय जब ये इनपुट था तब हमें आउटपुट मिल जाएगा। तो चलिए इसको ड्रॉ कर लेते हैं। तो यहाँ पे मैं कलर को चेंज करके आपके सामने इसे ड्रॉ कर देता हूँ। तो ये देखिए ये हमारा आउटपुट वोल्टेज आ गया। अब बात करें बच्चा लोग इस नेगेटिव हाफ साइकिल की। पहले तो ये आपका ज़ीरो टू पाई था इनपुट। अब अगर मैं पाई से लेकर के टू पाई की बात करूं तो इस स्थिति में क्योंकि साइकिल नीचे जा रहा है, आप देख पा रहे हैं ना, ये नीचे जा रहा है, तो अगर ये नीचे जा रहा है तो अब आपका एस वन ऑब्वियस है, पहले प्लस था तो अब क्या हो जाएगा, माइनस, क्योंकि नीचे जा रहा है आपका वेवफॉर्म। इस स्थिति में बच्चों पी को क्या मिल रहा है, माइनस। ये तो उल्टा हो गया, पी को एन मिल रहा है, फॉल्स कनेक्शन, मतलब अपना क्या हो जाएगा, बायस, रिवर्स बायस। एंड हम सब जानते हैं रिवर्स बायस में करंट को पास करता नहीं है डायोड, करंट लोड रेजिस्टेंस से भी पास नहीं होगा, तो मुझे आउटपुट वोल्टेज नहीं मिलेगा।
तो अगर आउटपुट वोल्टेज नहीं मिलेगा तो हम क्या देख रहे हैं कि जीरो से टू पाई के बीच में आउटपुट वोल्टेज यहाँ पर कुछ नहीं है, स्लॉट खाली है। ये मैंने हाईलाइट आपके सामने कर दिया। अब इसके बाद फिर से वही चीज़ रिपीट हुई, पॉजिटिव हाफ साइकिल आया तो डायोड फॉरवर्ड बायस में होगा, मुझे आउटपुट वोल्टेज मिल जाएगा। तो हम यहाँ पर आउटपुट वोल्टेज ड्रॉ कर देते हैं, तो ये हमें आउटपुट वोल्टेज मिल गया। क्या यही प्रोसेस रिपीट होगी for this negative half cycle? Answer है यस सर, ये प्रक्रिया लगातार चलती रहेगी। और आप देख सकते हैं कि हर बार पॉजिटिव हाफ साइकिल के लिए ही हमें आउटपुट वोल्टेज मिल रहा है, तो क्या नेगेटिव वाले के लिए नहीं मिला? आंसर है यस। इसी का मतलब, इसी को कहते हैं हाफ वेव रेक्टिफायर, यानी इनपुट के सिर्फ हाफ पोर्शन के लिए ही we will get the output voltage, and this phenomena is basically the half wave rectification. But होता क्या है बच्चा लोग कि हाफ वेव रेक्टिफायर के अंदर नेगेटिव तो खराब हो रहा है, नेगेटिव में हमें आउटपुट चाहिए ही नहीं, और साइंस हमेशा चाहता है कि हम ज़्यादा से ज़्यादा बेनिफिट उठा लें। तो इसका दूसरा निचोड़ आता है कि अगर आप चाहते हैं कि नेगेटिव में भी आपको आउटपुट वोल्टेज मिले तब आपको फुल वेव रेक्टिफायर पढ़ना पड़ेगा। और फुल वेव रेक्टिफायर की खास बात बस इतनी सी है कि जहां पर हम हाफ वेव रेक्टिफायर में सिर्फ एक डायोड लगा रहे थे, यहाँ पर बच्चा लोग दो डायोड लगा रहता है। और जो लोड रेजिस्टेंस है वो इस तरीके से सेकेंडरी वाला जो कॉइल है उसके अंदर बीच में आकर के कहीं टैपिंग होता है, इसलिए इसको ना सेंटर टैप रेक्टिफायर भी कहा जाता है। कई किताबों में आप सेंट्रल टैप ट्रांसफार्मर का यूज़ किया गया ऐसा वर्ड देखेंगे तो बेसिकली बीच में आकर के वायर को टैपिंग कर दिया है। अब बीच में क्यों कर दिया गया है? क्योंकि अगर इसको मैं ऐसे हवा में रेजिस्टेंस ऐसे लटका देता तो करंटवा तो इसमें से पास ही नहीं होती ना। Are you getting my point? That's why इसको बीच में ला करके मिला देते हैं, तो ये आपका बन गया सेंटर टैप रेक्टिफायर या सेंटर टैप ट्रांसफार्मर। सारी कहानी वही की वही है। ये हमारा इनपुट वेवफॉर्म है, ये आपका सेकेंडरी का पॉइंट आउट है, ये आपका प्राइमरी कॉइल का पी वन पी टू है। चलिए नामांकन कर देते हैं। तो ये पी वन, ये पी टू बच्चा लोग, ये एस वन और ये एस टू। शुरुआत करते हैं कि सबसे पहले जब हमारा नेगेटिव, पॉजिटिव हाफ साइकिल था जो कि ज़ीरो से लेकर के पाई के बीच में था, तो आप ही बता दो वीडियो को रोक करके कि बिटवीन ज़ीरो टू पाई हमारा पॉजिटिव हाफ साइकिल है, तो एस वन प्लस उसके रिस्पेक्ट में एस टू ऑटोमेटिकली माइनस हो जाएगा। कई बार ऑफलाइन में बच्चे ये सवाल पूछते हैं कि सर एस टू माइनस क्यों कर रहे हो? अरे तो एक प्लस है तो दूसरा प्लस हो सकता है क्या? एक सिरा प्लस लिया तो उसके रिस्पेक्ट में दूसरा बच्चा ऑफकोर्स वो माइनस ही होना है। तो इस स्थिति में आप देख रहे हैं कि जो आपका डी वन है, इसका जो पी है, इसको बच्चा लोग क्या मिल गया? पी को प्लस मिल गया। तो बच्चों आपका डायोड जो है वो किस में हो जाएगा? फॉरवर्ड बायस में, राइट। और अगर मैं डायोड फॉरवर्ड बायस में कह रहा हूँ तो उसके रिस्पेक्ट में जो मेरा डायोड डी टू है, आपको नहीं लगता वो रिवर्स बायस में? बिल्कुल रिवर्स बायस में। क्यों? क्योंकि इसके पी को आप साफ साफ देख रहे हो कि यहाँ माइनस था और ये पी को मिल रहा है, यहाँ प्लस था, ये पी को मिल रहा था। तो this pointer was at forward bias mode, but ये आपके किस में है? रिवर्स बायस मोड में है। तो इस परिस्थिति में हम कह सकते हैं कि ये करंट को ब्लॉक कर देगा बट ये वाला डायोड करंट को अलाउ करेगा। करंट यहाँ से आई आई आई, क्योंकि यहाँ से कोई करंट जा नहीं रहा था तो ये करंट यहाँ चली गई। अब अगर करंट इस लोड रेजिस्टेंस में से पास हुआ, इसका मतलब है कि इसके आउटपुट में अपने को वोल्टेज मिल जाएगा। इसका मतलब ये हुआ बच्चा लोग कि ज़ीरो से पाई के बीच में हमें यहाँ पर वोल्टेज मिल जाएगा। ये देखिए कुछ इस तरीके से हमें आउटपुट वोल्टेज मिल गया, ठीक है। सेम सिचुएशन कि अगर हम आ, पाई से लेकर के टू पाई की बात करें तो अब इस स्थिति में पोलैरिटी को चेंज कर दीजिए, ऊपर माइनस नीचे प्लस। इस परिस्थिति में आपका जो D1 है यू कैन सी दैट वो रिवर्स बायस में हो जाएगा और D2 forward bias में हो जाएगा। परिस्थितियां वही सब कुछ सेम है, सिर्फ फर्क इतना है कि करंट नीचे से बहेगा क्योंकि ये करंट को अलाउ करेगा, ये करंट को जाने नहीं देगा। तो करंट ऐसे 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 जाते हुए यहाँ से पास होगी तो इसके अक्रॉस में हमें आउटपुट वोल्टेज मिल जाएगा। क्यों? क्योंकि हम सब जानते हैं V is equal to I into R, right. तो हमने क्या देखा कि इस बार गजब हो गया, इस बार नेगेटिव वाले के टाइम पे भी हमें आउटपुट वोल्टेज मिला। अब आउटपुट वोल्टेज मिल रहा है कि नहीं मिल रहा है आपको पता करने के लिए आप क्या कर सकते हो, इस लोड रेजिस्टेंस के आउटपुट में एक बल्ब लगा दो यार, बल्ब चमक गई, इसका मतलब आउटपुट वोल्टेज है, बल्ब नहीं चमकी आउटपुट वोल्टेज नहीं है। इसका मतलब ये हुआ बच्चा कि हमें इनपुट वेवफॉर्म के पॉजिटिव और नेगेटिव पे भी हमें आउटपुट मिल रहा है। ये वेवफॉर्म का पिक गया इसलिए वीएम, ये गया तो माइनस में नीचे वीएम और यहाँ पर वीएम हम लिखेंगे आउटपुट वेवफॉर्म का। सो बेसिकली हमें आउटपुट वेवफॉर्म से पता चल गया है कि इनपुट के दोनों ही साइकिल के दरमियान हमें मिल रहा है, इसीलिए हम इसे क्या कहेंगे, फुल वेव रेक्टिफायर। अब रेक्टिफायर से रिलेटेड कुछ चीज़ें हैं जिसे आपको बहुत अच्छे से नोट डाउन करना है। आइए समझते हैं गोल्डन की पॉइंट। कई बार बहुत कम देखा गया है ऐसे, जैसे कि मैं कहता हूँ कि NEET में 170 मार्क्स physics में आसानी से आ जाते हैं, 180 मार्क्स में से 180 मार्क्स भी अब तो भारत में लोग लेकर के आने लग गए हैं। तो जो 180 में से 180 मार्क्स लेकर के आता है वो कोई अलग से नहीं बच्चा है, वो भी आप ही में से स्टूडेंट है, बट वो क्या करता है, ऐसे ऐसे कुछ पॉइंट्स होते हैं गोल्डन की पॉइंट्स जिसको अच्छे से नोट डाउन कर रहा होता है। अब आपकी किताबों में नहीं है एनसीईआरटी में, बट कभी क्वेश्चन आ गया तो, क्योंकि है इसी से रिलेटेड कि बताइए रेक्टिफायर की इफिशियंसी कैसे निकालेंगे। सिंपल, डायरेक्ट करंट दिया होगा, आईआरएमएस करंट दिया होगा, लोड रेजिस्टेंस दिया होगा, फॉरवर्ड बायस रेजिस्टेंस दिया होगा, then you have to calculate efficiency. तो बच्चा छोड़ देगा क्योंकि वो सोचेगा यार मैं बायो में अच्छे मार्क्स लेके आ रहा हूँ तो physics में इतना नहीं पढ़ता हूँ। और बायो वाले स्टूडेंट का सबसे पंगा यही होता है कि physics को हम थोड़ा सा कम ध्यान दें। बट मैं सच बता रहा हूँ, ईमानदारी से बता रहा हूँ बच्चा कि physics को आप अच्छे से कर ले गए तो आप आराम से 180 में से 180 मार्क्स लेकर के आ सकते हो। उन्हीं में से ये कुछ पॉइंट्स है, क्योंकि 70% तो आपके एनसीईआरटी से सवाल आता है, कॉन्सेप्ट वही होता है। 30% में वो थोड़ा बहुत ऊपर नीचे करते हैं और उसी 30% को सही करने के लिए आपके बड़े भाई एसएसपी बाबा यहाँ बैठे हैं। तो इफिशियंसी हमेशा कभी भी किसी भी मशीन की इफिशियंसी निकालनी है तो हमेशा याद रखिए it is basically the calculation of the क्षमता, कार्य क्षमता, दैट दिस मशीन कितना कैन वर्क, और वो हमेशा पता चलता है आउटपुट अपॉन इनपुट से।
कि आउटपुट पावर कितना है इस मशीन का और हमने इनपुट पावर कितना दिया था। पावर कैसे निकालते हैं? आई स्क्वायर आर से। तो देखिए आउटपुट में तो हमें डीसी मिल रहा है, प्लस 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 प्लस, ये वाले सब क्या है, प्लस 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 ही है। और इनपुट में हमें क्या मिल रहा है? आरएमएस। बट इनपुट में यहाँ डायोड भी था जहाँ से करंट पास हो रही थी, तो डायोड जब फॉरवर्ड बायस में होता है तो उसका कुछ ना कुछ रेजिस्टेंस होता है। रेजिस्टेंस कभी भी जीरो नहीं हो सकता। क्या रेजिस्टेंस जीरो हो सकता है? नहीं। सोचिए क्यों नहीं हो सकता? क्योंकि resistance is directly proportional to length. आप सर्किट तो लोगे ही, सर्किट लोगे तो वायर तो आएगा ही, और अगर वायर है तो लेंथ है, लेंथ है तो रेजिस्टेंस तो है। तो बच्चा ये सिंपल हो गया, लोड रेजिस्टेंस के अक्रॉस आई स्क्वायर आर और इनपुट में आपका R M S and then forward bias resistance plus load resistance because both are in series and then hundred percent के साथ मल्टीप्लाई कर दी कर दीजिए। This way you can calculate efficiency. एक और चीज़ होती है जो कि बीएससी और इंजीनियरिंग में आप सीखेंगे, लेकिन यहाँ पर पॉइंट याद रखिए, in the form of golden key point directly आपको चार मार्क्स मिल जाएंगे कि हाफ वेव की इफिशियंसी कितनी होती है, चालीस परसेंट लगभग होती है, और फुल वेव की होती है बच्चा अस्सी प्रतिशत। ठीक है, तो चालीस परसेंट और अस्सी प्रतिशत, शायद इसीलिए तो हमें फुल वेव पढ़ना पड़ा क्योंकि नेगेटिव में तो मिल ही नहीं रहा था, तो हमें फुल वेव रेक्टिफायर पढ़ना पड़ा। आइए और दो चीज़ें आपको समझनी है बहुत अच्छे से। यस बच्चा, इसके साथ ही साथ R M S and average value for the half wave rectifier and full wave rectifier भी आपको बहुत अच्छे से याद रख लेना चाहिए। इनका डेरिवेशन है, बट अभी हम डेरिवेशन पर फोकस नहीं करेंगे बिकॉज वो इतना इंपॉर्टेंट भी नहीं है। वैसे भी अल्टरनेटिंग करंट के अंदर आपको एवरेज और आरएमएस निकालना सिखाया गया था, एक लंबा सा इंटीग्रेशन है, उस पर अभी हम समय ना गवाते हुए डायरेक्ट पॉइंट पर आते हैं और इसे अच्छे से याद कर लेते हैं, which is very very important. तो बच्चों अगर हाफ वेव रेक्टिफायर है तो उसमें से चलने वाला आरएमएस करंट का formula I naught by two और एवरेज या डीसी का जो वैल्यू है वो आई नोट बाई पाई है। वहीं अगर हम फुल वेव की बात करें तो I R M S I naught by root two and I D C is equal to two I naught by pi. आप एक बार एवरेज वैल्यू या मीन वैल्यू का फॉर्मूला याद करो और ये ट्राई करना। इंटीग्रेशन सिंपल है, integration I D T upon integration D T, ये आपको आई एवरेज या I D C की वैल्यू देगा जो इतना ही आएगा। इंटीग्रेट करिएगा जीरो से लेकर के टू पाई पे और फिर इसी का स्क्वायर करके रूट में आप कर देंगे तो आर एम एस निकल जाएगा। यू कैन ट्राई बच्चों, एंड कमेंट करके ज़रूर बताना कि आपको आंसर आया कि नहीं आया। नहीं आएगा तो आई हेल्प, डोंट वरी। चलो तो अब हम आगे बढ़ते हैं। हमने क्या देख लिया, half wave rectifier, full wave rectifier और उसके कुछ इंपॉर्टेंट पॉइंट कि इफिशियंसी कैसे निकालते हैं और इफिशियंसी कितनी होती है almost, R M S value and of course the average value. The next one is the filter circuit. Wow, बहुत ही प्यारा सा टॉपिक, बहुत अच्छे से समझ में आएगा, ध्यान से सुनना। वैसे फिल्टर सर्किट दो तरीके का होता है बाय द वे, एक इंडक्टिव सर्किट होता है और एक कैपेसिटिव सर्किट होता है। यहाँ पर जो आप डायग्राम देख रहे हैं वो कैपेसिटिव सर्किट है। इंडक्टिव सर्किट कैपेसिटिव अगर समझ लेते हो तो इंडक्टिव अपने आप आ जाएगा। पर सवाल ये उठता है कि फिल्टर सर्किट आखिर है क्या एंड फिल्टर सर्किट का भाई साहब यूज़ क्यों करते हैं और ये है क्या चीज़। नाम से पता चल रहा है फिल्टर, छानन, छननी, चाय बनाते हो चाय पत्ती को छानते हो, कुछ वैसा ही यहाँ पे भी है।
होता यह है कि रेक्टिफायर का जो आउटपुट है वो अभी भी बड़ा ही फ्लैक्चुएटिंग है। देखिए फुल वेव रेक्टिफायर ढिचकियाँ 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 ढिचकियाँ, मतलब कि 12 वोल्टेज, फिर ये चेंज हुआ, फिर ये ऊपर गया, फिर चेंज हुआ, फिर चेंज हुआ। एग्जाम्पल के तौर पर अगर मैंने एक 12 वोल्टेज के बारे में सोचा तो वो वेरी कर रहा है। वास्तव में रेडियो के डिवाइस को हम बहुत अच्छे से समझ सकते हैं। रेडियो में हमें जो एक आउटपुट मिलता है वो एक फिक्स ट्यूनिंग पर बजता है। जैसे कि मैं बोलता हूँ कि 94.3 माई एफ एम, तो 94.3 माई एफ एम पे रेडियो मिर्ची या जो भी माई एफ एम बोल के रेडियो मिर्ची कहाँ बोल रहा हूँ, हम्म, चलिए, अरे love Guru song, love Guru song नहीं होता बाय the way, love गुरु एक आते हैं, आप सुन रहे हैं रेडियो मिर्ची 98.3 माई एफ एम। तो वास्तव में लव गुरु को सुनने के लिए अक्सर जब आप एक ट्यूनिंग सेट करते हो तो आपने देखा होगा कि वो बड़ी शार्प आवाज़ आती है। ये चैप्टर सेवन में भी है, चैप्टर सेवन नहीं, अल्टरनेटिंग करंट चैप्टर के अंदर है। इसको हम लोग क्या कहते थे, रेजोनेंट फ्रीक्वेंसी। बहुत डीप में चला गया, मैं सिंपल भाषा में समझाता हूँ कि एक होता है आवाज़ एकदम क्लैरिटी के साथ आना और एक होता है आवाज़ में थोड़ा सा नॉइस रहना। तो होता यह है कि रेक्टिफायर से मिलने वाली जो आउटपुट होती है उसमें थोड़ी सी नॉइस है। अब हम उस नॉइस को पूरी तरह से ख़त्म करना चाहते हैं। कहने का मतलब बच्चों ये कि अभी भी इनके आउटपुट में एसी और डीसी है। आउटपुट ऑफ रेक्टिफायर में अभी भी एसी और डीसी है। यहाँ पर लगा दिया जाता है बीच में कैपेसिटर और साथ ही कैपेसिटर के साथ यहाँ पर कर दिया जाता है इस तरीके से ग्राउंडिंग। अब होता क्या है कि कैपेसिटर तक पहुँचते हैं खुशी खुशी में एसी और डीसी दोनों, which is the output of the rectifier circuit. But capacitor का नेचर कैसा है? कैपेसिटर एक एसी डिवाइस है, डीसी डिवाइस नहीं है, क्योंकि उसकी जो प्लेट होती है plus minus plus minus vary करती रहती है। तो वो बेचारी कहती है ए एसी तुम चली आओ हमारे पास, खुशी खुशी में बुला लेती है। अब एसी बेचारी चली जाती है कि दीदी बुला रही है, कैपेसिटर बुला लेती है। फिर उसको थोड़ी पता है कि दीदी नीचे गड्ढा खोद करके बैठी है, ग्राउंडिंग कर देगी। तो बहुत सिंपल भाषा में ये कि जो आपका कैपेसिटर लगाया जाता है फिल्टर सर्किट के अंदर, उसमें एक और चीज़ बड़ी खास बात रखी जाती है कि इसका जो कैपेसिटिव रिएक्टेंस है एक्सी, फॉर्मूला आपको पता है वन अपॉन ओमेगा सी। तो अब आप सोचो कि कैपेसिटर सी की वैल्यू क्या लें, मैक्सिमम या minimum. It's a very interesting point. अगर हम कैपेसिटर की वैल्यू को मैक्सिमाइज कर देंगे तो मेरा एक्सी मिनिमम हो जाएगा। एक्सी का मतलब क्या है? एक्सी का मतलब है resistance reactance offered by a capacitor. यहां से एसी जो सिग्नल चल रहा है उसके लिए ये कैपेसिटर इस पर्टिकुलर वैल्यू के लिए कम रिएक्टेंस ऑफर करता है, रेजिस्टेंस कम रखता है। तो करंट का काम होता है जहां रेजिस्टेंस कम होता है घुस जाओ। तो ये बेचारी खुशी खुशी में एसी हुई, मेरी दीदी बुला रही है, चल देती है और फिर यहाँ पर ग्राउंडेड हो जाती है, मतलब मर जाती है।
बट दिमाग का खेल ये है कि फिल्टर सर्किट बनाते वक्त कैपेसिटर की वैल्यू को मैक्सिमम ही रखा जाता है, तभी ये हुआ। सोचो अगर मिनिमम ले लेते तो क्या होता, अगर हम कैपेसिटर को कम से कम रखते, ये ज़्यादा से ज़्यादा होता, तब ये इसको बुलाती ही नहीं, बुलाती है मगर जाने का नहीं। क्यों? क्योंकि एक्सी ज़्यादा हो जाता, कम कैपेसिटर के लिए ये ज़्यादा होता तो रिएक्टेंस ज़्यादा ऑफर करता, रिएक्टेंस मतलब अपोजिशन, अपोजिशन ज़्यादा होता तो एसी आता ही नहीं, फिर एसी डीसी दोनों खेलते खेलते यहाँ चले जाते, आपका आउटपुट में फिर नॉइस मिल जाता। इसीलिए कैपेसिटर की वैल्यू को क्या रखते हैं, मैक्सिमम, जिससे एक्सी मिनिमम हो, जिससे एसी यहाँ जाके ग्राउंडेड हो जाए। तो अब आपका जो आउटपुट वोल्टेज है बच्चा, वो पहले कुछ इस तरीके से फ्लैक्चुएट था, बट अब वो एकदम आउटपुट वोल्टेज ऐसा प्योर मिलेगा। This is all about the filter circuit. अब यही चीज़ को आप ऐसा समझ लो कि अगर मैं कैपेसिटर की जगह पर एक इंडक्टर लगाता तो इंडक्टर के लिए जो रिएक्टेंस है वो ओमेगा इंटू एल है। आप क्या चाहोगे कि एक्सएल कम से कम हो, तो एल को मिनिमम करो तभी ये कम होगा, एक्सएल कम होगा तो एसी खुद चला आएगा, पोजीशन कम है, बस ये डिफरेंस है। कैपेसिटर ज़्यादा रखते हैं और इंडक्टर की वैल्यू को कम रखते हैं, जिससे ये प्रोसेस हो जाता है और हमें आउटपुट में बिल्कुल ऐसा एकदम प्योर सिग्नल मिलता है, बिल्कुल भी चेंजेस नहीं। बारह, ग्यारह, ग्यारह पॉइंट वन, ये फ्लैक्चुएट हो रहा है ना, मान लो ये बारह है, फिर ग्यारह, फिर ग्यारह पॉइंट टू, फिर ग्यारह पॉइंट एट, फिर ये ग्यारह, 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 ग्यारह। हमको चाहिए ग्यारह वोल्टेज, बारह वोल्टेज एकदम कांस्टेंट रहे। ये काम करता है कौन? Filter circuit. Got my point? Amazing बच्चा लोग। चलिए आगे बढ़ते हैं। जहाँ पर न्यूमेरिकल आएगा वहाँ हम न्यूमेरिकल भी करेंगे जैसे पहले किया था। चिंता मत करिए, लेक्चर को कंटिन्यू करिए, बहुत मज़ा आएगा। और अगर मैं बता रहा हूँ कि आपने ये लेक्चर अच्छे से दिल से फॉलो कर लिया तो आपको प्यार होने जाने वाला है। फिर आप मार्क्स का पीछा नहीं करोगे, मार्क्स ससुर आपका पीछा करेगा, because आपने कॉन्सेप्ट का पीछा कर लिया है। चलिए आगे बढ़ते हैं। Another very important topic that is Zener diode. पाँच साल के बाद मैं पढ़ा रहा हूँ जेनर डायोड। अगर आप मेरे सर्च करेंगे video Zener diode by SSP sir, 2017 वाले बाबा एसएसपी मिलेंगे, ठीक है। पाँच साल हो गया क्योंकि तब से हम लोग लगातार सीबीएसई वाले बच्चों को कवर कर रहे हैं। NEET मैंने एक और प्लेटफॉर्म पर पढ़ाया, जेई पढ़ाया, लेकिन आपके एसएसपी प्लेटफॉर्म पर NEET का पहली बार पूरा सिलेबस अपडेट कर रहा हूँ। सो बहुत बहुत शुक्रिया बच्चों कि आप लोग इतना प्यार और सपोर्ट दिखाते हो। आपके प्यार और सपोर्ट की वजह से ही मैं ये कर पाता हूँ। तो सबसे पहले जेनर डायोड में जेनर वर्ड आ गया। थोड़ी देर पहले अगर हम जाएं तो हमने जेनर वर्ड पहले भी देख लिया है, Zener breakdown and avalanche breakdown. मतलब एक बात तो तय है बॉस, जेनर डायोड एक, अरे जस्ट अ सेकेंड बच्चा, घर वालों का फ़ोन है। वैसे सच बताऊं बच्चा लोग तो रात के बज रहे साढ़े दस, इस वक्त मैं खड़े होकर के पढ़ाता था, बट आज इतना ज़्यादा एंकल में स्प्रेन है और वो ठीक ही नहीं हो रहा है पंद्रह दिन से, क्योंकि डॉक्टर बोला रेस्ट करो और मैं पढ़ाते जा रहा हूँ, पढ़ाते जा रहा हूँ खड़े होकर के। तो ये भी आप ही लोगों का सपोर्ट और प्यार है जो इतना काम करने का चस्का चढ़ा है। घर वाले परेशान, बट बाबा एसएसपी हैं शैतान। चलिए, हाँ, तो मैं कहाँ था, जेनर शब्द पर था। तो जेनर वास्तव में अम, पहले पढ़ लिया हमने Zener effect and avalanche effect. हमने क्या देखा था पहले? हमने ये देखा था, आइए थोड़ा पहले चल देते हैं ना, तो ज़्यादा बढ़िया से समझ में आ जाएगा। ये कितनी खास बात है मैकबुक की कि सारा का सारा यहीं पर मिल जाता है। ए भैया कहाँ गए तुम? Zener diode, Zener diode, avalanche effect, yes ये रहा बच्चा लोग। इससे पहले जाते हैं। तो हमने ये देखा था कि रिवर्स बायस मोड के अंदर करंट ना कांस्टेंट रहता है, जिसको हम सैचुरेशन करंट बोलते हैं। फिर सडनली बच्चों जब हम वोल्टेज बढ़ाते रहते हैं बढ़ाते रहते हैं तो पर्टिकुलर एक वोल्टेज पर करंटवा बढ़ जाता है। ये करंटवा सडनली जो बढ़ता है ना, ये दो इफेक्ट की वजह से बढ़ता है। जेनर, मैंने आपको सिखाया कि जेनर इम्पैक्ट में इम्प्योरिटी ज़्यादा रखो, या तो एवलांच, एवलांच में इम्प्योरिटी क्या रखते हैं, कम रखते हैं, बट दोनों ही सिचुएशन में ब्रेकडाउन हो जाता है। मैंने बताया था कि अगर जेनर ब्रेकडाउन हो रहा है तो चार वोल्टेज तक हुआ, और छः वोल्टेज से ज़्यादा में आपके ये करंट टूट के बढ़ गए तो एवलांच हुआ, और चार और छः के बीच में हो रहा है तो ब्रेकडाउन जेनर और एवलांच दोनों की वजह से होता है। मतलब एक चीज़ तो सर समझ में आ गई कि जेनर डायोड के अंदर हमें ये चीज़ समझ में आ रहा है, कहाँ गया भाई मैं, इधर आ गया। चलिए एक चीज़ समझ में आ रहा है कि जेनर डायोड है तो एक तरह का डायोड, बट इस डायोड में कनेक्शन है कुछ रिवर्स बायस का, इसीलिए बच्चा लोग ये एक स्पेशल पर्पस डिवाइस है और ये हमेशा काम करता है रिवर्स बायस मोड पे, हमेशा। कैसे, क्यों, सब धीरे धीरे समझ में आएगा, बस बने रहो। अब यह इसको समझने से पहले, इसकी सर्किट को भी समझने से पहले हम समझते हैं कि जेनर डायोड वास्तव में एक डिवाइस है, बट ये क्या काम करता है। तो चलिए मैं आपको समझाता हूँ। आपके घरों में आने वाला सप्लाई 230 वोल्टेज एसी है। कुछ कुछ डिवाइस को डीसी की जरूरत है तो आप रेक्टिफायर सर्किट लगा देते हो, बट कुछ डिवाइस ऐसे होते हैं जो 230 में इरेगुलरिटी है। इरेगुलरिटी का मतलब क्या, जैसे मान लीजिए ये टीवी है, ये टीवी है, हालांकि ये रिमोट है, बीबी नहीं टीवी, ठीक है। इसके इनपुट में हमने घर का वोल्टेज, मतलब इसको प्लग आउट कर दिया, टीवी में आपने टीवी का सॉकेट को, जो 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 पीछे का प्लग है उसमें आपने टीवी के घर के सॉकेट में लगाया, तो 230 वोल्टेज कभी 220 हो रहा है, 190 हो रहा है, 110 हो रहा है, इस तरीके से वेरिएशन हो रहा है, लगातार चेंजेस हो रहा है। 230 में एसी है तो चेंज तो होगा ही, ऐसा थोड़ी 230 लगातार आ रहा है। बट यार ये जो डिवाइस है, इस डिवाइस को ना ये चीज़ पसंद नहीं है। इसको चाहिए कि भैया मैं बीस, मैं मैं ना मेरे मैं 40 वोल्टेज पर काम करना चाहता हूँ, 40 वोल्टेज का फिक्स मेरे को एसी चाहिए।
तो ये जो चेंज हो रहा है 220 फिर 230, इंडिया में, हिंदुस्तान में, हमारे भारत में तो इतना ही होता है ना, शायद मैं गलत नहीं होता, हाँ इतना ही होता है, 220, 230, 110, 5, 4, इसे ये ब्लास्ट हो सकता है। तो इसको एक ऐसी डिवाइस चाहिए जो इस 220 को इसके हिसाब से, इसको अगर 20 चाहिए तो यहाँ आउटपुट में 20 ही दे, यहाँ भले 210 हो जाए, यहाँ भले 190 हो जाए, यहाँ भले 170 हो जाए, यहाँ भले 50 हो जाए, यहाँ भले इनपुट में कुछ भी हो, बट आउटपुट में एक कांस्टेंट मेरे को वोल्टेज दे। वो काम करता है बच्चा लोग जेनर डायोड। और ये जो इनपुट में लगातार वेरिएशन हो रहा है इसे इरेगुलर वोल्टेज बोलते हैं, और इसी इरेगुलर वोल्टेज को रेगुलेट करने का काम करता है कौन? हमारा जेनर डायोड। इसीलिए जेनर डायोड को as a voltage regulator device भी कहते हैं। कितनी बढ़िया हैंड रिटन नोट्स है, ये सब आपको टेलीग्राम में मिल जाएगा, बार बार मेंशन कर रहा हूँ। एसएसपी, आप बच्चे NEET की तैयारी कर रहे हो तो ये आपके नोट्स बहुत काम आएंगे, टेलीग्राम में जा कर के इन्हें ले लीजिएगा, टेलीग्राम ज्वाइन कर लीजिए। तो हमें इतना समझ में आ गया कि जेनर डायोड का काम क्या है, वोल्टेज रेगुलेटर डिवाइस है। अब इसके सर्किट में चलते हैं, और ये क्योंकि जेनर इफेक्ट है तो रिवर्स बायस मोड पे काम करता है। इसको इस, इस, इस तरीके के सिंबल से लगाते हैं। अभी ये पीएन जंक्शन डायोड ही है, बट आपको यहाँ पर एन के साइड में जेड टाइप बनाना होता तो ये जेनर डायोड हो गया। इस जेनर डायोड में यहाँ इसके पैरेलल में एक लोड रेजिस्टेंस है, मतलब कि टीवी हो गई या कुछ भी हो गया समझ लो, जहाँ पर मुझे आउटपुट वोल्टेज मिलेगा जिसको मैं रेगुलेट करना चाहता हूँ। मुझे यहाँ पर रेगुलर वोल्टेज चाहिए, ठीक है, यहाँ लिख देता हूँ, मुझे रेगुलर वोल्टेज चाहिए, और ये हमारा इनपुट वोल्टेज है जहाँ लगातार वेरिएशन हो रहा है, और यहाँ पर एक सोर्स रेजिस्टेंस है जहाँ से करंट जाएगी, वो I S है, सोर्स करंट, नाम दे दिया सिर्फ। अब इस सर्किट को और अच्छे से समझना है तो एक मैकेनिज्म समझाता हूँ। अगर आप वो मैकेनिज्म समझ गए तो ये सर्किट आपके लिए चुटकियों में खेल है, और आप अपने आने वाली पीढ़ी को भी समझा पाओगे, ठीक है, आप अपने स्कूल के टीचर को भी समझा पाओगे, इतने प्यारे तरीके से समझाऊंगा। तो चलिए वो मैकेनिज्म पर चलते हैं। मैकेनिज्म समझिए बच्चा। हमारे पास बड़ा ही खूबसूरत सा एक इक्वेशन है। physics में हर चीज़ बड़ी खूबसूरत होती है और हर एक इक्वेशन के पीछे एक राज छुपा होता है। यहाँ पे भी कुछ वैसा ही राज है, सिमरन वाला राज नहीं, असली वाला। तो हमारे पास इक्वेशन है V is equal to E minus I R, जैसे आप सभी लोग वाकिफ हैं। Chapter number three current electricity, E M F और पोटेंशियल डिफरेंस के बीच में रिलेशन। ये होता है आपका बैटरी का एक रेजिस्टेंस और ये होता है करंट, आपको पता ही है, ठीक है। अब देखिए, हमने अगर ई एम एफ 200 लिया, हमने मान लिया कि भैया रेजिस्टेंस जो है कांस्टेंट है 10, और मैं यहाँ पर ई एम एफ को लगातार बढ़ा रहा हूँ। अगर मैंने पहले एक वैल्यू ले लिया कि ई एम एफ मेरा 200 है, बैटरी वोल्टेज मेरा 200 है, करंट 10 है, 10 है, तो रिजल्ट मेरा आया 100। अब मैं ई एम एफ को चेंज करता हूँ, मैंने 200 से 250 कर दिया, तो इस वोल्टेज के बढ़ने से करंट भी बदल गया, 15 हो गया, रेजिस्टेंस चेंज नहीं हुआ, अभी भी 10 है, क्योंकि वो तो रेजिस्टेंस कांस्टेंट रहेगा ना, तो ये कांस्टेंट है। मैकेनिज्म देखिए कि जब यहाँ वोल्टेज बढ़ा तो करंट बढ़ा, पंद्रह डहमा डेढ़ सौ, ढाई सौ, डेढ़ सौ में से डेढ़ सौ गया, अभी भी 100 वोल्टेज है, वाह।
फिर देखिए नेक्स्ट स्टेप में हमने इस 200 को 300 किया, उसके हिसाब से ये 10 जो है 20 हो गया, रेजिस्टेंस अभी भी कांस्टेंट है। इस तरीके से ये मैकेनिज्म काम किया कि फिर से यहाँ पर 100 हो गया। फिर मैंने इस 200 को बच्चा लोग 150 किया तो करंट भी 10 से 5 हो गई, बट मैकेनिज्म काम ऐसे किया कि अभी भी आउट, आपका आउटपुट वोल्टेज कांस्टेंट है। इस सर्किट के अंदर भी यही वाला मैकेनिज्म काम करता है। आप यहाँ पर एक डायोड अपनी इच्छा के अनुसार जेनर डायोड ऐसा ले लो जिसके अंदर ब्रेकडाउन जिस वोल्टेज पर हो तो आपको यहाँ पर हर बार वही वोल्टेज मिलेगा जैसा इस डायोड का आउटपुट वोल्टेज है। जैसे मैं एक ऐसा जेनर डायोड सिलेक्ट कर रहा हूं जिसमें ब्रेकडाउन 100 वोल्टेज पर होता है, तो अब अंदर ये जो वी आई है वो ये है ई एम एफ, ये कुछ भी हो 200, 250, 300, 150, बढ़े चाहे घटे, 250 हुआ 300 हुआ बढ़ा, चाहे घट गया 150, बट इनके चेंज होने के हिसाब से, इसके चेंज होने के हिसाब से आई चेंज होता है, यानी ये चलने वाली करंट चेंज होती है। बट बच्चा ध्यान देना, ये जो आर है वो ये सोर्स रेजिस्टेंस है, ये चेंज नहीं होगा। जब मैं आई बढ़ाऊंगा, जब मैं इनपुट वोल्टेज बढ़ाऊंगा तो मेरा IS बढ़ेगा, यानी वोल्टेज के बढ़ने से ये मेरा बढ़ेगा, लेकिन IR यहाँ पर इस तरीके से सेट होता जाएगा कि इसके अक्रॉस में वोल्टेज मुझे हर बार बच्चों कांस्टेंट ही मिलेगा। कहानी को ध्यान से सुनना, ध्यान से, दो लाइन बोलूंगा, अगर उसको सीख गए, सुन लिए, लाइफ टाइम तक याद रहेगा। हमने इनपुट वोल्टेज बढ़ाया, 200 से 250 किया, तो उस हिसाब से आई भी बढ़ गया, 10 से 15 हुआ। बट I के बढ़ जाने से यहाँ पर IR भी ज़्यादा हुआ। पहले IR 100 था, अब IR 150 है। क्या वोल्टेज का ड्रॉप हुआ? यस। पहले यहाँ पर 200 से 250 हुआ था बच्चा, यानी 50 वोल्टेज बढ़ोतरी हुई। तो देखिए यहाँ पर पंद्रह दामा डेढ़ सौ, हाँ, तो उसी के हिसाब से ड्रॉप भी उतना हो गया 150, जिससे कि आपका आउटपुट वोल्टेज 100 मिला। अब सेंटेंस को फिर से बोल रहा हूँ, अगर हम इनपुट वोल्टेज बढ़ाएंगे तो आई भी बढ़ेगा, तो IR भी बढ़ जाएगा, बट ये जेनर डायोड के अक्रॉस में आउटपुट वोल्टेज कांस्टेंट रहेगा इन इक्वेशन के हिसाब से। अब ऐसा क्यों हो रहा है? क्योंकि जेनर डायोड में फिक्स होता है ना ब्रेकडाउन। अब मैं तो यहाँ 100 वोल्टेज कहने के लिए कह रहा हूँ, बट छोटे डायोड भी होते हैं, बड़े डायोड भी होते हैं, हज़ार वोल्टेज के भी हो जाते हैं, अलग-अलग होते हैं किस्म के मार्केट में अवेलेबल होते हैं। प्रैक्टिकल आप करिएगा इंजीनियरिंग में, बीएससी में। तो जेनर डायोड इस प्रिंसिपल पे काम करता है, इस मैकेनिज्म पे काम करता है। इसी का उल्टा बना दो, सोचो अगर वी आई कम हुआ तो, यानी 200 से 150 हो गया तो, तो सर IS भी कम होगा और इसके अक्रॉस ड्रॉप भी कम होगा। पूरा खेल ड्रॉप का है। यहाँ ड्रॉप भी इस तरीके से होगा कि इसके अक्रॉस वोल्टेज आपको कांस्टेंट ही मिलने वाला है। तो Zener diode will work like this. इसका एक न्यूमेरिकल कराऊं तो आपका एकदम कॉन्सेप्ट क्लियर हो जाएगा। आइए उस पर चल देते हैं, ठीक है।
न्यूमेरिकल हम आगे स्लाइड के माध्यम से कंटिन्यू करते हैं जेनर डायोड का, कि आपको भी करा ही दूँ। स्लाइड लेंगे, लिखेंगे, आगे कंटिन्यू करते हैं। जेनर डायोड कंटिन्यू करने के बाद फिर हम क्वेश्चन करते हैं, ठीक है। चलो तो टू बी कंटिन्यूड। अब हम करने वाले हैं एलईडी, एलईडी के बाद photo diode, solar cell and then transistor में एंट्री मारेंगे। चलिए आगे कंटिन्यू करते हैं बच्चों। चलिए बच्चा लोग, तो अब शुरुआत करते हैं हम लोग ऑप्टो इलेक्ट्रॉनिक जंक्शन डिवाइस की, जिसमें हम पढ़ेंगे एलईडी, फोटो डायोड और सोलर सेल। तो सबसे पहले शुरुआत करते हैं एलईडी की। नाम से पता चल जाता है दिवाली अभी हाल ही में गई है, चकमक चकमक लाइट आप लोग देखते हो, हरे कलर की एलईडी, लाल कलर की एलईडी, नीले कलर की एलईडी। तो वास्तव में ये जो कलरफुल एलईडीज है, वहाँ से एक बात तो अपने दिमाग में चमक रहा है यार कि ये लाइट हमारे लिए विजिबल है, मतलब कि जो उनमें से एनर्जी निकल रहा होगा वो विजिबल रेंज में आता होगा। अब जैसे देखो, मैं आपको एक चीज़ दिखाता हूँ, यहाँ पर आप लोगों को रिमोट दिखाई दे रहा है, ये एसी का रिमोट है, और आप ध्यान से देखेंगे तो यहाँ पर भी एक एलईडी लगी हुई है, लाइट एमिटिंग डायोड ही है। कैमरे पर लेकर के आता हूँ, देखा। लेकिन अगर मैं कोई भी बटन प्रेस करता हूँ तो यहाँ से कोई भी लाइट चमकती हुई नहीं दिखाई देगी, मतलब हमें लाइट नहीं दिखती, मतलब ये भी एलईडी ही है, लेकिन यहाँ से निकलने वाली जो एनर्जी है वो इंफ्रारेड विजल रेंज में आ जाता होगा। क्यों बनाता है साइंटिस्ट ऐसी चीज़ें? उसका रीज़न ये है कि आप कुछ जगह पर चाहते हो कि हम डिस्टर्ब ना हो। जब मुझे लगे कि एसी कम ज़्यादा करना है तो मैं बस बटन दबाऊँ, आंखों में कोई प्रॉब्लम ना हो। वैसे ही बोलोगे सर इससे क्या ही प्रॉब्लम हो जाता है, बट यही लॉजिक है। तो आपने दबाया और यहाँ से वेव गई और उसको काम कर दी, लेकिन यहाँ से कोई लाइट दिख, दिखी नहीं। बट पॉइंट बहुत अच्छे तरीके से ये समझ में आ रहा है कि अगर हमें किसी एलईडी का लाइट दिखाई देता है, चाहे वो लाल हो, पीला हो, नीला हो, इसका मतलब है कि वो एनर्जी जो निकल रही है वो विजिबल रेंज में आती है। चलिए ये बात तो हमें समझ में आ गई। अब कुछ मैंने की पॉइंट्स यहाँ लिखे हैं जिससे आपको लाइफ टाइम तक ये पूरा टॉपिक याद रहेगा और आपको बहुत अच्छे से समझ में आ जाएगा। यहाँ पी एन जंक्शन डायोड आप देख पा रहे हैं, P type semiconductor, N type semiconductor. P में मेजोरिटी होल्स है और एन में मेजोरिटी इलेक्ट्रॉन्स है। आप एक आध दो यहाँ पर होल्स बना सकते हैं, आप एक दो डॉट ले लीजिए, that is minority charge carrier. बच्चा लोग एलईडी हमेशा फॉरवर्ड बायस मोड पे ही काम करता है, फॉरवर्ड बायस मोड पे ही चालू होगा, रिवर्स बायस मोड पे काम नहीं करता। अब अगर मैं एलईडी को फॉरवर्ड बायस मोड में दूं, एलईडी मतलब बेसिकली पीएन जंक्शन डायोड, अंदर का काम समझना है तो पीएन जंक्शन डायोड को समझना पड़ेगा। तो चलिए हम इसको फॉरवर्ड बायस मोड देते हैं। पी को प्लस दिया और एन को माइनस, मतलब पी पी कनेक्शन हो गया, पी प्लस और एन माइनस, इस तरीके से मैंने इसको फॉरवर्ड बायसिंग दिया। अच्छा, फॉरवर्ड बायसिंग देने से होता क्या है कि ये वाला जो डेप्लेशन लेयर है, आपको पता है कि फॉरवर्ड बायस के अंदर बाहर से चलने वाली बैटरी और अंदर वाली जो पोटेंशियल बैरियर है दोनों का डायरेक्शन अपोजिट हो जाता है, जिससे ओवरऑल पोटेंशियल बैरियर घट जाता है, जिससे ये डेप्लेशन लेयर भी घट जाता है, राइट। अब जब डेप्लेशन लेयर घटा, इसका मतलब ये है कि there is a chance of this electron and hole का रिकॉम्बिनेशन। जरा इस चीज को बहुत अच्छे से समझिए। यहां पर है एक सिलिकॉन और उस सिलिकॉन के लास्ट वाले ऑर्बिट में ऐसे चार हैं इलेक्ट्रॉन, फिर वही वो कोवेलेंट बॉन्ड से बना हुआ है, ठीक। एक बात तो होती है कि भैया एनर्जी ऐसे कोई आता है बाहर से, एक एनर्जी आया, suppose E is equal to H F, यानी कि एच सी अपॉन में लैम्बडा, और ये एनर्जी इतनी ज़्यादा एनर्जी है कि एनर्जी गैप से ज़्यादा है, जिससे हुआ ये कि ये वाले इलेक्ट्रॉन यहाँ पे रिलीज हो गए और हमें क्या मिल गया, एक होल मिल गया। तो सिलिकॉन मैं इसको फिर से रीड्रॉ कर लेता हूँ, जस्ट अ सेकेंड बच्चा लोग। तो सिलिकॉन, इलेक्ट्रॉन, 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 लेकिन यहाँ पे एक होल। बात समझना बहुत अच्छे तरीके से। यहाँ से एक एनर्जी आई, वो एनर्जी आपने सिलिकॉन एटम को दिया, वो एनर्जी इतनी अच्छी खासी एनर्जी है कि सिलिकॉन के लास्ट वाले ऑर्बिट में से एक इलेक्ट्रॉन को निकाल करके फेंक दिया दुबाक। तो यहाँ पर बचा क्या, होल। मतलब कि यहाँ पर हुआ क्या, जनरेशन, एनर्जी एब्जॉर्ब हुई और सिलिकॉन के एटम से इलेक्ट्रॉन और होल बाहर निकल गए। तो जब ये इलेक्ट्रॉन बाहर निकल गया तो अब ये वास्तव में किस जगह पर है, मतलब कहाँ है? इसे आप कह रहे हो फ्री इलेक्ट्रॉन। तो फ्री इलेक्ट्रॉन का क्या मतलब होता है, ये कंडक्शन बैंड में है, मतलब एनर्जी निकलती है जब एक इलेक्ट्रॉन फ्री होता है। अगर वही एनर्जी निकली हुई वापस मिल जाए, मतलब कि ये इलेक्ट्रॉन वापस इस होल के अंदर रिकम्बाइन हो जाए, तो क्या वापस एनर्जी रिलीज होगी? आंसर है यस सर। कैसे? मैंने अभी अभी आपको थोड़ी देर पहले बोला कि अभी इलेक्ट्रॉन फ्री है, मतलब कि वो कहाँ है, कंडक्शन बैंड में है। कहाँ जा सकता है, बैलेंस बैंड में जाएगा। और कहाँ जा सकता है बच्चा लोग? और ये बोहर मॉडल में आप एटम चैप्टर के अंदर पढ़ चुके हो और मैं पढ़ा चुका हूँ कि whenever the electron makes a transition from higher energy level to the lower energy level, then it releases the energy, ठीक है। और वो एनर्जी आपका एच एफ और एच सी बाई लैम्बडा होता है। बात आई समझ में? ये जो एनर्जी बाहर निकल रही है फ्रीक्वेंसी के फॉर्म में और यही लाइट के फॉर्म में हम लोगों को यहाँ से दिखाई देती है, वो जो एलईडी बाहर आप देखते हो चमका हुआ लाइट, वो यहाँ से हमें लाइट के फॉर्म में बाहर निकलता हुआ दिखाई देता है, क्योंकि इलेक्ट्रॉन और होल का कॉम्बिनेशन हो रहा है। कहाँ पे? यहाँ पे ये इलेक्ट्रॉन और होल का कॉम्बिनेशन हो रहा है। क्यों हुआ? फॉरवर्ड बायस की वजह से। डेप्लेशन लेयर छोटा हुआ, इलेक्ट्रॉन होल के साथ ऐसे कंबाइन हुए, मतलब कंडक्शन बैंड से वो कहाँ आया, बैलेंस बैंड में आया। Try to feel because physics is all about imagination. तो एनर्जी रिलीज हुई और वह एनर्जी हमें दिखाई दे रही है वो इसलिए क्योंकि वो विजिबल रीजन में आती है। और ऐसा पीएन जंक्शन डायोड के अंदर अगर सिलिकॉन और जर्मेनियम है तो नहीं कर पाएंगे।
इसीलिए एक स्पेशल तरीके के सेमीकंडक्टर से बनाए जाते हैं जिसको हम गैलियम आर्सेनाइड फॉस्फेट कहते हैं। यहाँ वन माइनस एक्स एक्स का मतलब है कि अलग अलग रेशियो पे अलग अलग कलर हमें दिखाई देते हैं। फंडा क्लियर हुआ बच्चा? मैं फिर से कहना चाहूँगा एक बात बहुत ध्यान से समझना कि पीएन जंक्शन डायोड अगर सिलिकॉन और जर्मेनियम का बना होता है या किसी और सेमीकंडक्टर से बना होता तो ये नहीं दिखाई देता। प्रैक्टिकल करके देखा गया नहीं दिख रहा है। अब नहीं दिख रहा है इसका क्या मतलब है कि वो विजिबल रीजन में नहीं आ रहा है। ह्यूमन आइज को कोई भी कलर कब दिखाई देता है? जब वो विजिबल रेंज में आता है। और देखा गया प्रैक्टिकली कि विजिबल रेंज तभी पॉसिबल है जब हमें दी गई जो हमारी एनर्जी गैप है वो 1.8 इलेक्ट्रॉन वोल्ट से ज़्यादा हो। यानी जो आप यहाँ पर इलेक्ट्रॉन और होल का कॉम्बिनेशन हो रहा है वो 1.8 ईवी से ज़्यादा की एनर्जी यहाँ छोड़े तभी हमें ये दिखता है। मतलब कि एनर्जी गैप इतना 1.8 ईवी से ज़्यादा हो तब वो विजिबल रीजन में आता है, तब वी कैन सी दैट. और ये सिलिकॉन और जर्मेनियम का जब कॉम्बिनेशन होता है इलेक्ट्रॉन होल तब ये 1.8 ईवी नहीं होता। 1.8 ईवी होने के लिए गैलियम आर्सेनाइड और फॉस्फेट का यूज़ किया जाता है। क्लियर हुआ अच्छे से? ठीक है, तो एलईडी इस तरीके से काम करती है। आइए दूसरे पर चलते हैं। दूसरे नंबर पर आता है हमारे पास में फोटो डायोड। एलईडी समझ में आ गया तो फोटो डायोड भी तुरंत समझ में आ जाएगा। समझना अच्छे से। मैं यहाँ पर एक शब्द का उपयोग करने जा रहा हूँ, जनरेशन कलेक्शन। सर क्या बोल रहे हो आप? जनरेशन एंड कलेक्शन, अभी देखना पूरा समझ में आएगा। पहले बात तो बच्चा लोग नाम से पता चल रहा है फोटो डायोड, मतलब कि एक ऐसा डिवाइस जिसमें फोटो मतलब कि लाइट से रिलेटेड कुछ बात चल रही है। तो अगर आप इसके की पॉइंट पर ध्यान दीजिएगा तो यहाँ पर लिखा हुआ है कि लाइट एनर्जी को ये इलेक्ट्रिकल एनर्जी में कन्वर्ट करता है और फोटो डायोड हमेशा रिवर्स बायस मोड पे काम करता है। Here you can see that we have a PN junction diode. P में मेजोरिटी आपके होल्स हैं, एन में आपके मेजोरिटी इलेक्ट्रॉन्स हैं, और यहाँ पर मैंने थोड़ी एक गलती करी है, यहाँ पर आपका होना चाहिए माइनस, प्लस से माइनस रहता है इलेक्ट्रिक फील्ड, और पोटेंशियल बैरियर जैसे आप कहते हो that is your depletion layer as well. और अब हम इसे अगर रिवर्स बायस में देंगे, हमेशा रिवर्स बायस मोड पर काम करता है, इसीलिए यहाँ पर हमने पॉइंट भी लिखा है कि always works on reverse bias mode and ये डार्क करंट कवर्ड क्या है। देखिए बच्चा लोग, जब किसी डायोड में से रिवर्स बायस कंडीशन को सोचा जाता है तो अगर डायोड अगर रिवर्स बायस मोड पर है तो उसमें एक सैचुरेट करंट चलती है थ्रेशोल्ड वोल्टेज ब्रेकडाउन वोल्टेज से पहले। ग्राफ अगर तुम्हें याद हो तो याद होना चाहिए, अभी इसी लेक्चर में तो चल रहा है सब कुछ। तो ये जो सैचुरेशन करंट है इसको डार्क करंट क्यों बोल रहे हो? क्योंकि ये ऐसी करंट है जो बहुत ही कम अमाउंट की है, राइट। कैसे मैं बोल रहा हूँ कम अमाउंट की है? तो यार ये माइक्रो एम्पियर के फॉर्म का होता है। क्यों कम होता है? क्योंकि ये रिवर्स बायस मोड में है तो माइनॉरिटी चार्ज कैरियर की वजह से चलती है। इतनी बातें हमें अच्छे से समझ में आ गई। तो सर यहाँ पर चलो आप नेगेटिव दे दो, पी को एन, और एन को हमने दे दिया प्लस, मतलब कि अब ये रिवर्स बायस मोड पर है। अब होता क्या है बच्चा लोग फोटो डायोड के अंदर, यहाँ देखो लिखा है use to detect light intensity. Light intensity को डिटेक्ट करने का काम करता है। कैसे करता है तो जरा समझता है। यहाँ पर ये जो आप डिपार्टमेंट देख रहे हो इसे आप क्या कह रहे हो, डेप्लेशन लेयर, ठीक है। यहाँ से एक अच्छी खासी लाइट आकर के गिरी, लाइट अपने साथ क्या लेकर के आता है, एनर्जी। अभी अभी हमने एलईडी में भी सेम कॉन्सेप्ट आपको समझा, इसलिए बोला एक समझोगे तो बाकी सब समझ में आ जाएगा। और वो एनर्जी का फॉर्मूला क्या है, H F H C by lambda. ये एनर्जी एनर्जी गैप से ज़्यादा है। अगर एनर्जी गैप से ज़्यादा है इसका मतलब है कि इस डेप्लेशन लेयर के अंदर कौन है बच्चा, कुछ नहीं है तो ये तो गलत है। डेप्लेशन लेयर में न्यूट्रल एटम है। डेप्लेशन लेयर आपने कैसे डिफाइन करा था कि एन डिपार्टमेंट के इलेक्ट्रॉन पी में जाकर के खुद को क्या कर रहे हैं, डिफ्यूज कर रहे हैं, मतलब एन और होल गायब हो गए तो बना क्या, न्यूट्रल एटम। खुशी खुशी से न्यूट्रल एटम वहां पर बैठा है, घूम रहा है। अब उधर से एनर्जी आई तो एनर्जी के मिलते ही होगा क्या, चलिए मान लेते हैं सिलिकॉन था यहाँ पर न्यूट्रल एटम, तो ये एनर्जी आया एच सी बाई लैम्बडा और इस एटम के साथ टकराया। टकराते ही क्या बन गया, एक इलेक्ट्रॉन बन गया और एक होल बन गया। इलेक्ट्रॉन पे साइन माइनस होता है, होल पे साइन प्लस होता है। मैंने कहा था जनरेशन और फिर कहा था सेपरेशन, टॉपिक स्टार्ट किया तो, तो ये देखो इस चीज़ को कहते हैं जनरेशन। इलेक्ट्रॉन और होल का जनरेशन हुआ, इलेक्ट्रॉन पे साइन माइनस है, होल पे साइन प्लस है। ये इलेक्ट्रॉन और होल वापस अट्रैक्ट होकर के फिर से न्यूट्रल बने उससे पहले ही इनका पप्पा इंतजार करते रहता है, क्योंकि वास्तव में इलेक्ट्रॉन और होल बने कहाँ पर हैं, डेप्लेशन लेयर में बने हैं। और डेप्लेशन लेयर किसके अंतर्गत है, इलेक्ट्रिक फील्ड के अंतर्गत है। ये तो आप पहले ही पढ़ चुके हो प्लस माइनस। तो क्या हुआ बच्चा लोग कि ये जो इलेक्ट्रॉन है वो प्लस के साथ अट्रैक्ट हो जाएगा, बिकॉज एन डिपार्टमेंट में इधर पूरा प्लस टर्मिनल होता है, और ये जो होल है वो इधर पी के अंदर चले जाएंगे। इसे क्या कहते हैं, जनरेशन एंड सेपरेशन। और इसके बाद कलेक्शन। कलेक्शन का मतलब कि पी डिपार्टमेंट में बहुत ज़्यादा होल्स बनना स्टार्ट हो जाएंगे और एन डिपार्टमेंट में बहुत ज़्यादा इलेक्ट्रॉन्स बनने लगेंगे। सिंपल भाषा में समझाऊं, लाइट गिरी, लाइट ने न्यूट्रल एटम को तोड़ा, इलेक्ट्रॉन और होल बने, आपस में कंबाइन हो, उससे पहले इलेक्ट्रिक फील्ड डेप्लेशन लेयर का उनके ऊपर फोर्स लगा देता है, क्योंकि E equal to F upon Q, F is equal to Q into electric field का काम है। तो उस फोर्स के प्रभाव में इलेक्ट्रॉन प्लस की तरफ भागता है, एन डिपार्टमेंट के पास में प्लस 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 है, माइनस प्लस की तरफ अट्रैक्ट होता है। होल किस तरफ भाग जाता है, इस तरफ भाग जाता है, करेक्ट। तो हुआ क्या, जितनी ज़्यादा लाइट गिरी उतने ज़्यादा न्यूट्रल एटम टूटे, उतने ज़्यादा इलेक्ट्रॉन होल निकले, उतने ज़्यादा कलेक्शन हुए, और अल्टीमेटली करंट क्या हो गया, बढ़ गया भाई साहब। तो जरा सोच करके देखिए कि जो सैचुरेशन करंट ऐसे कांस्टेंट थी, क्या वो सडनली बढ़ जाएगी? हाँ। अगर आप यहाँ पर एक एमीटर लगा दो, तो वो एमीटर बेचारा 20 माइक्रो एम्पियर रीडिंग कर रहा था, सडनली इसके ऊपर लाइट गिरा, इस डिवाइस के ऊपर लाइट गिरा। ये जैसे एक अलार्म होता है, राइट, वहाँ पे भी काम हो जाता है। बड़े बड़े मॉल में आप जाते हो तो वहाँ पर भी इसका काम होता है, नोट काउंटिंग मशीन के अंदर काम होता है। तो जैसे इसके ऊपर लाइट गिरती है, लाइट गिरते ही ये एमीटर जो है वो आपका 20 माइक्रो एम्पियर को जंप करके 30 दिखा देगा, 23 दिखा देगा। कुछ हलचल हुआ, इसका मतलब है कि ज़रूर कोई आदमी जो है पास हुआ है यहाँ से। जैसे अगर मैं यहाँ पर ऐसे एक हाथ रख दूँ अपना, ऐसे हाथ रख दूँ, तो अगर हाथ नहीं रखा है मैंने तो 40 माइक्रो एम्पियर था, हाथ रख दिया कट गया तो 40 20 हो गया। तो आप ऐसे ही रेलवे स्टेशन पर लगा दो, एक इनविजिबल रेस जो है इस सर्किट के साथ टकरा रही है तो 40 माइक्रो एम्पियर है, लेकिन अगर कोई आदमी गलती से आ गया, यहाँ सर्किट है और दरवाजे के पास में यहाँ पर आपका आ, आ, जो एक लाइट का सोर्स है, आदमी गया, लाइट टकराया, लाइट टकराया तो ग्राफ नीचे आया, ग्राफ नीचे आया तो सर्किट को पता चल गया, कंप्यूटर को पता चल गया कि कोई आया। तो एज अ काउंटर मशीन के तरीके से रेलवे प्लेटफॉर्म पर यूज़ हो सकता है, एयरपोर्ट पर यूज़ हो सकता है। ऐसे ही आपने देखा होगा कि जब आपके पिताजी खूब ढेर सारा गड्डी आपको दिए होंगे, आप बैंक में गए, बैंक मैनेजर ने वो नोटों की गड्डी ली और एक मशीन में रखा, कर करके मशीन ने माप लिया कि भैया, नाप लिया, काउंट कर लिया कि कितने नोट हैं। वो कैसे काम होता है? वो फोटोडायोड के प्रिंसिपल पर काम होता है। आपने देखा होगा कि उस नोट काउंटिंग मशीन में एक अजीब सी लाइट जलती रहती है। अगर लाइट जल रही है तो यहाँ पर से ये आ रहा है लाइट सर्किट के ऊपर और ये 20 माइक्रो एम्पियर सैचुरेशन करंट से ज़्यादा का एक करंट चल रहा है, ठीक है। अब सडनली क्या होता है, इस चीज़ को स्लो मोशन में समझो तो नोटों की गड्डी को एक स्लाइडर धीरे से ऐसे सरकाता है, स्लो मोशन में समझिए, धीरे से एक नोट गई, तो जब धीरे से एक नोट जाती है तो वो जो लाइट जल रही है उस लाइट को टच करते हुए जाएगी, लाइट को काटते हुए जाएगी। लाइट कटा तो जो 40 माइक्रो एम्पियर था वो 20 हो गया। फिर दूसरी नोट गई, 40 माइक्रो एम्पियर 20 माइक्रो एम्पियर हुआ, और वो सॉफ्टवेयर एक सिस्टम ये चीज़ देख लेता है कि 40 माइक्रो एम्पियर कितने बार 20 माइक्रो एम्पियर हुआ, जितने बार 20 माइक्रो एम्पियर हुआ इसका मतलब है उतना नोट वहां जा रहा है। फिर तो पूरा खेल कंप्यूटर का होता है। This way photodiode works. क्या चीज़ था इसके अंदर? जनरेशन, सेपरेशन, कलेक्शन, that's all. इसी प्रिंसिपल पर कुछ ऐसा ही लॉजिक होता है। आजकल आप देख रहे हो भारत का गांव-गांव काफ़ी तेज़ी से विकास करता हुआ दिखाई दे रहा है। सोलर सेल के बारे में आप सब जानते हो कि जो सोलर सेल होता है वो सन से, रोशनी से लेता है एनर्जी। देखिए क्या महिमा है physics की यार, बताओ भगवान सूर्य की किरणों में भी एनर्जी छुपी हुई है। तो वो एनर्जी लेता है, उसके बाद क्या होता है कि वही एनर्जी कलेक्ट होती है और फिर उसी से इलेक्ट्रिसिटी पैदा की जाती है। उसका बेसिक समझता है। तो सोलर सेल का की पॉइंट ये है बच्चा कि जैसे मान लीजिए कि आप ये सोलर पैनल कभी देखे होंगे तो कुछ चिप की तरह होता है, सर्किट की तरह होता है। अब आपको ये रिमोट अच्छे से दिखाई दे रहा होगा तो बहुत अच्छे से समझा सकता हूँ। यहाँ पर आप बीच में एक लाइन देख रहे हैं, राइट? तो ये जो लाइन है ना वो डिप्लेशन लेयर है। उसके ऊपर जो आप देख रहे हैं ये वाला पोर्शन वो थोड़ा सा थिन है, पतला है, और उसके नीचे आप जो देख रहे हैं वो काफ़ी मोटा है कंपैरिजन टू ऊपर का लेयर, ये लेयर मोटा है। तो जो मोटा होता है वो पी टाइप, जो पतला होता है वो एन टाइप, और वो जो बीच वाली लाइन आप देख रहे हो वो पी एन जंक्शन डायोड का डिप्लेशन लेयर है। अब जो पतला वाला फेस है, लेयर है, चिप है पी एन जंक्शन डायोड का, उसको ना सूर्य भगवान के सामने रखा जाता है, फेसिंग सनसाइड। तो यहाँ पर बहुत अच्छे तरीके से क्लियर हो जा रहा है कि ऊपर वाले को पतला रखने से फ़ायदा ये होता है कि सनरेज आसानी से इस पतले वाले लेयर को भेद करके इस लाइन पर पहुंच जाएगी। ये लाइन कौन सा है हमारा? डेप्लेशन लेयर। आई क्या बात समझ में? फिर से देखिए, सनरेज आया और डेप्लेशन लेयर के अंदर पहुंच गया। अगर आप ऊपर वाले को मोटा रख देते तो सन से निकलने वाली एनर्जी डेप्लेशन लेयर तक पहुंचने से पहले ही टकरा करके मर जाती, अगर ये वाला ऊपर होता तो। अब देखो ये वाला लेयर जो है आपको यहाँ पर मोटा दिखाई दे रहा है, राइट? तो अब सनरेज को टाइम लगेगा यहाँ तक पहुँचने में, कहाँ तक पहुँचने में? इस लेयर तक पहुँचने में। तो एनर्जी खराब हो जाएगी, खराब हो जाएगी in the sense depletion layer तक क्यों पहुंचाना चाहते हो? क्योंकि डेप्लेशन लेयर में न्यूट्रल एटम छुपा हुआ है, आप उसी को तो तोड़ना चाहते हो, इसीलिए पतले वाले को एन की तरफ रखा जाता है, सनसेट सनसाइड की तरफ रखा जाता है। सवाल ये भी उठ सकता है आपके मन में, this question should arise in your mind sir, why we are facing, why we are putting this N side towards the sun, क्यों हम पी नहीं रख रहे हैं? तो उसका रीजन है एन में मेजोरिटी इलेक्ट्रॉन्स है और इलेक्ट्रॉन्स अच्छा मोबाइल चार्ज कैरियर माना जाता है कंपैरिजन टू होल, क्योंकि होल का मास ज़्यादा होता है, मास ज़्यादा हो जाने से उसको चलाने में आसानी नहीं पड़ती, एनर्जी की ज़रूरत पड़ती है और आप करंट आसानी से पा नहीं सकते। तो ये दो रीज़न आपको अच्छे से समझ में पड़ा, ठीक है। अब देखिए यहाँ पर भी वही पॉइंट है, मैंने ये सिंपल पॉइंट से ना आप ये टॉपिक को हमेशा याद रख सकते हो लाइफ टाइम तक, लाइफ टाइम तक यानी जीवन काल के अंत समय तक। जनरेशन क्या मतलब है इसका? तो ये सनरेज आई डेप्लेशन लेयर के अंदर वही कहानी फिर से कि एनर्जी जो है आता है, इस एटम को मिलता है, इलेक्ट्रॉन रिलीज होता है और यहाँ पर एक होल बन जाता है, यानी कि जनरेशन हो गया किसका? इलेक्ट्रॉन होल पेयर का। अब आप जानते हो कि एन में प्लस होता है, पी में माइनस होता है साइड पे, तो यहाँ के जो जनरेशन से जो इलेक्ट्रॉन है वो एन डिपार्टमेंट में घुस गए और जो होल है वो कहाँ घुस गए। इस तरीके से आप ऐसे डायग्राम से भी समझो तो और अच्छे समझ में आता है, बट क्योंकि मुझे ये करके समझाना था इसलिए मैंने इसका थोड़ा थ्री डी पिक्चर लिया। तो अब सेपरेट हो गए इलेक्ट्रिक फील्ड की वजह से, जो आपके पोटेंशियल बैरियर में रहता है, डिप्लेशन लेयर में रहता है, ये वाले डिप्लेशन लेयर में, तो इस इलेक्ट्रिक फील्ड की वजह से इलेक्ट्रॉन एन में चले गए और होल पी में चले गए। जितनी ज़्यादा सूर्य भगवान की किरणें गिरेंगी इस सरफेस पर, उतना ज़्यादा इलेक्ट्रॉन और होल कलेक्ट होता चला जाएगा एन में और पी में। अब एक चीज को बहुत ध्यान से समझना, जो इलेक्ट्रॉन यहाँ पर आए एन डिपार्टमेंट में वो है क्या? सेमीकंडक्टर। तो सेमीकंडक्टर की कंडक्टिविटी अच्छी होगी या फिर कंडक्टर की कंडक्टिविटी अच्छी होगी? आंसर है कंडक्टर की कंडक्टिविटी अच्छी होगी। तो क्यों ना इस एन लेयर के ऊपर ऐसे कुछ रॉड्स लगा दिए जाए, मेटल रॉड्स, जिसको ना मेटल फिंगर रॉड्स भी कहते हैं। भगवान शंकर जी का त्रिशूल लग रहा है वो। अगर आप देखेंगे कभी भी सोलर सेल तो उस पर ऐसे ऐसे लाइनिंग दिखाई देती है, वो बेसिकली कंडक्टर होते हैं। क्यों बनाए जाते हैं वो? क्योंकि ये जो इलेक्ट्रॉन पैदा हुए वो इस सेमीकंडक्टर में आसानी से नहीं चल पाएंगे, क्योंकि सेमीकंडक्टर का रेजिस्टेंस कंडक्टर के रेजिस्टेंस से ज़्यादा होगा, लेकिन कंडक्टर का रेजिस्टेंस कम होगा। रेजिस्टेंस कम है तो अच्छे से चलेगा, रेजिस्टेंस ज़्यादा है तो थोड़ा ख़राब चलेगा। तो होता ये है बच्चा लोग कि इलेक्ट्रॉन पास वाले मेटल फिंगर रॉड्स में जमा होने लगते हैं और फिर चलने लगते हैं। वही अगर इलेक्ट्रॉन चलने लगेगा तो करंट बना देगा। बस फिर हुआ क्या, तो आप इसको और इसको आपस में कलेक्ट कर दीजिए, यहाँ पर कोई लाइट लगा दीजिए, लाइट लगा देंगे लाइट चलने लगेगा, घड़ी लगा देंगे घड़ी चलने लगेगा, बैटरी बन गया, सोलर सेल बन गया, काम खत्म, पैसा हजम। तो अब यहाँ पर एक और सवाल बन सकता है कि सर अगर कंडक्टर इतना ही अच्छा है तो आ, आपके एन लेयर के ऊपर आप पूरी तरह से ही क्यों नहीं मेटल फिंगर रॉड्स लगा देते? तो उसका आंसर भी आप सोच सकते हो, कमेंट करके ज़रूर बताना, वीडियो को रोक करके आंसर करो कि क्यों पूरी तरह से यहाँ पर मेटल फिंगर रॉड से कवर नहीं कर दिया जाता, कवर क्यों नहीं करते? आंसर बताऊं, सीधी सी बात है, अगर आप पूरी तरह से कवर कर दोगे तो सनरेज तो पहुंचेगा ही नहीं सरफेस पे, एन पे, एन पे ही नहीं पहुंचेगा तो डेप्लेशन लेयर में भजिया पहुंचेगा, <laughs> डेप्लेशन लेयर में नहीं पहुंचा तो कोई प्रोसेस हुई नहीं। सो इसीलिए गैप रखना पड़ता है, इसलिए लाइनिंग रहती है, पूरी तरह से कवर नहीं करते। दूसरा एक और अच्छा तरीके से आप समझ सकते हो कि मुझे अगर ज़्यादा वोल्टेज का सोलर सेल बनाना है तो क्या करूं? ऑफ कोर्स सरफेस एरिया बड़ा कर दीजिए। जितना बड़ा सोलर पैनल होगा उतना ज़्यादा सनरेज सरफेस पर गिरेगा, जितना ज़्यादा सरफेस पर गिरेगा उतना ज़्यादा इलेक्ट्रॉन और होल के पेयर्स बनेंगे, जितना ज़्यादा इलेक्ट्रॉन और होल्स के पेयर बनेंगे उतना चांसेस है कि सर्किट में करंट अच्छी होगी, सर्किट में करंट अच्छी है तो आप बड़े बड़े काम कर सकते हैं। अब तो बहुत सारे जगह पर कमर्शियल यूज़ किया जाता है एंड हमारे देश में बहुत सारी कंपनियों को ऐसा कहा जाता है कि आप जो है जनरेट करिए और फिर गवर्नमेंट को बेच दीजिए। तो काफ़ी अच्छे तरीके से सोलर सेल का काम उपयोग में लिया जा रहा है, तो physics का ही then है। तो चलिए ये हमारा ऑप्टो इलेक्ट्रॉनिक जंक्शन डिवाइस होता है यहाँ पे समाप्त। हमने एलईडी देख लिया, हमने फोटोडायोड देख लिया, हमने सोलर सेल भी पढ़ लिया अच्छे से। अब हम बात करते हैं, अच्छा ये पॉइंट हमेशा याद रखना, जनरेशन जस्ट अ सेकेंड, ये सारे नोट्स मैं आपको अच्छे से तैयार कर रहा हूँ। हाँ, जनरेट हुआ इलेक्ट्रॉन होल, फिर सेपरेट हुआ बिकॉज ऑफ इलेक्ट्रिक फील्ड, फिर कलेक्ट हो गया और फिर ये काम शुरू हो गया। चलिए अब इस चैप्टर का सबसे और ज़बरदस्त एंड सबसे प्यारा टॉपिक, दैट इज ट्रांजिस्टर। सच कहूँ तो ट्रांजिस्टर मैंने आज के पाँच साल पहले पढ़ाया था, उसके बाद फिर क्योंकि सीबीएसई में BOARD में लगातार करते चला गया तो एसएसपी प्लेटफॉर्म पर कभी ज़रूरत पड़ी नहीं। लेकिन क्योंकि अब इस बार हम लोग NEET का पूरा कंटेंट डाल रहे हैं आपके इस प्लेटफॉर्म पर, तो मैं मेक श्योर कर रहा हूँ बच्चा एक भी टॉपिक नहीं छूटेगा, सब कुछ कवर्ड रहेगा। और ट्रस्ट मी, अगर आप ये वीडियो लेक्चर्स देख लोगे एक बार तो you will be in love with physics. I hope कि अभी आप यहाँ तक पहुँच गए हैं। मुझे नहीं पता ये दूसरा तीसरा घंटा होगा कुछ, जब जब टाइम मिल रहा है मैं वीडियो को एडिट करके रिकॉर्ड करते चले जा रहा हूँ। चलिए तो अब ट्रांजिस्टर की बात करते हैं। ट्रांजिस्टर के नाम से पता चल रहा है ट्रांसफर रजिस्टर, मतलब एक ऐसा डिवाइस जो लो रेजिस्टेंस पे सिग्नल को लेता है और हाई रेजिस्टेंस पे आउटपुट देता है। अब आप देख रहे होंगे बच्चा लोग कि मेरे पास यहाँ पर एक माइक है, that is also kind of transistor. मैं बहुत स्लो बोल रहा हूँ लेकिन आपको वीडियो के अंदर मेरे साउंड की इंटेंसिटी बढ़ती हुई दिखाई दे रही है। हमने लाउड स्पीकर देखा है, सुना भी है, हम धीरे बोलते हैं लेकिन काफ़ी तेज से आवाज़ आता है। हमने एम्पलीफायर का नाम सुना है, चार पाँच साल पहले एम्पलीफायर पे गाना निकला था, तो मेरा एम्पलीफायर, मतलब हम धीरे से बोलते हैं और काफ़ी तेज़ी से सुनाई देता है, एम्पलीफायर से साउंड और बढ़ जाता है। तो ये वास्तव में किसी भी चीज़ के सिग्नल के स्ट्रेंथ को या इंटेंसिटी को बढ़ाने वाला कोई चीज़ है तो वो ट्रांजिस्टर करता है। कैसे करता है वो सब हमें समझने के लिए पहले पूरा ट्रांजिस्टर समझना होगा, फिर वो ट्रांजिस्टर का एम्पलीफायर वाला स्वरूप और बाकी सारी चीज़ें देखनी पड़ेंगी, ठीक है। बट इतना दिमाग में समझ में आ रहा है कि अगर कोई पूछ ले यार ट्रांजिस्टर क्या है, तो transistor is basically a kind of device जो सिग्नल की इंटेंसिटी को बढ़ाता है, ठीक है। अब देखिए ट्रांसफर ऑफ रजिस्टर मैंने यहाँ लिखा भी है। ट्रांजिस्टर दो तरीके से बनते हैं। It's a combination of PN junction diode. सोचिए एक पीएन जंक्शन डायोड में इतने सारे आपने चीज़ें देखी, इतने सारे उसके यूज़ देखे, आपने जेनर डायोड देखा, आपने फॉरवर्ड बायस देखा, आपने रिवर्स बायस देखा, या इवन आपने ये देखा कि भैया half wave rectifier, full wave rectifier. तो एक ससुरा छोटी सी पीएन जंक्शन डायोड ने इतने सारे काम कर दिए। तो जस्ट इमेजिन अगर मैं दो पीएन जंक्शन डायोड मिलाऊंगा तो कोई कमाल की चीज़ मुझे मिलेगी, और वो कमाल की चीज़ ही क्या है, आपकी ट्रांजिस्टर है। तो बच्चा जब दो एन टाइप सेमीकंडक्टर के बीच में पी टाइप को दबा दिया जाता है, इसको कई सारे किताबों में कहते हैं सैंडविच कर गया, कर दिया गया, तो उससे बनने वाले ट्रांजिस्टर को एनपीएन ट्रांजिस्टर कहते हैं। और जब दो पी टाइप सेमीकंडक्टर के बीच में एक एन को दबा दिया जाता है, सैंडविच कर दिया जाता है, तो उसे हम कहते हैं पीएनपी ट्रांजिस्टर।
चाहे एनपीएन ट्रांजिस्टर हो चाहे पीएनपी ट्रांजिस्टर हो, क्योंकि इसमें तीन डिपार्टमेंट बन गए तो इसके ना तीन वायर भी होते हैं, तीन टर्मिनल्स होते हैं। एक टर्मिनल को एमीटर कहते हैं, बीच वाले को बेस कहते हैं और एक साइड को कलेक्टर कहते हैं। Again emitter, base and collector. अब हम बारीकी से समझेंगे एनपीएन काम कैसे करता है, पीएनपी काम कैसे करता है, लेकिन यहीं पर मैंने स्लाइड में एक बहुत अच्छा सवाल आपके लिए छोड़ दिया है। That is why NPN transistor is most commonly used in a market. ज़्यादातर जो भी डिवाइस बनाए जाते हैं ट्रांजिस्टर से वो एनपीएन ट्रांजिस्टर के ही बने होते हैं। सवाल यही है कि क्यों एनपीएन, पीएनपी क्यों नहीं? आंसर करिए कमेंट सेक्शन के अंदर। अरे वीडियो को रोके तो सही और आंसर करिए कमेंट सेक्शन के अंदर। चलिए मैं बता दूं, देखो एनपीएन में नाम से पता चल जा रहा है एनपीएन, यानी दो बार एन आया, मतलब मेजोरिटी इसमें कौन है? एन है। एन का मतलब मेजोरिटी चार्ज कैरियर कौन होगा? इलेक्ट्रॉन होगा। यहाँ मेजोरिटी कौन है? होल है। अब आप अच्छे से समझ सकते हो कि electron is a better mobile charge carrier. Electron का मास 9.1 ten raise to minus thirty one, लेकिन होल को आप पॉजिटिव मान रहे हो 1.6 ten raise to minus twenty seven K G, कहाँ माइनस थर्टी वन, कहाँ माइनस में ट्वेंटी सेवन के जी, तो it's a huge difference, right. तो जिसका मास कम है उसको चलाना आसान होगा, जिसका मास ज़्यादा है उसको चलाना टफ होगा। इसको सरल भाषा में मैं आपको बता रहा हूँ कि मास कम चलाना आसान, मास ज़्यादा चलाना जो है आसान हो जाता है, मास ज़्यादा हो तो चलाना वो हो जाता है। इसका एक फार्मूला भी था, चलिए मैं आपके लिए लिख ही देता हूँ मोबिलिटी का, कि हमारे पास में इक्वेशन था बच्चा लोग कि J is equal to N E V D, right. अब वी डी डिवाइडेड बाई जो ई होता है ना, वही हमारे लिए मोबिलिटी होता है, और J is equal to वास्तव में सिग्मा इंटू ई होता है, राइट। तो अगर मैं J is equal to sigma into E कह दूं और N E V D is equal to इतना कह दूं, तो V D divided by E कह दूं बच्चों, तो यहाँ पर देखिए एक मस्त इक्वेशन निकल करके आ रहा है जहाँ से आपको क्लैरिटी मिलेगी। यस बच्चा, तो देखिए इक्वेशन क्या है हमारे पास में, J is equal to N E V D, और J का फॉर्मूला होता है सिग्मा इंटू ई, जहाँ सिग्मा कंडक्टिविटी होता है, और वी डी अपॉन ई कर दूँ तो यही मेरे लिए मोबिलिटी है, और वी डी को सब्जेक्ट बना दूँ तो mobility multiply by electric field. अब वी डी का जो फॉर्मूला होता है वो E into E capital E which is electric field divided by M into tau है, तो यानी mu is inversely proportional to M है। मास ज़्यादा तो मोबिलिटी कम, इन्वर्सली प्रोपोर्शनल है ना, इसलिए होल का मास ज़्यादा होगा तो मोबिलिटी उसकी कम होगी, मोबिलिटी कम होगी तो चल नहीं पाएगा अच्छा, तो अच्छा चार्ज कैरियर नहीं है, इसीलिए मार्केट में पीएनपी ट्रांजिस्टर के जो यूज़ होते हैं थोड़े कम होते हैं, राइट बच्चा। तो the final answer is NPN. बहुत अच्छा होता है, अच्छा होता है, बढ़िया होता है, लेकिन पीएनपी में काफ़ी दिक्कतें होती हैं, दिक्कतें नहीं होती, यूज़ होता है लेकिन कम यूज़ होता है। चलिए आगे बढ़ते हैं। तो यहाँ पर मैंने एक टेबल बनाया बच्चा, ताकि आपको अच्छे से समझ में आए कि ये जो एनपीएन ट्रांजिस्टर है और ये जो पीएनपी ट्रांजिस्टर है, इसके अंदर ये जो विभाग है, क्षेत्र है, सेक्शन है, emitter section, base section and collector section, उसमें ये क्यों इसकी साइज़ थोड़ी कम दिख रही है, इसकी साइज़ थोड़ी ज़्यादा दिख रही है, इसकी साइज़ बहुत ही कम है, तो उसको हम एक टेबल से समझेंगे। लेकिन उससे पहले कुछ चीज़ें समझिए। नाम से पता चल रहा है एमीटर सेक्शन, एमिट करने वाला सेक्शन, तो इट शुड बी लाइक जिसके अंदर ज़्यादा होगा तभी तो वो एमिट करेगा यार, मेरे पास ज़्यादा खाना होगा तभी तो मैं एमिट कर पाऊंगा। इसीलिए एमिटर हाईली डॉप्ड होता है, इसके अंदर इलेक्ट्रॉन्स ज़्यादा होते हैं। इलेक्ट्रॉन ज़्यादा क्यों है? क्योंकि एन डिपार्टमेंट है, तो इसके अंदर डोपिंग ज़्यादा कर दी जाती है। इंप्योरिटी ज़्यादा मिला दो तो डोपिंग ज़्यादा हो गई, और क्या, खेला खत्म, पैसा हजम, भौजी नाचा चमाचम। कंपैरिजन टू एमीटर, अगर आप ये वाला टर्मिनल देखें, यहाँ कलेक्टर लिखा है, कलेक्टर कलेक्ट करने वाला, ऑफकोर्स उसकी साइज बड़ी होगी तभी तो वो कलेक्ट कर पाएगा बॉस। एमीटर एमिट करने वाला, कलेक्टर कलेक्ट करने वाला, उसकी साइज बड़ी होगी तभी तो कलेक्ट कर पाएगा, इसलिए इसकी साइज बड़ी रखी जाती है। लेकिन इसके अंदर डोपिंग कंपैरिजन टू एमीटर कम होता है, लेस डॉप्ड होता है, मीडियम डॉप्ड कह दोगे ऐसा। और जो पी डिपार्टमेंट है, पी जिसको हम बेस कह रहे हैं, ये साइज में भी छोटा होता है और इसके अंदर डोपिंग भी कम होती है। तो अब यहाँ से पता चल जा रहा है कि सबसे ज़्यादा डोपिंग किसकी, तो एमीटर की, सबसे ज़्यादा साइज किसकी, तो कलेक्टर की, सबसे कम साइज किसकी, बेस की, सबसे कम डोपिंग किसकी, बेस की। यही सेम पीएनपी में होता है, फ़र्क सिर्फ इतना होता है कि पी में डोपिंग होल की ज़्यादा है, यहाँ पर कम है, ठीक है, साइज उतनी बड़ी, और एन में आपके इलेक्ट्रॉन्स ज़्यादा होंगे, बट वो छोटा भी, साइज में भी छोटा होता है और बीच में रहता है बेस। चलिए तो अब मैं इस टेबल को भर देता हूँ ताकि आपको अच्छे समझ में आ जाए और ये नोट्स आपके काम आ जाए। तो फिर से एक बार देख लेते हैं। डोपिंग में एमीटर हाईली डोप्ड होता है, बेस लेस, और आपका जो कलेक्टर होता है वो मीडियम, ठीक है। साइज के हिसाब से एमीटर मीडियम साइज का, स्मॉल आपका बेस है सबसे छोटा, और इसकी साइज बड़ी है, लार्ज, सबसे ज़्यादा। रेजिस्टेंस की बात करते हैं बच्चों, नाम से पता चल रहा है एमीटर में चार्ज कैरियर्स ज़्यादा हैं तो करंट ज़्यादा होगा, तो रेजिस्टेंस ऑफ कोर्स कम होगा, लेस। यहाँ पर चार्ज कैरियर ही बहुत कम है तो हाई, ठीक है। कलेक्टर में चार्ज कैरियर एमीटर से कम होता है बट बेस से ज़्यादा होता है, इसलिए आप इसको मीडियम कह सकते हो, इसका रेजिस्टेंस मीडियम होता है। देखो इसीलिए यहाँ पर ये जो बात लिखी है ना वो सच साबित होती हुई दिख रही है कि it's a transfer of resistor. तो यहाँ पर हाई रजिस्टर था, सॉरी यहाँ पर लो रजिस्टर था और यहाँ पर हाई रजिस्टर है, ठीक है, ट्रांजिस्टर। चलिए अब ट्रांजिस्टर का सिंबल देख लेते हैं। तो ट्रांजिस्टर को इस तरीके से सर्कल में डिनोट किया जाता है। अगर एनपीएन ट्रांजिस्टर है, पहली बात तो ये आपका बीच वाला जो रहता है जिस पर लाइन रहती है, ये जो लाइन आप देख रहे हैं वो आपका बेस रहेगा। फिर एक साइड का आपका कलेक्टर टर्मिनल रहता है, एक साइड का आपका एमीटर टर्मिनल रहता है। यहाँ पर भी वही चीज़, ये आपका बेस है, एक साइड का आपका कलेक्टर टर्मिनल, एक साइड का आपका एमीटर टर्मिनल पीएनपी ट्रांजिस्टर में। बट आप बोलेंगे सर दोनों सेम है, पता कैसे चलेगा? तो इसके लिए एक बहुत अच्छी ट्रिक है।
जब हम एनपीएन ट्रांजिस्टर की बात करें तो करंट हमेशा पी से एन की तरफ चलता है, पॉजिटिव से नेगेटिव। हालांकि ये एक लॉजिक है, सर्किट डायग्राम तो जो होते हैं वो लोग ऐसे ही निर्धारित कर देते हैं, बट उसके पीछे का एक लॉजिक है याद करने का कि करंट का डायरेक्शन पी से एन होता है, इसलिए मैं यहाँ पर ऐसे चला देता हूँ पी से एन नीचे की तरफ। तो ये एनपीएन ट्रांजिस्टर, वापस यहाँ पर ये एन, ये पी, ये आपका गलत पी एन पी होगा ना ये तो, जस्ट अ सेकेंड बच्चा लोग, हाँ तो ये है आपका पी, ये है आपका एन, ये है आपका पी, और करंट कहाँ से कहाँ चलता है, पी से एन चलता है। तो यहाँ पर एरो जो होगा ऐसे ऊपर की तरफ होगा, तो जब ऊपर की तरफ हो तो समझ जाइए पी एन पी, और अगर बेस से दूर जा रहा हो तो समझ जाइए वो क्या है, N P N transistor, right. चलो तो ये कॉन्सेंट्रेशन वाला भी हमने देख लिया कि किस में कितना ज़्यादा होता है, क्यों होता है वो भी बता दिया। अब पी एन पी और एन पी एन का सिंबल भी हमने देख लिया। अब हम आगे समझेंगे काम कैसे करता है transistor, working of NPN transistor and PNP transistor. बता रहा हूँ कसम से बच्चों, अगर एक समझ लिए अच्छे से तो आपको पीएनपी अपने आप आ जाएगा। बस अब यही एनपीएन ट्रांजिस्टर को थोड़ा बड़े साइज में बताया गया है ताकि आपको अच्छे से समझ में आए। अब एक बात हमेशा याद रखना कि ट्रांजिस्टर को अगर एक्टिवेट करना है, ट्रांजिस्टर को अगर ऑन करना है, तो एमीटर हमेशा, एमीटर जंक्शन हमेशा फॉरवर्ड बायस में होगा। किस में रहेगा एमीटर जंक्शन? हमेशा फॉरवर्ड बायस के अंदर। और जो कलेक्टर जंक्शन होगा वो हमेशा रिवर्स बायस में होगा। मैं जब ऑफलाइन में था तो मैं बहुत अच्छी ट्रिक देता था, अब ऑनलाइन में भी आपको ट्रिक देता हूँ। E F, A B C D E F, E के बाद एफ आता है, तो emitter junction should be in forward bias. N C R, गाँव में सी आर बहुत आते हैं, उत्तर प्रदेश में अगर रहते हो तो गाँव में सी आर भेड़िया का नाम सुने हो तो याद रखो C R. C for cat मतलब बिल्ली होता है, लेकिन यहाँ सी कलेक्टर जंक्शन है and R is reverse bias mode. तो अब सवाल ये उठता है कि सर एमीटर जंक्शन क्या है यहाँ पे? तो देखिए ये है आपका एन डिपार्टमेंट, ये है आपका पी डिपार्टमेंट, ये है आपका एन डिपार्टमेंट, जाहिर सी बात है। तो ये आपका हो गया एमीटर सेक्शन। मैं यहाँ पर थोड़ा से अलग कलर से लिखना चाहूँगा ताकि आपको क्लैरिटी मिले। अलग कलर मैं लेता हूँ ये, चलो तो ये है आपका एमीटर, ये है आपका बेस और ये है आपका कलेक्टर। जैसा कि आप साफ साफ देख रहे हैं कि एमीटर में डॉपिंग काफ़ी ज़्यादा है तो इलेक्ट्रॉन्स मेजोरिटी है। बेस में डॉपिंग भी कम होती है और बेस में आपका पी है यानी कि होल होगा, और अगेन एन पी एन यानी कलेक्टर में एन है तो इलेक्ट्रॉन्स होंगे, बट इसके अंदर डॉपिंग कम है comparison to emitter. But size आप देख सकते हैं कि इसकी साइज़ बड़ी है और होल की साइज़ सबसे छोटी है और एमीटर की साइज़ कलेक्टर से कम लेकिन बेस से ज़्यादा है। ये जो चीज़ हमने बनाई है ये क्या है? यही है जंक्शन। जंक्शन मतलब सेक्शन को अलग करना। तो एमीटर और बेस के बीच में ये जो लाइन आपको दिखाई दे रही है इसको ईजे नाम दे देता हूँ मैं ताकि आपको क्लैरिटी रहे, दैट इज एमीटर जंक्शन. यही फॉरवर्ड बायस में रहता है अगर ट्रांजिस्टर एक्टिवेट मोड में है तो। और यहाँ जो आप देख रहे हैं यहाँ से लेके यहाँ तक ये है आपका सीजे मतलब collector junction, should be in reverse bias.
C J collector junction should be in reverse bias. तो आइए चलिए इसको एक्टिवेट करते हैं। सर एक्टिवेट हो गया, नहीं ऐसे एक्टिवेट नहीं होगा, मुझे टर्मिनल देने पड़ेंगे। तो emitter junction should be in forward bias का मतलब है कि बच्चा लोग एन जो डिपार्टमेंट आपको दिख रहा है इस एन को हमें क्या देना होगा, प्लस देना होगा। नहीं, एन को माइनस देंगे और फिर प्लस देंगे दूसरे वाले को, पी को, जो कि बेस वाले टर्मिनल से है, ये रहा। तो पी आपका प्लस हो गया, एन आपका माइनस हो गया। सो दिस इज बेसिकली हमने ट्रांजिस्टर को फॉरवर्ड बायस दे दिया और इस बैटरी का नाम एमिटर साइड में, इसलिए हम ऐसा नाम दे देंगे वी ई ई। कोई मतलब नहीं होता इसका, but you are just giving the name ताकि आपको समझ पड़े चीज़ें। अब कलेक्टर जंक्शन को हमें रिवर्स बायस देना है। रिवर्स बायस देने का मतलब हमें एन को प्लस देना पड़ेगा, तो हमने एन को प्लस दे दिया, उसके जस्ट बाजू में हमने उसको माइनस दे दिया, सी की तरफ है इसलिए हमने इसका नाम दे दिया V C C battery. So basically V E E forward bias दे रहा है बैटरी और V C C reverse bias कर रहा है। इस बैटरी से होगा क्या बच्चा लोग कि ये टर्मिनल आपका माइनस दिख रहा है तो ये आपका माइनस होगा और कलेक्टर साइड का टर्मिनल प्लस होगा, यानी यहाँ के जो इलेक्ट्रॉन्स हैं एन डिपार्टमेंट के वो इस माइनस से रिपेल होंगे, और अगर वो रिपेल होंगे तो कूदी मार करके जंक्शन को पार करके, एमिटर जंक्शन को पार करके कहाँ जाएंगे, बेस में जाएंगे। अब जरा ध्यान दीजिए एक और चीज़, ईजे को मैंने छोटा बनाया है लेकिन सीजे को बड़ा बनाया है। क्यों? क्योंकि ईजे फॉरवर्ड बायस में था और फॉरवर्ड बायस में डिप्लेशन लेयर छोटा होता है। कलेक्टर जंक्शन रिवर्स बायस में है और ये डिप्लेशन लेयर बड़ा होता है। एक और चीज़ नोट करना कि इस माइनस यानी बैटरी के इस इम्पैक्ट में यहाँ के इलेक्ट्रॉन चलना शुरू कर दिए, तो अगर इलेक्ट्रॉन चलना शुरू कर दिए कहाँ के, एमीटर के, तो ऑफकोर्स इलेक्ट्रॉन करंट तो बनाएगा। तो एमीटर जंक्शन, एमीटर सेक्शन से जो इलेक्ट्रॉन गए होल की तरफ, पी की तरफ, उन्होंने करंट बनाया और वो करंट का नाम दिया गया एमीटर करंट। इसको हम आई ई से रिप्रेजेंट कर देते हैं। डायरेक्शन मैंने थोड़ा गलत कर दिया, जस्ट अ सेकेंड बच्चा लोग, इसको सही करते हैं। Yes, here is the direction of emitter current. Battery के प्लस से निकलेगा और बैटरी के माइनस में आएगा। This is emitter current. अब सवाल ये है यहाँ पे कि क्या एमीटर से जितने भी लोग चले, क्योंकि जाहिर सी बात है सबके सब चलना ही चाहेंगे क्योंकि यहाँ माइनस है, तो ये माइनस से ये सारे इलेक्ट्रॉन रिपेल हो रहे हैं, तो क्या सब लोग इस होल में आके बैठ गए? आंसर है नहीं। क्यों? क्योंकि होल की साइज छोटी है, बेस की साइज छोटी है, होल की संख्या कम है। तो ऐसा माना जाता है कि मात्र पाँच परसेंट लोग यहाँ बैठे, जो यहाँ से सौ परसेंट लोग चले हैं, बाकी नाइन्टी फाइव परसेंट कलेक्टर में चले जाते हैं। I repeat my sentence, emitter से निकलने वाले पाँच परसेंट इलेक्ट्रॉन बेस के होल में जाके सेट हो गए, लेकिन नाइन्टी फाइव परसेंट कहाँ चले गए? कलेक्टर जंक्शन के अंदर। Now try to understand, collector junction के अंदर ऑलरेडी इलेक्ट्रॉन्स बैठे थे, ये इलेक्ट्रॉन इस प्लस को देख के खुश हो रहे थे जो कि वीसीसी बैटरी की है। ऊपर से एक इलेक्ट्रॉन यहाँ पर आएगा तो इसके अंदर ऑलरेडी जो इलेक्ट्रॉन है वो दोनों एक दूसरे को रिपेल कर देंगे। I repeat my sentence, emitter से निकलने वाले इलेक्ट्रॉन जो कलेक्टर में गए और कलेक्टर में ऑलरेडी जो इलेक्ट्रॉन, इनके बीच में रिपल्सिव फोर्स लगा और ये इलेक्ट्रॉन यहाँ से खींचने की भी कोशिश कर रहा है। तो एक तरफ खुशी है बीसीसी के प्लस का और एक तरफ गम भी है इधर से धक्का खाने का। तो उधर से धक्का भी खा रहे हैं बट जाएंगे कहाँ, प्लस की तरफ ही जाएंगे। तो अब कलेक्टर में से इलेक्ट्रॉन चलने लगा तो वो लोग भी करंट बना देंगे और वो जो करंट बनाएंगे वो आपका V C, sorry, I C current है, जिसको हम कलेक्टर करंट कहते हैं। तो कलेक्टर करंट आईसी बैटरी के प्लस से निकलेगा और बैटरी के माइनस में आएगा। दो लोग तो बन गए। अब बचा बेस वाले डिपार्टमेंट से बनने वाला करंट। तो बच्चा बेस में कौन है, इलेक्ट्रॉन। पहले होल था बट अब इलेक्ट्रॉन है। और बेस देखिए ध्यान से, इससे भी कनेक्टेड है और इससे भी कनेक्टेड है, बट बेस में इनके होल में है कौन, इलेक्ट्रॉन। और इलेक्ट्रॉन किससे अट्रैक्ट होता है, ऑफ कोर्स प्लस से अट्रैक्ट होता है। तो इलेक्ट्रॉन ऐसे प्लस की तरफ जाएगा और बेस करंट ऐसे उल्टा बनेगा। ये तो आपको करंट इलेक्ट्रिसिटी में बताया गया है कि इलेक्ट्रॉन के अपोजिट डायरेक्शन में करंट चलती है, राइट। तो ये देखिए बन गया आपका बेस करंट आईबी। अब इस जंक्शन पर अगर आप किरचॉफ रूल्स लगाओ तो इनकमिंग करंट है आईई और आउटगोइंग करंट है आईबी प्लस में आईसी। क्या यहाँ पर एक बहुत अच्छा सा लॉजिक आपको क्लियर हुआ? This is the reason why emitter current is more than base and collector. In fact emitter current base और कलेक्टर का सम होता है, ज़्यादा ही होगा ऑफ कोर्स। तो ये है आपका working of transistor and specially for NPN transistor, right. चलिए अब आगे बढ़ते हैं, पीएनपी देखते हैं। पीएनपी और जल्दी समझ में आ जाएगा क्योंकि अगर आपने एनपीएन अच्छे से समझा तो पीएनपी तुरंत आ जाएगा। जैसा कि आप यहाँ देख पा रहे हैं कि पीएनपी में आपका ये जो एमीटर सेक्शन है, यहाँ पर मेजोरिटी होल है, कलेक्टर में मेजोरिटी होल है, लेकिन यहाँ पर इलेक्ट्रॉन है बेस में। हमें ट्रांजिस्टर को एक्टिवेट करना है तो एमीटर जंक्शन को किस में रखना चाहिए, फॉरवर्ड बायस में, यानी पी को मुझे प्लस देना है और इसको मुझे माइनस देना है। ये एमीटर के साइड है इसलिए बैटरी का नाम हम दे देते हैं वीईई, यहाँ बैटरी का नाम देते हैं वीसीसी, और इसे हमें रिवर्स बायस में रखना है, यानी पी टर्मिनल को मुझे क्या देना होगा, माइनस, और उसके अगेंस्ट वाले को मुझे देना होगा प्लस। अब जरा सोच करके देखो कि ये टर्मिनल प्लस हो गया, इस बैटरी के इम्पैक्ट में ये प्लस हुआ तो प्लस से होल रिपेल होगा, तो कहाँ जाएगा, ऑफ कोर्स बेस में जाएगा। ये छोटा इसलिए है क्योंकि फॉरवर्ड बायस है, लेकिन बेस में काफ़ी कम इलेक्ट्रॉन है तो 95% यहाँ चला जाएगा, राइट। तो अगर 95% यहाँ चला गया तो फिर ऑलरेडी यहाँ होल है, ये वाला होल जो आ रहा है उसको रिपेल कर रहा है और ये लोग खुश हो रहे हैं क्योंकि यहाँ पर बैटरी का माइनस है। तो इस माइनस से ये होल अट्रैक्ट हुआ, चलने लगा, करंट बना। तो करंट कैसे बनता है, बैटरी के प्लस से निकलता है, एमीटर करंट और बैटरी के माइनस में आ जाता है, ठीक है, राइट। ऑल राइट बच्चा लोग, और ये बैटरी के प्लस से कलेक्टर करंट चला, प्लस से निकल करके माइनस में आया, तो ये आपका हो गया आईसी। अब बेस में कौन है इस बार? होल है। पहले कौन था? इलेक्ट्रॉन, लेकिन अब कौन है? होल है। इलेक्ट्रॉन था, होल आकर के उसको दबा करके खा गया, तो होल है। अब यहाँ पर जो करंट है पीएनपी में मेजोरिटी होल की वजह से बन रही है, तो हम होल के डायरेक्शन को देखते हैं, क्योंकि होल पॉजिटिव होता है तो पॉजिटिव नेगेटिव से अट्रैक्ट होगा, राइट। तो ये होल ऐसे चलेगा और होल पॉजिटिव है, करंट की डायरेक्शन पॉजिटिव चार्ज के डायरेक्शन में ही होती है। इसका मतलब कि बेस इस बार ऐसे नीचे की तरफ आ रहा है, तो यहाँ से एक करंट आ रहा है, यहाँ से एक करंट आ रहा है और यहाँ से एक आई ई जा रहा है। That means what, at junction if you again observe the direction of current, again you will get IE is equal to IB plus में IC. So every time we are getting the same result of the emitter current is high than the base and collector, but the only difference is कि आपके पीएनपी में होल चलते हैं और आपके एनपीएन में इलेक्ट्रॉन्स चलते हैं। प्रोसेस इतना फास्ट होता है कि हमें आभास होता है होल चलते हैं, बट इन रियलिटी होल चलता नहीं। तो एनपीएन ट्रांजिस्टर भी हम समझ गए, पीएनपी ट्रांजिस्टर भी हम समझ गए। आगे बढ़ते हैं बच्चा लोग। चलिए अब हम देखेंगे कॉन्फ़िगरेशन ऑफ ट्रांजिस्टर। बेसिकली अब जो टॉपिक आ रहा है वो कुछ प्रैक्टिकल्स है, जिसे आप physics के लैब में परफॉर्म करोगे, जो कि एक सपना होता है <laughs> क्योंकि स्कूलों की हालत सारे टीचर्स की एक जैसी हो गई है कि सिलेबस ख़त्म करना है, ख़त्म करना है, कराते नहीं है बेचारे, बट हम करा रहे थे जब हम पढ़ा रहे थे 2018 में। अब यहाँ से आएंगे कुछ फॉर्मूले, और ट्रांजिस्टर के फॉर्मूले 6-7 होते हैं जहाँ से आते हैं आपके न्यूमेरिकल। हम आगे न्यूमेरिकल भी करेंगे, जेनर डायोड का भी करने वाले हैं। तो चलिए कंटिन्यू करते हैं। डायग्राम देख करके ना एक चीज़ यहाँ पर नोट डाउन करने की आवश्यकता है आपको कि यहाँ पर लिखा है कॉमन एमीटर, मतलब ट्रांजिस्टर एनपीएन पीएनपी के अलावा भी तीन और तरीके का हो सकता है, क्योंकि इसके तीन टर्मिनल हैं, एमीटर, बेस और कलेक्टर। अगर आप एमीटर को ग्राउंडेड कर दो तो आपका आउटपुट और इनपुट कौन होगा? कलेक्टर और बेस, ठीक है। तो इसको आप बोल देंगे कॉमन एमीटर। फिर जब आप बेस को ग्राउंडेड कर दो तो आपका आउटपुट कलेक्टर है, इनपुट आपका एमीटर है, इसको बोल दो कॉमन बेस। जब आप कलेक्टर को कॉमन कर दो यानी ग्राउंडेड कर दो तो आपका आउटपुट कौन है? आईई, और इनपुट कौन है? आईबी। इसे आप कह देंगे कॉमन कलेक्टर एमीटर। ज़्यादातर जो हमें पढ़ना है, जो आपके सिलेबस में भी है, इवन NEET के भी सिलेबस में है, BOARD के भी सिलेबस में, तो बहुत सारी ये ट्रांजिस्टर तो है ही नहीं, बट हम NEET पॉइंट ऑफ व्यू से पढ़ रहे हैं, तो हमें कॉमन एमीटर पढ़ना है, ठीक है। हालांकि कॉमन कलेक्टर और कॉमन बेस में क्या डिफरेंस है वो हम आगे अभी एक स्लाइड में आपको समझाएंगे, बट अभी देखते हैं कॉमन एमीटर ट्रांजिस्टर का कॉन्फ़िगरेशन, यानी कि इनमें कौन-कौन से फैक्टर काम करने वाले हैं, कौन-कौन से पैरामीटर्स आएंगे जिस पर हमें ध्यान रखना और जहाँ से अच्छे-अच्छे टॉपिक निकल करके आते हैं। तो चलिए डायग्राम समझाते हैं सबसे पहले आपको। ये है आपका एनपीएन ट्रांजिस्टर। कुछ चीज़ें मैंने छोड़ दी हैं, समय बचे इसलिए पहले से ड्रॉ किया है, कुछ चीज़ें छोड़ दी हैं ताकि यहाँ पर आपको समझाऊँ। अभी इसके अंदर बहुत सारी चीज़ें बाकी हैं। तो ये है आपका एनपीएन ट्रांजिस्टर। एनपीएन ट्रांजिस्टर है सर, तो फिर पी से एन नीचे की तरफ सिंबल होना चाहिए। चलो सिंबल नीचे की तरफ कर दिया। एनपीएन वो भी कॉमन एमीटर, यानी कि एमीटर वाला जंक्शन हमारा ग्राउंडेड है। अब आउटपुट डिपार्टमेंट ये हो गया और इनपुट डिपार्टमेंट ये हो गया, कलेक्टर साइड, ठीक है, और बेस साइड आपका इनपुट हो गया। अब एक चीज़ नोट करेंगे कि बेस और एमीटर के बीच में हमने यहाँ पर एक वोल्टामीटर लगाया है, बेस एमीटर के बीच में, इसलिए वीबीई नाम दिया, मतलब बेस एमीटर के बीच का वोल्टेज। ये आपका इनपुट डिपार्टमेंट और ये आपका output department. Who is the input voltage? VBE. Who is the output voltage? VCE, ये वाला VCE। Plus at the same time हमने यहाँ पर सीरीज में ना एक एमीटर लगा दिया है। यहाँ पर वोल्टामीटर था जो वोल्टेज माप रहा है, यहाँ पर एक एमीटर लगा है जो बेस करंट मापेगा, because this terminal is connected with the base. Again यहाँ पर भी हमने एक एमीटर लगाया है जो कि कलेक्टर करंट मापेगा, और साथ ही एक्सपेरिमेंट है। एक्सपेरिमेंट में इसलिए ये जो डायग्राम आप देख रहे हो इसको रिहोस्टेट बोलते हैं। प्रैक्टिकल आप देखेंगे physics लैब में आप जाएंगे तो एक स्लाइडर होता है, रेजिस्टेंस चेंज करते हैं, वेरिएबल रजिस्टर होता है एक लेंथ के बेसिस पे, रेजिस्टेंस चेंज होगा तो उस हिसाब से करंट चेंज होगा, करंट चेंज होगा तो उस हिसाब से वोल्टेज भी चेंज हो जाता है। यहाँ पर ये एक्सटर्नल सप्लाई के लिए मैंने छोड़ा है, एक्सटर्नल सप्लाई के लिए मैंने छोड़ा है, क्योंकि बच्चा ये ट्रांजिस्टर है, ट्रांजिस्टर को एक्टिवेट करना है तो A B C D E F emitter junction should be in forward bias. तो ये वाला है मेरा एमीटर जंक्शन फॉरवर्ड बायस, मतलब ये है आपका पी, पी को देना चाहिए प्लस और उसके रेस्पेक्ट में दूसरा वाला हो गया माइनस। क्योंकि एमीटर साइड में है इसलिए हम इसका नाम दे देते हैं, बेस साइड में है इसका नाम हम वी बी बी भी दे सकते हैं, बेस एमीटर के बीच में तो वी डबल बी। और ये कलेक्टर साइड है, ठीक है, स्क्रीन पर आप देख पा रहे हैं, ये एन है तो कलेक्टर जंक्शन को रिवर्स बायस है, यानी एन को मुझे प्लस देना होगा, ये मैंने दे दिया प्लस और उसके रेस्पेक्ट में दूसरा माइनस, क्योंकि ये कलेक्टर साइड में है इसलिए हम इसको दे दे रहे हैं वी सी सी। अच्छा वी बी बी क्या है? वी बी बी, बी बी, दो ही बार बोलना था वी बी। तो वी डबल बी एक वो बैटरी है जो ट्रांजिस्टर को फॉरवर्ड बायस में रख रही है, और वी डबल सी वो बैटरी है जो ट्रांजिस्टर को रिवर्स बायस में रख रही है। अगर आपको नहीं दिखाई दे रहा हो तो मैं अपने जादू दिखा करके इसको थोड़ा सा पीछे करता हूँ, देखिए ये हम थोड़ा सा अंदर ले आते हैं, जादू हो गया, राइट। चलो तो ये खास बात है आईपैड की। Cool, now we can observe कि इनपुट वोल्टेज VBE है और आउटपुट वोल्टेज VCE है। इनपुट करंट आपका IB है, आउटपुट करंट आपका IC है। ये forward bias voltage, reverse bias voltage. बच्चा कैरेक्टरिस्टिक का मतलब होता है एक्सपेरिमेंट। एक्सपेरिमेंट दो तरीके से किया जाएगा। यहाँ पर इस डायग्राम में एक होगा इनपुट के बीच में रिलेशन लाना, यानी कि VBE और IB के बीच में रिलेशन लाना, और एक होगा आउटपुट कैरेक्टरिस्टिक यानी VCE और IC के बीच में रिलेशन लाना। जब हम इनपुट कैरेक्टरिस्टिक की बात कर रहे हैं तो उस वक्त हमें आउटपुट में छेड़खान नहीं करना है, इसीलिए हम आउटपुट में एक फिक्स वोल्टेज ले लेंगे जिसे हमने कांस्टेंट कर दिया। एक्सपेरिमेंट आप करें, करोगे तो रिहोस्टेट को किसी एक वैल्यू पर ला करके छोड़ दो और नोट कर लो वीसीई कितना है। यहाँ से हमने मान लिया वीसीई 6 वोल्टेज, कुछ भी एग्जाम्पल के तौर पर। और फिर अब आप क्या करोगे कि रिहोस्टेट नंबर 1 को ऊपर नीचे करोगे, स्लाइड को ऊपर नीचे करोगे, स्लाइड को ऊपर नीचे करोगे तो यहाँ वोल्टमीटर एमीटर में आपको अलग-अलग चेंजेस दिखाई देंगे। अब आपने क्या किया है, वीसीई को कांस्टेंट करके स्लाइडर ऊपर नीचे करके आप वीबीई को चेंज कर रहे हो, अकॉर्डिंगली आप आईबी को ऑब्जर्व कर रहे हो, तो एक ग्राफ मिल जाएगा अलग-अलग रीडिंग्स पे। वो ग्राफ इस तरीके का आता है। थोड़ा सा दिमाग लगाओ बच्चा, तो ये ग्राफ आपको फॉरवर्ड बायस कैरेक्टरिस्टिक की तरह ही लगेगा, और है भी वही। क्यों? क्योंकि यहाँ पर जो आपका इनपुट है वो फॉरवर्ड बायस मोड पर ही रखा गया है एमीटर जंक्शन। इसीलिए बच्चा लोग जब हम एक वीसीई को कांस्टेंट करके आईबी वर्सेस वीबीई देखते हैं तो शुरुआत में तो हमें करंट जीरो मिला because of potential barrier से कम आपने वोल्टेज दिया, फिर सडनली किसी एक पर्टिकुलर वैल्यू पे ये बढ़ना स्टार्ट हुआ जिसे आप कट इन वोल्टेज कहते थे, राइट। समझने वाली बात यह है कि अगर मैं स्लाइडर को चेंज करके वीसीई को बदलूं, मतलब 10 वोल्टेज से मैं 20 वोल्टेज करूं, तो देखिए मेरा जो आ, क्या बोलते हैं इसको, बैरियर वोल्टेज है, पोटेंशियल बैरियर है, या जो थ्रेशोल्ड वोल्टेज है, कट इन वोल्टेज है, वो थोड़ा और आगे बढ़ जाता है। इसको थोड़ा फील करते हैं, मजा आएगा। हुआ ये कि जब आपने वीसीई 20 वोल्टेज कर दिया, राइट, अगर आपने यहाँ पर आउटपुट वोल्टेज वीसीई को 20 वोल्टेज कर दिया, तो 20 वोल्टेज वीसीई का मतलब है कि आईसी भी तो बढ़ा। आईसी बढ़ने का मतलब है बच्चा टर्मिनल तीनों सब मिले हुए हैं, ये सब मिले रहते हैं। आईसी बढ़ रहा है मतलब कि बेस करंट भी बढ़ा होगा, और अगर बेस करंट बढ़ गया है इसका मतलब है कि ज़्यादा से ज़्यादा एमीटर के इलेक्ट्रॉन यहाँ पर आए, ज़्यादा से ज़्यादा एमीटर के इलेक्ट्रॉन यहाँ पर आए मतलब कोवेलेंट बॉन्ड और टूटे, कोवेलेंट बॉन्ड और टूटे। इसका क्या मतलब हुआ? इसका मतलब ये है कि आपका जो डेप्लेशन बैरियर है वो थोड़ा सा और बड़ा हो गया। कोवेलेंट बॉन्ड टूटने का क्या मतलब है? डेप्लेशन लेयर बड़ा ही होगा, तभी तो इलेक्ट्रिक फील्ड बढ़ेगी यार। और अगर डेप्लेशन लेयर बढ़ गया तो डेप्लेशन लेयर बढ़ गया, इसका मतलब है कि वीबी बढ़ गया, क्योंकि V is equal to E D, और अगर वीबी बढ़ गया तो इसका मतलब ग्राफ आपको ऐसा ही तो मिलेगा। It's simple. फिर से रिपीट करता हूँ, एक एक स्टेप को ध्यान से सुनो, वीडियो को रोक करके पूरे लाइन को सुनने के बाद इमेजिन करना, then you will understand. सारी चीजें मिली हुई है।
हमने आउटपुट वोल्टेज बढ़ाया, 10 से 20 कर दिया, ठीक है। हमने जब 10 से 20 आउटपुट वोल्टेज किया वीसीई, तो आईसी बढ़ गया। अब आईसी बढ़ा, इसका मतलब बेस करंट बढ़ेगा ही। बेस करंट बढ़ा इसका मतलब है कि एमीटर से कूद के इलेक्ट्रॉन बेस में आए, फिर आईसी में चले गए। कुछ कुछ लोग आईसी पाँच परसेंट बेस में बैठे, बाकी नाइन्टी फाइव परसेंट वहाँ चले गए। तो अब इसका मतलब है कि एमीटर में अगर इलेक्ट्रॉन बढ़े, इसका मतलब क्या है कि डोपिंग बढ़ गई, सिंपल, मतलब कि इलेक्ट्रॉन्स बढ़ गए आपके किसके अंदर, एन डिपार्टमेंट के अंदर, जो आपका एमीटर सेक्शन है। इसका मतलब है कि डेप्लेशन लेयर बढ़ा हो गया। अगर डेप्लेशन लेयर बढ़ा हो गया, बड़ा हो गया मतलब बड़ा हो गया, डेप्लेशन लेयर अगर बड़ा हो गया, जाहिर सी बात है यार पोटेंशियल बैरियर बड़ा होगा, क्योंकि V is equal to E D होता है और पोटेंशियल बैरियर ज़्यादा है, तो इसका मतलब क्या हुआ, पोटेंशियल बैरियर ज़्यादा हुआ कि मतलब जो पहले 0.6 वोल्टेज पे हमें करंट मिल जाता था वो 0.10 वोल्टेज पर मिलेगा। सिलिकॉन था तो 0.7 पे था, लेकिन अब और आप बड़ा कर रहे हो because of this output voltage. और बढ़ा दीजिए, ग्राफ आपको ऐसा मिल जाएगा, ये ऐसे, ये सब आपके आ सकते हैं बच्चा लोग असर्शन रीजन के अंदर क्वेश्चन, ठीक। तो ये इनपुट कैरेक्टरिस्टिक हो गया। इसी के अंदर अगर हम आउटपुट कैरेक्टरिस्टिक की बात करें, अब तुम्हें इनपुट समझ में आया तो आउटपुट भी तुरंत समझ में आएगा। तो आउटपुट कैरेक्टरिस्टिक का मतलब हुआ कि आउटपुट वीसीई और input sorry output output VCE और आउटपुट करंट आईसी के बीच में रिजल्ट। यहाँ हम किसके बीच में रिजल्ट देख रहे थे, वीबीई और आईबी के बीच में रिजल्ट। बट यहाँ पर आपको इनपुट को कांस्टेंट करना पड़ेगा और इनपुट में बेस को कांस्टेंट कर देते हैं। तो अब रिहोस्टेट वन की सहायता से ऊपर नीचे करके एक बार रीडिंग देख लो कि आईबी कितना है, उसके बाद इसको ऊपर नीचे करो तो ये वीसीई चेंज होगा, अलग अलग वीसीई पे अलग अलग आईसी, एक ग्राफ मिल जाएगा, वो आउटपुट कैरेक्टरिस्टिक है। ध्यान से समझना, ये रिवर्स बायस मोड पर था, कौन, ये डिपार्टमेंट। तो रिवर्स बायस मोड पे आपको ग्राफ याद है कुछ इस तरीके का था, रिवर्स बायस मोड पे ये ऐसा था, ये आपका आई था, ये आपका वी था, इसी को उल्टा कर दीजिए। एक बार फिर से बताता हूँ क्योंकि थोड़ा सा स्क्रीन पर इधर हो गया। ये रिवर्स बायस मोड है, आउटपुट सेक्शन। रिवर्स बायस में रिवर्स बायस कैरेक्टरिस्टिक आपको याद आया, कुछ इस तरीके का ग्राफ था, ये वी था, ये आपका आई था, इसको उल्टा कर दीजिए, आई को ऊपर कर दीजिए, वी को नीचे कर दीजिए, देखिए ऐसे ही ग्राफ आएगा। ठीक क्या हूँ। तो आई और वी होता क्या है कि रिवर्स बायस मोड सिचुएशन के अंदर करंट हमें कांस्टेंट मिलती है। ये करंट कांस्टेंट क्यों मिल रही है? Because of minority charge carrier, पढ़ चुके हो रिवर्स बायस कैरेक्टरिस्टिक में। बट यहाँ ट्रांजिस्टर में नया खास बात क्या आ गया कि आप अलग अलग बेस के करंट को कांस्टेंट करके अलग अलग आईसी अचीव कर सकते हो। अगर बेस करंट 20 माइक्रो एम्पियर था तो आईसी 2 मिली एम्पियर पे कांस्टेंट हुआ।
जैसे ही मैं बेस करंट को 40 माइक्रो एम्पियर करूंगा, यहाँ इस रियोस्टेट को चेंज करके यहाँ पे ऊपर नीचे करके मैं रीडिंग ला रहा हूँ 40 माइक्रो एम्पियर। फिर मैं एक्सपेरिमेंट किया तो एक्सपेरिमेंट में क्या पता चला कि जब हम बेस करंट बढ़ा देते हैं तो जो आईसी पहले 2 मिली एम्पियर पे कांस्टेंट हो गई थी वो अब थोड़ी और ऊपर जा करके देखो यहाँ पर वीसी बढ़ा रहे हो, बढ़ा रहे हो, बढ़ा रहे हो, बढ़ा रहे हो, करंट बढ़ रहा है, बढ़ रहा है, बढ़ रहा है, बढ़ रहा है, लेकिन फिर उसके बाद कांस्टेंट हो गया। अब आप कितना ही बढ़ाइए ये अभी भी कांस्टेंट ही है 4 मिली एम्पियर। ये सब क्यों हो रहा है? Because of saturation current. इसे ट्रांजिस्टर बहुत खास हो जाता है। नॉर्मल पीएन जंक्शन डायोड में एक बार करंट कांस्टेंट हुआ तो हो गया, बट ट्रांजिस्टर में आप क्या खास बात है ट्रांजिस्टर की कि आप अलग अलग बेस करंट को बढ़ाते रहिए। अब जब लॉजिक सोचो बच्चा, बेस करंट मतलब कौन डिपार्टमेंट, बीच वाला डिपार्टमेंट। आप बेस करंट का मुंह खोल दिए, टंकी खोल दिए, टंकी बीच में है, एमीटर, बेस और कलेक्टर। आप कह रहे हो कि बेस करंट पहले 20 था, अब 40 हो गया। अरे बेस करंट बढ़ गया यार। अब बेस करंट बढ़ गया इसका मतलब क्या है? जाहिर सी बात है कि एमीटर से ज़्यादा लोग यहाँ पर नहीं आ सकते, लेकिन कलेक्टर में तो जाएंगे, तो कलेक्टर का करंट बढ़ेगा, बट बढ़ता रहेगा ऐसा नहीं है, कांस्टेंट हो जाएगा थोड़ी देर के बाद। किसकी वजह से? सैचुरेशन करंट की वजह से। तो ये देखिए कांस्टेंट हो गया। फिर आप इसका मुंह थोड़ा और खोल दीजिए बेस का, टंकी खुल गई, एमीटर से ज़्यादा लोग आए, बड़ी टंकी की कैपेसिटी इतनी नहीं है, बट सब कलेक्टर में, कलेक्टर में चले गए। तो 60 माइक्रो एम्पियर बेस करंट पर मेरा, अ, कलेक्टर करंट 6 मिली एम्पियर है। Got my point? तो ये है आपका आउटपुट कैरेक्टरिस्टिक। अब यही एक्सपेरिमेंट से इनपुट कैरेक्टरिस्टिक और आउटपुट कैरेक्टरिस्टिक से बच्चा हमें कुछ फॉर्मूले निकलते हुए दिखाई दे रहे हैं। जैसे सबसे पहले इनपुट रेजिस्टेंस, रेजिस्टेंस का फॉर्मूला होता है वोल्टेज अपॉन में करंट। तो इनपुट है तो इनपुट में कौन था, वी बी ई अपॉन में आई बी, ये आपका हो गया इनपुट रेजिस्टेंस। कितना simple. Output resistance, output voltage कौन है, वी सी ई, और आउटपुट करंट कौन है, आई सी। लीजिए answer. Current gain, it's a very important point. Current gain, common emitter, emitter common है तो आउटपुट कलेक्टर है, इनपुट आपका बेस है, तो ये आपका हो गया डेल्टा में आई सी अपॉन में डेल्टा में आई बी। याद रखिएगा करंट गेन को बीटा से रिप्रेजेंट करते हैं, specially for common emitter. Next आता है ट्रांसकंडक्टेंस, नाम से पता चल रहा है ट्रांसकंडक्टेंस। जस्ट अ सेकेंड बच्चा लोग, पैर की मूछ अभी भी जान मार देती है मेरी। ठीक है, नॉर्मली कंडक्टेंस, कंडक्टिविटी जो होता है रेजिस्टेंस का अपोजिट होता है, वी बाई आई रेजिस्टेंस, तो कंडक्टेंस जो होता है आई बाई वी। ट्रांजिस्टर का आई बाई वी, इसीलिए ट्रांजिस्टर का कंडक्टेंस, इसलिए ट्रांसकंडक्टेंस कहा जाता है। तो आउटपुट अपॉन में इनपुट लेते हैं, डेल्टा आई सी अपॉन में delta V B E. It's a very important transconductance formula. इसको जी एम से रिप्रेजेंट करते हैं बच्चा, not good morning but G M से रिप्रेजेंट किया जाता है। कुछ ये इंजीनियरिंग के टर्म्स हैं जो आपके NEET में इंपॉर्टेंट माना जाता है। फिर वोल्टेज गेन, वोल्टेज गेन का मतलब क्या हुआ, जैसे गेन वर्ड कहीं पर भी आ जाए तो समझ जाइए आउटपुट अपॉन में इनपुट। यहाँ पर वोल्टेज गेन कह रहा है, इसका मतलब है कि आउटपुट वोल्टेज V C E upon में वी बी ई, ये आपका हो गया वोल्टेज गेन। तो ये कुछ पांच फॉर्मूले हैं जहाँ से क्वेश्चंस बहुत अच्छे खासे आते हैं। हम अभी आगे ये पूरा टॉपिक कवर करने के बाद क्वेश्चन भी करने वाले हैं, सो कंटिन्यू करते हैं। चलिए अब आएगा एप्लीकेशन ऑफ ट्रांजिस्टर। जब मैं ट्रांजिस्टर की शुरुआत किया तब मैंने आपसे एक बात कही थी कि ट्रांजिस्टर बेसिकली एम्पलीफायर के तरीके से यूज़ होता है, मतलब कि ये आपके इंटेंसिटी है, आप जो बोल रहे हैं, लेकिन ट्रांजिस्टर इसको इतना बड़ा कर देगा, एम्पलीट्यूड बढ़ा देगा, इंटेंसिटी बढ़ा देगा। वो कैसे बढ़ाता है समझते हैं। तो पहले तो ये डायग्राम देखो, एन पी एन ट्रांजिस्टर है, राइट। बेस आपको दिख रहा है, एमीटर आपको दिख रहा है, और ये कॉमन एमीटर एम्पलीफायर है। एमीटर को ही कॉमन करके ज़्यादातर पढ़ा जाता है। तो बेसिकली ये एन हुआ, ये आपका पी हुआ, ये आपका एन है, तो एरो नीचे की तरफ जाएगा, तो एन पी एन ट्रांजिस्टर हो गया। यहाँ पर आर सी यानी कि कलेक्टर साइड का रेजिस्टेंस, इसको लोड रेजिस्टेंस भी आप कह सकते हो। यहाँ पर आपको आउटपुट मिलेगा और ये जो है आपका R B that is base side का रेजिस्टेंस, और एमीटर जो है आपका ग्राउंडेड तो है ही। तो बच्चा अब क्योंकि मुझे इसे एक्टिवेट करना है ट्रांजिस्टर को, तो emitter junction should be in forward bias. ये एमीटर बेस वाला जो है आपका एमीटर जंक्शन है। अब अगर ये फॉरवर्ड बायस है, इसका मतलब है कि बी यानी कि पी, पी को मतलब मुझे देना होगा प्लस, उसके रेस्पेक्ट में दूसरा वाला हो जाएगा माइनस। बेस के साइड है इसलिए हम इसको नाम दे देते हैं V B B, base supply voltage. अच्छा, एक और यहाँ पर है कि बेस और एमीटर के बीच का जो वोल्टेज है, जिसको आप इनपुट वोल्टेज कह रहे थे वी बी ई, जहाँ पर आपने कॉन्फ़िगरेशन में, ट्रांजिस्टर कॉन्फ़िगरेशन में क्या लगाया था, एक एमीटर लगाया था। अब सर्किट को आसान करने के लिए बेस और एमीटर यहाँ के जगह यहीं पर रिप्रेजेंट कर दे रहे हैं, ठीक है। चलो ओके, उसी तरीके से यहाँ पे आप देखिए तो कलेक्टर और इसके बीच में एक हम दे देते हैं वी सी ई, कलेक्टर और एमीटर के बीच का, राइट। ओके, तो होता ये है बच्चा लोग, अच्छा कलेक्टर जंक्शन का तो मैं रिवर्स बायस किया ही नहीं। कलेक्टर जंक्शन को मुझे रिवर्स बायस करना है तो सी वाले की तरफ एन है तो एन को मुझे प्लस देना होगा, उसके रिस्पेक्ट में दूसरा वाला माइनस हो जाएगा कलेक्टर साइड में, इसलिए हमने इसको कह दिया वी सी सी। बहुत ध्यान से देखना, पहले इसका थियरी समझते हैं, एक इंपॉर्टेंट पॉइंट। जिस सिग्नल को मुझे एम्पलीफाई करना है, जाहिर सी बात है कि जैसे मैं ये माइक से मैं बोल रहा हूँ, आपको बहुत तेज़ी से सुनाई दे रहा है, तो ये माइक का ही इनपुट सेक्शन हुआ, करेक्ट। तो मैं बोलूँगा इनपुट सेक्शन में ही। तो जिस सिग्नल को हमें एम्पलीफाई करना है उस सिग्नल को बेस और एमीटर के बीच में लगाया जाता है। सिग्नल, इंटेंसिटी, वोल्टेज। मैंने को जो भी वोल्टेज को बड़ा करना है, माइक में मुझे जो भी बोलना है वो इनपुट ही साइड होगा। तो जिस सिग्नल को हमें एम्पलीफाई करके देखना है, बड़ा करना है, उसको हम बेस और एमीटर के बीच में ऐड करते हैं। जरा सोचिए कि क्या इस सिग्नल वोल्टेज के आ जाने से वी बी ई बढ़ जाएगा? ऑफ कोर्स बढ़ जाएगा यार।
क्योंकि यहाँ पर वोल्टेज आ गया ना, इंटेंसिटी के फॉर्म में कुछ वाइब्रेशन आए। पहले नॉर्मल था सब कुछ, वी बी बी ये इसके बराबर था, लेकिन जैसे ही ये सिग्नल वोल्टेज आया तो जाहिर सी बात है वोल्टेज और ऐड हो गया इस लाइन में। अगर वोल्टेज इस लाइन में ऐड हो गया तो कलेक्टर करंट बढ़ जाएगा, बैटरी के प्लस से चल करके माइनस में चल देगा बेस करंट, तो कलेक्टर करंट नहीं सॉरी बेस करंट बढ़ जाएगा, आई बी बढ़ जाएगा। अगर आई बी बढ़ गया, I B basically micro ampere के फॉर्म में बढ़ता है क्योंकि वो छोटा सा होता है, तो अगर बेस करंट बढ़ा है बच्चा लोग तो कलेक्टर करंट भी बढ़ जाएगा। कलेक्टर करंट का डायरेक्शन बैटरी के प्लस से माइनस, यानी ये रहा आपका आईसी इस तरीके से। क्यों ऐसा हुआ? अब एक ग्राफ पर चलो, इस ग्राफ को देखो, आउटपुट कैरेक्टरिस्टिक वाले को। बेस करंट हमारा 20 से 40 माइक्रो एम्पियर हुआ, तो डेल्टा आईबी कितना है? 40 माइनस बीस यानी कि 20 micro ampere. But delta IC कितना हुआ, ये देखिए 2 मिली एम्पियर। तो बीटा कितना है, करंट गेन, तो बीटा है आपका डेल्टा आईसी अपॉन में delta IB, two into ten raise to minus three upon में twenty into ten raise to minus में सिक्स, कितना हुआ ये 200। इसका मतलब कि जो डेल्टा आईसी है वो है beta delta IB. Wow, this is very interesting line. आप इस चीज को समझिए कि अगर बेस करंट में माइक्रो एम्पियर का चेंज हुआ, जो कि माइक्रो ही हो सकता है, तो कलेक्टर में मुझे मिली एम्पियर का चेंज दिख रहा है और वो भी बीटा टाइम्स, यानी बीटा 200 है। तो अगर यहाँ पर 2 मिली एम्पियर था तो 2 milli ampere multiply by 200 times मेरा आईसी बढ़ गया। पहली बात ये आपके दिमाग में फिट होनी चाहिए कि यार सर अगर हमने यहाँ पर सिग्नल लगाया तो आईबी बढ़ गया, आईबी बढ़ गया तो आईसी भी बढ़ जाएगा। आईबी में चेंज होने वाला या बढ़ने वाली बात माइक्रो एम्पियर में है तो आईसी में वो मिली एम्पियर में होगा और वो बीटा टाइम्स बढ़ जाएगा। जाहिर सी बात है कि अगर आईसी बढ़ जाएगा तो यहाँ पर आरसी के अक्रॉस में आईसी बढ़ जाएगा तो आरसी के अक्रॉस में output V is equal to IC multiply by RC भी बढ़ जाएगा, और अगर वो बढ़ गया तो इंटेंसिटी बढ़ गई। तो ये है आपके ट्रांजिस्टर का एज अ एम्पलीफायर काम करने का अपना तरीका। फिर से रिपीट करता हूँ, ध्यान से सुन लो, ग्राफ को समझाया, थोड़ा सा वीडियो को पीछे करके देखना, थियोरेटिकल पॉइंट ऑफ व्यू से समझाता हूँ। आईबी बढ़ जाता है क्योंकि सिग्नल हमने जो भी बोला माइक में वो आया तो सिग्नल बढ़ गया, आईबी बढ़ा तो आईसी भी बढ़ेगा क्योंकि beta is equal to IC upon IB. IC milli ampere के फॉर्म में बढ़ता है, ऊपर से बीटा उसके साथ मल्टीप्लाई हो गया। जितना ज़्यादा आप बीटा चेंज करेंगे, ट्रांजिस्टर जितना बड़ा होगा, जितना ज़्यादा अच्छा खासा वाला बीटा वाला ट्रांजिस्टर होगा, क्योंकि मार्केट में अलग अलग इफिशियंसी के ट्रांजिस्टर होंगे, जिसका ज़्यादा बीटा होगा वो उतना अच्छा एम्पलीफायर होगा। तो जे बी एल का जो साउंड बॉक्स होता है वो काफ़ी अच्छा होता है, तो उसके अंदर ट्रांजिस्टर अच्छा क्वालिटी का लेंगे, मतलब बीटा ज़्यादा होगा, है ना। तो आईसी बढ़ जाता है, आईसी बढ़ने से यहाँ पर आउटपुट में आपको वोल्टेज भी बढ़ता हुआ दिखाई देगा। अब इसको हम थोड़ा सा न्यूमेरिकल फॉर्म में कवर करते हैं कि कैसे इसके क्वेश्चन बन सकते हैं। तो देखिए हमें इनपुट सेक्शन दिखाई दे रहा है बच्चा, ये हमारा इनपुट सेक्शन है और ये हमारे लिए आउटपुट सेक्शन है। चलिए इनपुट सेक्शन में हम लगा देते हैं किरचॉफ रूल्स। सबसे पहले जो हमारा वी बी था वो आपके वी बी ई के बराबर ही था जब शुरू में सिग्नल नहीं था तब, ये नहीं है तब वी बी बी इसके पैरेलल में ये मतलब इक्वल है। बट क्योंकि जब सिग्नल वोल्टेज आ गया तो V B B plus V S, तो हमारे वी बी ई के अंदर ना चेंजेस आ गया। कितना चेंजेस आया नहीं पता, तो मैंने डेल्टा वी बी ई लिख दिया। अब ये आपका वी डबल बी इसके साथ कटा, तो V S is equal to delta V B and then E, right. Input resistance का फॉर्मूला हमारे पास में है बच्चों, that is what delta V B E upon में डेल्टा आई बी, यानी delta V B E is equal to R I into delta I B, या फिर V S is equal to R I and then delta I B. ये इक्वेशन नंबर वन रखते हैं इसको। चलिए अब आउटपुट सेक्शन में चलते हैं। तो आउटपुट सेक्शन में आप देखो किरचॉफ रूल लगाओगे तो माइनस से प्लस यानी plus V C C, current ऐसे चल रहा है तो ये प्लस ये माइनस माइनस की मतलब कि माइनस में I C into R L आइए, तो वी सी सी माइनस में I C into R L minus में V C E at the end equals to zero. Sir ये माइनस वी सी कैसे आया? तो देखो माइनस से प्लस वी सी ई, करंट कैसे चल रहा है, जहाँ से एंट्री लेता है वो प्लस, जहाँ से निकलता है वो माइनस, तो प्लस वी सी सी माइनस में आई सी आर एल, और फिर आप ऐसे आए तो लास्ट में आप एन पी और एन डिपार्टमेंट की तरफ हो, तो ये जो वी सी ई है वो माइनस हो जाएगा। फिर से बोलता हूँ एन पी और ये एन, तो ये आपका माइनस है, तो आप ऐसे आए लास्ट में माइनस की तरफ आए तो माइनस में वी सी, क्योंकि यहाँ का वोल्टेज भी लेना होगा तो माइनस में वी सी ई, ये रहा इक्वेशन। तो इसको हम सॉल्व करेंगे तो V C C is equal to क्या हो जाएगा, that is going to be your I C R L plus में वी सी ई। बच्चा हम चेंज की बात करें तो हम यहाँ पे लिखेंगे delta V C C is equal to delta I C into R L plus में डेल्टा वी सी ई। मैं यहाँ पर लिखने जा रहा हूँ zero is equal to delta I C into R L plus में डेल्टा वी सी ई। इसको ओपन करिए थोड़ा सा, तो delta V C E is equal to minus में delta I C and then R L. अब कौन बताएगा कि यहाँ पर ज़ीरो क्यों हुआ?
वीसीसी क्या है? कलेक्टर सप्लाई वोल्टेज, जो कि रिवर्स बायस वोल्टेज था। वो तो एक्सटर्नल बैटरी है ना, उसको तो आपने जो लगा दिया लगा के छोड़ दिया, अंदर चेंज हो रहा है वीसीई और वीबीई में, तो वीसीसी ठीक है, बट डेल्टा वीसीसी क्या होगा? जीरो हो जाएगा, because there is no change. पहले भी 10 था, बाद में भी 10 है, 10 माइनस 10 कितना हुआ? जीरो हो गया। और ये है आपके आउटपुट वोल्टेज में होने वाला change, which is minus delta I C and then R L. अब यहाँ से एक चीज़ निकल करके आएगी और वो है वोल्टेज गेन। आइए देखिए, तो अगर हम वोल्टेज गेन निकालें तो ये है आपका डेल्टा वी सी ई अपॉन में delta V B E which is minus में delta I C into R L, और जो वी बी ई था वो क्या था? R I delta I B, तो delta I B into R I. बच्चा लोग, बच्चा लोग, बच्चा लोग, ये जो आई सी अपॉन आई बी है वो बीटा है, यानी कि फॉर्मूला निकल के आ रहा है minus beta R L upon में R I. This is voltage gain. अगर आपसे वोल्टेज गेन फॉर एम्पलीफायर पूछ ले तो आपको ये इक्वेशन लगाना है। इसके साथ ही साथ ये क्वेश्चन भी पूछ सकता है पावर गेन, तो आइए हम आपको पावर गेन पे भी लेके चलते हैं। तो पावर गेन का मतलब हुआ आउटपुट पावर अपॉन में इनपुट पावर, और पावर का फॉर्मूला क्या होता है? वोल्टेज मल्टीप्लाई बाई करंट। तो output voltage which is delta V C E into delta I C upon में delta V B E and then delta I B. बच्चा लोग ये चीज़ क्या है? वोल्टेज गेन, जिसका फॉर्मूला क्या आया? माइनस में बीटा आर एल अपॉन में आर आई, और delta I C upon delta I B already beta होता ही है, तो माइनस में beta square R L upon में R I. This is your formula of power gain, इसको ए पी से रिप्रेजेंट करते हैं। लीजिए, तो वोल्टेज गेन पूछे तो minus beta R L upon R I, और अगर पावर गेन पूछ ले तो माइनस में beta square R L upon में आर आई। It's done. तो ये था आपका कहानी ट्रांजिस्टर एज एन एम्पलीफायर। अब एक और है आपके NEET के सिलेबस में, that is transistor as a switch. बहुत सिंपल समझाते हैं। सबसे पहले अगर हमें स्विच ट्रांजिस्टर की तरीके से काम करता है, ट्रांजिस्टर एज अ स्विच काम करता है, समझने के लिए पहले नॉर्मल स्विच समझो क्या होता है। नॉर्मल स्विच क्या होता है बच्चा? स्विच को हम चालू करते हैं, करंट चालू हो जाता है। स्विच को हम बंद करते हैं, करंट बंद हो जाता है। स्विच को जब हम चालू करते हैं करंट चलता है, इसका मतलब है कि स्विच ने जीरो रेजिस्टेंस ऑफर किया, नेग्लिजिबल रेजिस्टेंस, जीरो कभी होता नहीं है। बट अगर स्विच ऑन है, मतलब कि वो टकटुक वाला बटन यार, स्विच चालू करते हैं करंट चल जाता है, स्विच को बंद करते हैं, इसका मतलब है कि उसने इनफाइनाइट रेजिस्टेंस ऑफर किया होगा।
तो पहले कम रेजिस्टेंस बाद में ज़्यादा रेजिस्टेंस। आपको नहीं लगता ये ट्रांजिस्टर भी कर सकता है? क्योंकि ट्रांजिस्टर का पूरा नाम ही क्या है, transfer of resistor, low resistor और फिर हाई रेजिस्टर, है ना। ये तो ट्रांजिस्टर भी एक स्विच की तरह काम करता है। और अच्छे से इसको समझने के लिए हमें इनपुट कैरेक्टरिस्टिक के ऊपर एक बार और प्रकाश डालना चाहिए। तो input characteristic delta I B versus delta V B E का ग्राफ आप देखिए, ये आप कई बार देख चुके हैं कि जब तक हमारा input voltage cut in voltage से कम रहता है तब तक हमारा करंट जो है बच्चा लोग ज़ीरो रहता है। लेकिन जैसे ही कट इन वोल्टेज यानी कि पोटेंशियल बैरियर से ज़्यादा वोल्टेज हम देते हैं तो हमारा करंट सडनली बढ़ जाता है। हमने यहाँ पर वीसी को कांस्टेंट करके रखा था, अभी अभी ट्रांजिस्टर कॉन्फ़िगरेशन के अंदर अच्छे से पढ़ लिया है। ओके, पॉइंट यहाँ पर यह है कि जब करंट नहीं चल रही है ट्रांजिस्टर के अंदर, बेस करंट ज़ीरो है, तो ऑफ कोर्स आपका आईसी भी ज़ीरो होगा। और अगर आईसी भी ज़ीरो है, आउटपुट करंट भी ज़ीरो है, इसका मतलब है कि ट्रांजिस्टर ऑफ स्टेट में है। मैं रिपीट करता हूँ, मेरे सेंटेंस को ध्यान से समझिएगा। हमारा input less than potential barrier वाला वोल्टेज है तो ट्रांजिस्टर ऑफ स्टेट में बोला जाएगा, चल नहीं रहा है। लेकिन जैसे ही हमारा input voltage greater than the potential barrier voltage होगा, यानी कि इससे हम आगे जाएंगे तो ये करंट बढ़ना शुरू हो जाएगा, तब ट्रांजिस्टर ऑन स्टेट में आ जाता है और सैचुरेट हो जाता है, राइट। अब इसी प्रिंसिपल पे ट्रांजिस्टर एज अ स्विच काम करता है। आइए डायग्राम को समझते हैं। तो ये एन पी एन ट्रांजिस्टर, ये आपका एमीटर, ये आपका बेस और ये आपका कलेक्टर। तो पी से एन की तरफ करंट चलता है, यानी एरो नीचे की तरफ आ जाएगा। यहाँ पर हमने आरसी लिखा है, आरसी की जगह पर आप आरएल भी यूज़ कर सकते हो, लोड रेजिस्टेंस। क्योंकि बच्चा लोग हमें ट्रांजिस्टर को एक्टिवेट करना है तो P department should be plus input side का, और ये आपका माइनस, जिसे आप कहते हो emitter junction should be in forward bias. कौन सी बैटरी, नाम दे दो इसका वी बी बी, और इस तरफ है आपका V C C. N department को मुझे प्लस देना है और उसके अगेंस्ट डिपार्टमेंट को मुझे माइनस देना है, राइट। ठीक है, यहाँ पर जो है आपका वी बी ई बेस और एमीटर के बीच में, और यहाँ पर जो है वो है कलेक्टर एमीटर के बीच का voltage which is V C E. चलिए इनपुट डिपार्टमेंट में हम लोग लगा देते हैं किरचॉफ रूल इनपुट सेक्शन में। तो जब आप इनपुट सेक्शन में किरचॉफ रूल लगाइएगा तो माइनस से प्लस, अच्छा डायरेक्शन ऑफ बेस किधर है, तो करंट का डायरेक्शन बेस का ऐसे प्लस से निकलेगा और माइनस में जाएगा, तो ऐसे है, ठीक है। और ये भी बैटरी का प्लस है तो कलेक्टर करंट का डायरेक्शन भी कुछ ऐसा ही है। तो चलिए इसको हम डिनोट कर देते हैं। तो this is the direction of I B and this is the direction of I C, ठीक, I B and then I C.
ना my dear बच्चा पार्टी, माइनस से प्लस की तरफ गए तो वी बी बी, फिर ये आपका प्लस, ये आपका माइनस, माइनस की आई बी इंटू आर बी, ठीक। फिर ये हम ऐसे चल रहे हैं सर्किट में, इधर हम आएंगे, ऐसे आएंगे तो ये P था, ये N था, मतलब नेगेटिव के साइड में है, तो मैं इसको डिनोट ही कर देता हूँ ताकि आपको कंफ्यूज ना हो। ये प्लस, ये आपका माइनस, ये आपका प्लस, क्योंकि एन पी एन है ना, एन नेगेटिव। तो ये आपका क्या हो जाएगा, माइनस में V B E is equal to zero, यानी अगर मैं V B E input voltage को सब्जेक्ट बनाऊँ तो वो होता है वी डबल बी माइनस में I B and then R B. ये आपका इक्वेशन नंबर वन। अब आउटपुट सेक्शन की बात कर लेते हैं। कलर चेंज करते हैं थोड़ा सा, काफ़ी टाइम समय से हम कलर एक ही ले रहे हैं, चलिए उज्जर कलर ले लेते हैं। आउटपुट सेक्शन की बात करते हैं तो माइनस से plus, as you can see that V C C, फिर माइनस में हो गया आपका आई सी इंटू आर एल, बिल्कुल आपके एम्पलीफायर की तरह, फिर माइनस में V C E is equal to zero. हम आउटपुट वोल्टेज की बात कर रहे हैं, वी सी ई को सब्जेक्ट बनाइए तो V C E is equal to V C C minus में I C and then R L. चलो बच्चा, अब इक्वेशन वन और टू का ही पूरा खेल है, ध्यान से देखना। जब हमारा इनपुट वोल्टेज कट इन वोल्टेज से कम है, ठीक है, तो बेस करंट क्या होगा, ज़ीरो। अगर बेस करंट ज़ीरो है, बेस करंट ज़ीरो है तो ऑफ कोर्स आईसी भी ज़ीरो होगा। अरे बेस करंट ज़ीरो हो गया, टंकी बंद हो गई, एमीटर बीच में टंकी बी और फिर इधर कलेक्टर, बेस करंट नहीं है तो आपका आईसी भी ज़ीरो होगा। अगर आईसी ज़ीरो है उस वक्त आपका जो वीसीसी है, सॉरी VCE equation number two से, वो वीसीसी के बराबर है। थोड़ा वर्ड यूज़ करूंगा वो थोड़ा भारी भड़कम लगेगा, लेकिन अगर फील करोगे तो मज़ा आ जाएगा। और physics को आसान करके पढ़ाऊंगा बच्चा, ये मेरी आदत है, you will be in love with physics. तो पॉइंट यहाँ पर ये है कि आपको सर ने बोला कि जब आपका इनपुट वोल्टेज कम है, किससे, पोटेंशियल बैरियर से, इसका मतलब कि आई बी ज़ीरो है। इक्वेशन टू को ध्यान से देखिए, आई बी ज़ीरो है, इक्वेशन वन से आई बी ज़ीरो है, तो beta is equal to I C upon I B से आई सी भी ज़ीरो हो गया। पूरा खेल आपका आउटपुट सेक्शन का ही है। अगर आई सी ज़ीरो हो गया तो V C E V C C के बराबर हुआ। इस वक्त आई सी ज़ीरो है तो आपका जो आउटपुट वोल्टेज है वो वी सी सी के बराबर है, यानी वोल्टेज का ड्रॉप ही नहीं हुआ। अगर वोल्टेज का ड्रॉप ही नहीं हुआ, वोल्टेज खत्म ही नहीं हुआ, इसका मतलब क्या है, ट्रांजिस्टर ऑफ स्टेट में है। वोल्टेज ड्रॉप हो जाता तो ट्रांजिस्टर ऑन स्टेट होता, तो ये आपका ऑफ स्टेट है। अब इसका दूसरा पहलू सोचो, कि अब आपका input voltage greater than potential barrier है। इस स्थिति में क्या होगा, आईबी चलेगा, आईबी चलेगा तो आईसी भी चलेगा। सवाल ये है कि क्या आईसी चलेगा यानी आईसी बढ़ेगा तो ये हमारा वीसीई घटेगा? आंसर है यस, क्योंकि यहाँ पर सिंबल माइनस का है। वीसीसी तो कांस्टेंट होगा, चलो मान लो 10। अब आईसी इंटू आरएल शुरू में हुआ 2, फिर आईसी बढ़ा 3 इंटू वन, आरएल, आरएल को मैं 1 कर देता हूँ तो 3 इंटू वन टेन माइनस थ्री सेवन, फिर 4 into one ten minus four into one six. तो आप क्या देख रहे हो कि जैसे जैसे आईसी बढ़ेगा वैसे वैसे आपका वीसीई घटेगा। एक सिचुएशन ऐसी आ जाएगी कि आईसी और आरएल इतना होगा कि वो वीसीसी के बराबर होगा, जिससे आपका वीसीई ज़ीरो हो जाएगा। अब बच्चा एक समय में जहाँ पर वीसीई आपका वीसीसी के बराबर था, एक समय में जब आपका वीसीई ज़ीरो है यानी वोल्टेज ड्रॉप हो गया, वोल्टेज ड्रॉप हुआ, वोल्टेज ड्रॉप हुआ मतलब करंट चला है, करंट चला है इसका मतलब ट्रांजिस्टर क्या है, ऑन स्टेट में है। बात आई समझ में अच्छे से? बस टेक्निकल वर्ड यूज़ किए जा रहे हैं, है थियरी एकदम छोटी सी। वोल्टेज ड्रॉप हो जाए भाई साहब तो ट्रांजिस्टर चालू है, वोल्टेज ड्रॉप नहीं हुआ तो ट्रांजिस्टर क्या है, ऑफ स्टेट में है। चमका बढ़िया से, फील आया, एक बार फिर से रिपीट कर दूं, देख लो। इस ग्राफ से तो मेरे को आपको ये समझ,
I can only help with certain things in Hindi. To learn more about this feature,
अरे सीरिया काहे परेशान करती है, सो जा
could you try that again in English?
नहीं सो तो तुम, चलो गई, सीरी भी परेशान करती है। तो बच्चा सिंपल से कहानी ये है कि अगर हमारा पोटेंशियल बैरियर से जो वीबी है उससे हम कम वोल्टेज देते हैं तो ऑफकोर्स यार ट्रांजिस्टर में करंट फ्लो नहीं करेगा। आईबी अगर ज़ीरो है तो आईसी ज़ीरो है, और अगर आईसी ज़ीरो है तो आप देख रहे हो कि वीसी जो है वीसीसी के बराबर है, वोल्टेज ड्रॉप ही नहीं हुआ। बट जैसे ही हमने करंट बढ़ाया, हमने पोटेंशियल बैरियर की वैल्यू बढ़ाई, हमने पोटेंशियल बैरियर की वैल्यू बढ़ाई, बढ़ाते चले गए, तो अब सडनली करंट बढ़ा आईबी, आईबी बढ़ रहा है तो धीरे धीरे आईसी भी बढ़ रहा है। आईसी कितना बढ़ सकता है, इस, इस वाले लाइन को आप देखो। अगर मैं आपको एक डायग्राम दूँ, सर्किट दूँ, ध्यान से देखिएगा, यहाँ पर एक रेजिस्टेंस है और यहाँ पर एक बैटरी वोल्टेज है, अभी समझ में आ जाएगा, 50 वोल्टेज है और ये 10 ओम है। मैं बोलूँ कि 10 ओम के अक्रॉस कितना मैक्सिमम वोल्टेज ड्रॉप हो सकता है, आप बोलोगे सर 50 वोल्ट, 500 वोल्ट तो नहीं हो सकता ना, क्योंकि वो लगा ही किसके अक्रॉस है, 50 वोल्टेज के अक्रॉस है। तो यहाँ से करंट कितनी मैक्सिमम मैक्सिमम फ्लो कर सकती है, 5। तो वही चीज़ आईसी के साथ भी हुआ, आईसी बढ़ते बढ़ते इतना बढ़ गया कि जितना वीसीसी है, यानी पूरी तरह से वो ड्रॉप हो गया, वो सिचुएशन यहाँ आ गई। अगर जब वीसी ज़ीरो हो गया तो फिर ये ऑन स्टेट और यहाँ पर क्या था, off state. This way transistor works as a switch. Done बच्चों, तो ट्रांजिस्टर की पूरी कहानी यहाँ पर होती है ख़त्म। अब लॉजिक गेट के अंदर एंट्री मारते हैं और फिर करेंगे क्वेश्चन। आइए चलिए आगे बढ़ते हैं।
चलिए बच्चा लोग, अब हम लोग करते हैं लॉजिक गेट। यस, तो लॉजिक गेट वैसे जनरली अगर आप सीबीएसई BOARD से देखें तो ये तो है नहीं आपके सिलेबस के अंदर, but NEET point of view से बहुत अच्छे अच्छे और सिंपल सिंपल क्वेश्चन बन जाते हैं। तो खास करके हमें इसके डायग्राम समझने होते हैं, डायग्राम याद रखना होता है, और इसका बुलियन इक्वेशन और एक ट्रुथ टेबल होता है टीटी, जो कि उसकी कार्य प्रणाली को समझाता है, उसके प्रोसेस को समझाता है कि कैसे काम करता है। तो और गेट का डायग्राम कुछ इस तरीके से है। इनपुट अगर आप ए और बी दोगे तो आउटपुट में ए प्लस बी, और क्यों नाम पड़ता है बताते हैं आपको। जैसे मान लो दो input one zero one zero one one zero zero है बी का, तो आपका आउटपुट जो है बहुत सिंपल, वन प्लस वन, दो नहीं लिखना है, वन लिखना है। One zero plus one one, one plus zero आपका वन ही रहेगा, जीरो प्लस जीरो जो है आपका वो ज़ीरो हो जाएगा। वास्तव में यहाँ पर ना physics के साथ साथ थोड़ा सा कंप्यूटर का भी एक जो है मिक्सचर है यहाँ पर। physics जो है इस चीज़ को इस तरीके से कहता है कि जब दो हाई वोल्टेज मिलते हैं, दो हाई सोर्स के इनपुट आते हैं, तो हमें हाई रिजल्ट मिलता है, या तो वन या तो ज़ीरो। जैसे सिक्का आप उछालते हो तो या तो आएगा क्या टॉस जब आप करते हो तो फिर या तो क्या होता है, या तो आपका हेड आता है या फिर आपका क्या आता है, कॉइन आता है, राइट। हेड आता है, कॉइन आता है, मैं बोल रहा हूँ हेड आता है या तो टेल आता है। काफ़ी देर से मैं रिकॉर्डिंग कर रहा हूँ so that you can see कि कितनी इंटेंसिटी के साथ पढ़ा रहा हूँ। तो हेड आता है या तो टेल आता है। बारिश होगी आज तो बारिश हो सकती है, नहीं हो सकती है। इंडिया मैच जीतेगा, हारेगा, इंडिया मैच जीतेगा, वर्ल्ड कप जीतेगा इस बार बाय द वे। तो ऐसे सिचुएशन जहाँ पर ना यस और नो में आंसर आता है वो होता है लॉजिक गेट। दो इनपुट ऐसे आए जैसे 10 वोल्टेज, 20 वोल्टेज, 30 वोल्टेज, तो सर्किट जो है इसमें से या तो मैक्सिमम को पकड़ेगा 30 वोल्टेज या तो मिनिमम को पकड़ेगा 10 वोल्टेज। जैसे बहुत सारे इनपुट है 20, 30, 25, 50, तो मैक्सिमम को 1 काउंट करता है सिस्टम और जो मिनिमम उसको 0 काउंट करता है। और अच्छे से इसको समझने के लिए आप जरा इस सिस्टम को समझिए। यहाँ पर दो स्विचेस लगे हैं, यहाँ पर एक लाइट लगी है। ये लाइट आपको तभी जलती हुई दिखेगी तब जब एक स्विच क्लोज हो या दोनों स्विच क्लोज हो। अगर दोनों ओपन है तब लाइट नहीं जलेगी, यानी आउटपुट वोल्टेज नहीं, नहीं है, मतलब ज़ीरो है। अब देखिए इसका लॉजिक बन गया कि इनपुट अगर हाई है, बी है, दोनों हाई है तो वन आ रहा है, one plus one one, zero plus one one, one plus zero one, zero plus zero zero, मतलब कि दोनों अगर ऑन है, दोनों इस तरीके से खुले हुए हैं, ज़ीरो है ज़ीरो है, तो आपका आउटपुट भी क्या होगा, ज़ीरो होगा। This is all about the logic gate and इसे कहते हैं और गेट। ऐसे ही एक होता है एंड गेट, नाम से याद रखो डी, ड, तो इसका आ, आकार जो होता है इंग्लिश के डी लेटर की तरह होता है और यहाँ पर डॉट रहता है। अच्छा, और गेट नाम क्यों पड़ा? आउटपुट आपको एक तभी मिलेगा जब दोनों में से एक, या तो ए या फिर बी, वर्ड आ रहा है या इंग्लिश में और, वेदर ए और B is one then you get result one, that's why the name is और गेट। अच्छा, एंड गेट में डॉट होता है, यानी वन इंटू वन कर दो तो आपका क्या रहता है, नॉर्मल मैथ्स चलेगा यहाँ पर तो, क्योंकि मल्टीप्लीकेशन है तो one zero zero and then zero. बात समझ रहे हो आप? अगर मैं इसको सर्किट के हिसाब से एनालाइज करवाऊँ तो देखिए, जैसे यहाँ पर एक स्विच है और यहाँ पर एक स्विच है, ठीक है, और हमारी लाइट यहाँ पर लगी हुई है और ये मैंने लगा दिया मेरा बैटरी खूबसूरत सा। तो सवाल मेरा ये है कि अगर मान लीजिए कि मुझे इस लाइट को चलाना है तो लाइट तभी चलेगा जब दोनों क्या हो, दोनों क्लोज हो। तो एक ही बार आउटपुट मेरा वन मिल रहा है, वन प्लस वन वन, बाकी सब टाइम पे क्या होगा, जीरो होगा। भले ये क्लोज है, भले ये क्लोज है, एक ही क्लोज है तो नहीं चलने वाला, दोनों क्लोज होंगे तभी चलेगा, राइट। तो this is all about the and gate. एक होता है नॉट गेट, इसको इन्वर्टर भी बोलते हैं, ये सिग्नल को उल्टा कर देता है। इसका डी जैसा सिंबल होता है, ये पी एन जंक्शन डायोड जैसा है, सर्कल रहता है आगे खाली। तो ए है तो ए बार हो जाएगा, मतलब अगर वन है तो ज़ीरो, ज़ीरो है तो वन। फिर यूनिवर्सल गेट क्या होता है? यूनिवर्सल गेट का मतलब होता है कि आपके जो logic main fundamental logic gates हैं, और gate, and gate, not gate, इनको मिला दीजिए। और गेट और नॉट गेट को मिला दो तो नॉर गेट बन जाता है। खाली नॉर गेट में आगे सिंबल सर्कल का लगा दीजिए। ए प्लस बी था, ऊपर बार कर दो तो ए और बी, ए प्लस बी, तो one plus one one, one plus zero one, zero plus one one, zero plus zero zero. लेकिन जैसे ही हम ए प्लस बी बार करेंगे तो ये वन का जीरो, वन का जीरो, वन का जीरो, जीरो का वन हो गया, तो ये नॉर गेट है। इसी तरीके से नैंड गेट यानी एंड गेट और नॉट गेट को मिला दो, आगे बस खाली डी है तो यहाँ पर सर्कल कर दो, ए डॉट बी का बार, सेम प्रोसीजर वही जीरो वन वन वन, इसमें तीन बार आपका आउटपुट एक मिलेगा, यहाँ पर जो है तीन बार आपका आउटपुट जीरो मिल जाता है। This is nor gate. इसके अलावा भी आपके NEET में है X or gate. X or gate or gate ही है, बस इसके सिंबल में आगे थोड़ा ये कर दीजिए और इसका बुलियन इक्वेशन है ए प्लस में सर्कल बना करके बी करो। अगर ओवरऑल मैं इसको तोड़ूं तो A bar dot B plus A dot B bar, इसका ट्रुथ टेबल बनाइए, दो इनपुट ले लीजिए, one one zero zero one zero one zero, high low high low, ऐसा हाई लो हाई लो नहीं, high voltage and low voltage. So अगर आप ए बार देख रहे हो तो वन का जीरो, वन का जीरो, जीरो का वन एंड देन जीरो का one. Again if you are observing B bar तो वन का जीरो, जीरो का वन, वन का जीरो, जीरो का वन, उल्टा। फिर ए बार डॉट बी मतलब कि इन दोनों का multiplication, one into zero zero, zero into zero zero, one into one one and zero into one zero. Now we have to find A dot B bar, तो ये रहा ए और ये रहा B bar. So one into zero zero, one into one one, zero into zero, A dot B bar है ना, तो one into zero zero and then one into one that is one, zero into zero zero होना चाहिए यहाँ पे, राइट, और, uh, zero into one again it is zero. बच्चा आप यहाँ पर एक चीज़ बहुत ध्यान से समझेंगे कि आपका आउटपुट एक तभी है जब कोई भी एक इनपुट आपका एक है। मैं इसे थोड़ा सा करेक्ट करता हूँ, रुकिए, मैंने गड़बड़ी कर दी बच्चा, मैंने यहाँ ज़ीरो कर दिया, मैं, मुझे ये देखना चाहिए था ना, तो वो ज़ीरो पहले से है ही, तो दैट वाज माई मिस्टेक। ठीक है, तो ए डॉट बी बार में ये zero into one that is again zero, but at the end हमें तो वाई चाहिए, तो वाई जो है वो क्या है, तो इन दोनों का सम है, तो zero plus zero zero, zero plus one one, one plus zero, या इट वॉज राइट, तो यहाँ पर वन रहेगा। अब वो स्टेटमेंट मेरा सही हो गया कि आपका वन तब आएगा जब, ये देखो ध्यान से, दोनों में से कोई भी एक इनपुट आपका वन हो, ए और बी में से कोई भी एक इनपुट वन है तब आपका रिजल्ट वन आ रहा है, अदरवाइज दोनों सेम है तो ज़ीरो हो जा रहा है, फिर भले चाहे वो एक एक हो चाहे वो ज़ीरो ज़ीरो हो। ये एक्स और गेट, एक्स नॉर गेट भी है, तो एक्स नॉर गेट में खाली आगे सर्कल है और यहाँ पर सर्कल करके डॉट है, बट इनके बुलियन इक्वेशन प्लीज़ याद रखना, ये बहुत इंटरेस्टिंग और बहुत इंपॉर्टेंट भी होता है। तो ये है A dot B, A bar dot B bar, ठीक है, सेम प्रोसीजर मैंने फॉलो किया, आप इसको देख लीजिए अच्छे से। तो आपका वाई में देखो एक बार वन यहाँ पर है और एक बार वन यहाँ पर है, मतलब बहुत सिंपल है कि दोनों इनपुट आपके सेम होने चाहिए, भले एक हो भले जीरो, तब आपका हाई वोल्टेज मिलता है। This is X NOR gate. इसके अलावा इस चैप्टर के अंदर आपको कुछ लॉज याद रखने हैं, कुछ रूल्स याद रखने हैं जो कि बड़े सिंपल हैं। और गेट में ए प्लस जीरो का रिजल्ट ए है, मतलब कि अगर यहाँ वन है तो यहाँ वन आएगा, यहाँ जीरो है तो यहाँ जीरो आएगा। देखिए one plus zero, one plus zero one, zero plus zero zero, यानी ए जो भी वही आंसर आ रहा है। बस सिंपल लॉजिक ये याद रखो कि जहाँ जहाँ पर ए है बच्चा लोग वहाँ वहाँ पर आप कंसिडर करिए या तो वन या तो जीरो, तो उसी हिसाब से आपको आंसर मिलेगा। फिर इसी तरह से डी मॉर्गन्स थियरम है, ए प्लस बी का बार करेंगे तो A bar dot B bar आता है, और ए डॉट बी बार करते हैं तो A bar plus B bar आता है। It's done, your entire chapter का कॉन्सेप्ट इज डन। इसके बाहर का NEET से कुछ भी नहीं आ सकता है, प्रॉमिस यू। अगर आप इसको अच्छे से देख लिए हो बच्चा लोग तो इस वीडियो को ज़रूर शेयर करना। इसके सारे नोट्स भी मैं आपको टेलीग्राम में प्रोवाइड कर दे रहा हूँ। डेली क्लासेस के, अ, जो नोट्स हैं वो भी टेलीग्राम में आते हैं। S S P do not forget, and it would be great if you follow me on Instagram sachin sir physics as well. चलिए आइए क्वेश्चन करते हैं, जो कि मैंने आपको बोला है कि जेनर डायोड, कल मुझे आप अलग टी शर्ट में देख रहे थे, आज अलग देख रहे हैं। ये आई थिंक चार से पाँच बार की रिकॉर्डिंग हो गई। ठीक है, चलो अब हम क्वेश्चन करते हैं, आ जाइए बच्चों। आगे बढ़ने से पहले ये टेबल आप बहुत अच्छे से देख लो, क्योंकि मैंने पहले भी बताया था कि ट्रांजिस्टर के तीन फॉर्मेट हैं। आपका कॉमन एमीटर से रिलेटेड हमने बहुत सारी चीज़ें पढ़ी, बट कॉमन बेस और कॉमन कलेक्टर रह गया। ठीक है, ये आ सकता है न्यूमेरिकल, आपके एनसीईआरटी में कॉमन एमीटर को लेकर के समझाया, लेकिन क्वेश्चन आपके NEET में आ सकता है। तो ये पूरा टेबल ही मैंने आपके सामने बना करके रख दिया है, एक समझोगे बाकी सब आ जाएगा। देखिए कॉमन बेस में आपका बेस जो होता है वो कॉमन हो जाता है, तो आपका आउटपुट कलेक्टर और एमीटर हो जाता है। तो ये अगर आउटपुट अपॉन इनपुट करोगे तो वो आपका हो जाएगा current gain, IC upon IE, alpha से रिप्रेजेंट करते हैं। लेस देन वन क्यों है? क्योंकि कलेक्टर की करंट एमीटर से छोटी है, ऊपर कम करंट नीचे ज़्यादा, तो ऑफकोर्स लेस देन वन होगा। फिर हम कॉमन एमीटर तो हम पढ़ चुके हैं कि एमीटर को अगर आप कर दोगे तो आईसी और आईबी ये आउटपुट अपॉन इनपुट हो जाएगा। ग्रेटर देन वन क्यों है? क्योंकि बेस से कलेक्टर करंट ज़्यादा होता है, ऊपर वाली वैल्यू ज़्यादा है, इसलिए हम इसको बीटा से रिप्रेजेंट करते हैं। याद करने का तरीका, बीटा में नीचे आईबी आएगा। फिर हम बात करें कॉमन कलेक्टर की, तो कॉमन कलेक्टर में कलेक्टर कॉमन हो गया, तो आउटपुट में कौन है एमीटर और इनपुट में कौन है बेस, तो उल्टा कर दीजिए बच्चा इसका, आई ई अपॉन में I B, emitter of course बड़ा होगा इसलिए ग्रेटर देन वन है, उसको रिप्रेजेंट करते हैं किससे, गामा से। फिर इनके वोल्टेज गेन का फॉर्मूला ये हमने सब निकाल रखा है, आउटपुट अपॉन इनपुट ये तुमने किया ही है। तो अब यहाँ पर आउटपुट वोल्टेज में कौन होगा, तो आई सी इंटू आर एल, और यहाँ पर कौन है एमीटर है, तो आई ई इंटू आर आई। ठीक है, तो ये देखो आई सी अपॉन में आई आपका अल्फा हो गया, तो जहाँ पर बीटा था वहाँ पर अल्फा है, R L upon R I, R L upon में आर आई, आर एल अपॉन में आर आई, बस यहाँ पर गामा है। जहाँ जहाँ पर बीटा था वहाँ वहाँ पर अल्फा और गामा अटैच कर दीजिए, एक जैसा लगेगा आपको। फिर हमने पावर गेन भी निकाला था, beta square R L upon R I, तो यही alpha square R L upon R I हो जाएगा किसके अंदर, कॉमन बेस के अंदर, और gamma square R L upon R I हो जाएगा किसके अंदर, कॉमन कलेक्टर के अंदर। और फेज डिफरेंस सब में सेम फेज होता है, लेकिन कॉमन एमीटर के अंदर अपोजिट फेज होता है, मतलब अगर आपका इनपुट ऐसा तो आपको आउटपुट इस तरीके से मिलेगा, राइट। फिर एप्लीकेशन में for high frequency amplifier, for audible frequency amplifier, और ये है फॉर इम्पीडेंस मैचिंग में कॉमन कलेक्टर का यूज़ करते हैं। इसको आप अच्छे से देख लेना। चलो अब हम क्वेश्चन करते हैं। यस, ये रहा जेनर डायोड का सवाल जो काफ़ी टाइम से आपके माइंड में चल रहा था कि कब हम करेंगे जेनर डायोड के क्वेश्चन को। तो मैं कलर थोड़ा सा आ, क्या सिलेक्ट करूँ, क्या सिलेक्ट करूँ, क्या सिलेक्ट करूँ, नीला कर लेता हूँ, राइट। तो what is the value of the current I in the given circuit. So बच्चों यहाँ पर छः वोल्टेज है, तो ऑफ कोर्स ये छः वोल्टेज जेनर डायोड है, मतलब इसके अक्रॉस में भी छः वोल्टेज ही रहेगा इस वन किलो ओम के। तो I is equal to V by R करोगे तो अट्ठारह माइनस छः बटे में पाँच सौ, सही है। Yes, the correct answer is what, twenty four milli ampere. बिल्कुल बहुत सिंपल क्वेश्चन जेनर डायोड क्या आता है। सेमीकंडक्टर बहुत ही प्यारा सा सब्जेक्ट है, बहुत ही प्यारा सा टॉपिक आता है आपके physics में, अगर फील कर लोगे तो लाइफ टाइम तक गलती नहीं होगी। आगे बढ़ते हैं।
ये देखिए इन, हाँ ये बहुत अच्छा क्वेश्चन है, बढ़िया सवाल है, थोड़ा सा और छोटा कर दूं मैं तो आपको पूरा सवाल देखिए। यस सवाल देखिए, in a PNP transistor about ten raise to ten electrons enter in the emitter in one microsecond when it is connected to a battery. तो अगर मुझे करंट चाहिए तो आई का इक्वेशन क्या होता है, क्यू बाई टी, ऊपर से ये एमीटर के अंदर एंट्री मार रहा है तो आई ई है। चार्ज का फॉर्मूला क्या होता है बच्चा, एन ई अपॉन में टाइम, टाइम कितना बोल रहा है वन माइक्रो सेकेंड, यानी टेन पावर माइनस सिक्स, एन कितना बोल रहा है टेन पावर टेन, और ई कितना होता है one point six into ten raise to minus में नाइनटीन। यहाँ से आपको आई ई आ जाएगा, बेसिकली ये मिली एम्पियर में होगा। अब ध्यान से समझना, यहाँ होता है एमीटर, यहाँ होता है बेस और यहाँ होता है कलेक्टर। कह रहा है कि दो परसेंट इलेक्ट्रॉन कंबाइन हो गए होल के साथ, अगर यहाँ दो परसेंट बैठे तो नाइन्टी एट परसेंट तो यहाँ आ गए ना, बट ये दो परसेंट किसका है, एमीटर करंट का ही है। यानी कि हमारा जो आई बी होगा वो बेसिकली है टू परसेंट ऑफ आई ई, यानी कि दो बटे में hundred divided by I E. I E आपको यहाँ से मिल गया है तो यहाँ से आपको आई बी मिल चुका, मिल चुका है। अब इसी तरीके से जो कलेक्टर करंट है वो 98% यानी 98 बाई हंड्रेड इंटू आई ई। तो आपके पास तीनों करंट आ गए, मैंने आगे क्वेश्चन नहीं देखा बट तीनों करंट आ गए, पूछा यही तो है। तो एक आपसे पूछा था, क्या पूछा था कि आई ई, आई बी और आई सी, वो हमने तीनों निकाल लिया। अब अल्फा पूछा है, alpha I C upon I E और बीटा आपका आई सी अपॉन में I B, that's it. Next question देखिए, सॉल्यूशन भी है, ये आपको टेलीग्राम में मिल जाएगा। टेलीग्राम का लिंक वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में है। मैं बार बार कह रहा हूँ बिकॉज ये नोट्स आपको लाइफ टाइम तक हेल्प करने वाले हैं। The collector supply voltage in common emitter transistor amplifier is ten voltage. बहुत इंटरेस्टिंग क्वेश्चन, ट्रांजिस्टर के क्वेश्चन ऐसे ही आते हैं। कलेक्टर सप्लाई वोल्टेज, ठीक है, यानी कि वी सी सी दे रखा है ten voltage. The base current is ten micro ampere, यानी कि डेल्टा आई बी है ten micro ampere in the absence of the signal voltage, right? And the voltage between the collector and the emitter, यानी कि VCE is basically 4 voltage. The current gain beta of the transistor is 300, beta आपके पास में 300 है। Calculate the value of the load resistance RL. बच्चा बहुत ध्यान से समझिए, आपके पास में VCE है, आपके पास में IB है 10 माइक्रो एम्पियर और आपके पास में बीटा है, और आपसे क्या बोल रहा है, लोड रेजिस्टेंस RL। तो अब हम क्या निकाल सकते हैं, ट्रांस कंडक्टेंस, ठीक है। ट्रांस कंडक्टेंस का फॉर्मूला डेल्टा आई बी अपॉन में वी सी ई है, ये निकल जाएगा, राइट। अच्छा, ये इक्वेशन डेल्टा आई बी को थोड़ा सा देखो चेंज करो, एक मस्त इंटरेस्टिंग रिजल्ट आपके सामने आएगा। अगर मैं इसको डिवाइड करूं डेल्टा आई बी को डेल्टा आई सी के साथ और इसको भी डेल्टा आई सी के साथ डिवाइड करें। थोड़ा ध्यान देना, मैं अगर गलत करूँ तो प्लीज़ कमेंट करना। जस्ट अ सेकेंड बच्चों, बच्चा लोग माफ़ी चाहेंगे, मैंने ये इक्वेशन जल्दबाजी में गलती लिख दिया है, इसके लिए क्षमा प्रार्थी हो जाता है, इतने देर से पढ़ा रहे हैं तो। Delta I C upon delta V B होता है और मैं G M is equal to beta upon R I एक फार्मूला ला रहा था जो कि उससे आ ही जाएगा, बट इस क्वेश्चन के लिए ये हम नहीं कर सकते। उसका रीज़न है ट्रांजिस्टर है तो ट्रांजिस्टर के अंदर दो इक्वेशंस तो आपके दिमाग में फिट होने चाहिए, एक तो इनपुट वाला और एक तो आउटपुट के अंदर। तो देखिए हमारे पास ना बीटा है, तो बीटा का जो फॉर्मूला है वो आपका डेल्टा आई सी अपॉन में delta I B, right. Now beta और आई बी से आप डेल्टा आई सी तो कैलकुलेट कर ही सकते हैं, और एक बार अगर आपके पास में आई सी आ गया तो आउटपुट सेक्शन के अंदर जब हम किरचॉफ रूल लगाएंगे जो कि हमने किया है इस सेशन के अंदर, तो वी सी सी माइनस में I C into R L minus में V C E is equal to zero, correct. अब आपके पास में वी सी सी है, आपके पास में आई सी है, आई सी आपने निकाल लिया, आर एल आपको निकालना है और V C C, V C E given है चार वोल्टेज, तो यहाँ से आप आंसर ला सकते हैं। प्लीज़ इसका आंसर कमेंट सेक्शन के अंदर कमेंट करके जरूर देना। चलो नेक्स्ट, हाँ देखिए सेम इक्वेशन, राइट। आइए आगे बढ़ते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन में है the width of the depletion region is 400 nanometre, the intensity of the electric field depletion region is इतना, तो the value of potential barrier. It's very simple, V is equal to E D बच्चा लोग, so V is equal to E D, पहले का आंसर आ जाएगा। दूसरे में बोलता है minimum energy required by an electron to move from N type to P type, तो it's simple again, E is equal to H C by lambda. आपके पास में एच है, आपके पास में सी है, H is six point six two five ten to minus thirty four, C is equal to three into ten to eight, so wavelength is given which is 400 nanometer, place करिए, you will get your answer. चलिए आगे बढ़ते हैं। For NPN transistor about 7%, uh, the similar to the previous one. NPN transistor about 7% of electron entering the base from emitter recombines with the hole. तो 7% बेस में बैठ रहे हैं, इसका मतलब है कि जो बेस करंट है वो है आपका 7% ऑफ आई ई, और जो आपका कलेक्टर करंट है वो है 93% of I E, right. So the result the collector current being 18.6, तो कलेक्टर करंट आपका 18.6 है तो आई ई आ जाएगा। अगर आई ई आ गया तो फिर आपके पास में आई बी भी आ जाएगा। Calculate the emitter current, of course I C given है तो आई ई आप निकाल चुके हैं। Current gain, current gain beta is equal to what, that is I C upon में आई बी। डन, ठीक है। Next question, the base current changes by 200 micro ampere, इसका मतलब ये किसकी वैल्यू है, डेल्टा आई बी की। When a 200 millivolt signal is applied at the input of the common emitter amplifier, तो ये आपका हो गया डेल्टा वी बी ई।
Find the input resistance, आपको आर आई पूछा है, क्या कमाल करते हो बच्चों। R resistance is equal to what, voltage upon में करंट, तो सिंपल है वी बी ई अपॉन में डेल्टा आई बी रख दीजिए, आपको आंसर मिल जाएगा। आउटपुट वोल्टेज यानी कि V C E, what is the voltage gain, कमाल करते हो बच्चा लोग। <laughs> वोल्टेज गेन आपका क्या होता है, वोल्टेज गेन होता है वी सी ई अपॉन में वी बी ई। एक बार अच्छे से पूरे लेक्चर को देखोगे तो आपको हर चीज़ बहुत आसान लगने लगेगी, क्योंकि मैंने ट्रांजिस्टर के सर्किट के अंदर ही V B E, V C E सब अच्छे से डिनोट करके बताया। तो अब आपके पास में आउटपुट वोल्टेज 2 वोल्टेज है और इनपुट वोल्टेज 200 मिली वोल्टेज है, तो here is your simple answer, voltage gain भी आ जाएगा। हाँ, ये क्वेश्चन काफ़ी इंटरेस्टिंग है। ऐसे क्वेश्चन में थोड़ा सा बच्चा डरता है, बट अभी देखो कितना आसान लगेगा आपको। In the circuit shown in figure on applying 5 voltage at the base resistor, यहाँ पर 5 वोल्टेज दिख रहा है आपको। Both the V B and V C voltage becomes 0। आपसे बोलता है then calculate I C, I B and beta. कुछ नहीं करना है, इसके अंदर आप किरचॉफ रूल लगा दो आंख बंद करके। तो ये देखिए 5 वोल्टेज, फिर minus I B into R B, फिर बच्चा ये आपका एन पी एन ट्रांजिस्टर है तो आप एन की तरफ जा रहे हो, right. This is your collector, this is your base and this is your emitter. तो वी बी ई है ये वोल्टेज, इसलिए मैं यहाँ पर लिखूंगा माइनस में V B E is equal to 0। अब सवाल के अंदर वी बी ई आपका खुद ही 0 बोल दे रहा है, ये रहा। तो 5 इज इक्वल टू क्या हो गया, आई बी इंटू आर बी। लीजिए बेस रेजिस्टेंस कितना दिया है, 100 किलो ओम, तो आपका आर बी निकल गया, सॉरी आई बी निकल गया। इसी तरीके से आप इस वाले लाइन में लगा दीजिए किरचॉफ रूल्स, तो प्लस फाइव वोल्टेज, फिर माइनस में I C into this R C and minus में V C E is equal to 0। ये तो ऑलरेडी 0 है, तो इस इक्वेशन से आपको आई सी भी मिल जाएगा, खेल खत्म। अगर बीटा चाहिए तो beta is equal to I C upon में आई बी, दोनों चीज़ें आपके पास अवेलेबल है। That's it. आ जाओ नेक्स्ट एक और कर लेते हैं सर्किट वाला, ताकि आपको क्लैरिटी रहे। So for the circuit shown in the figure, यहाँ पर आंसर दे रखा है हमने ताकि आपको गलती ना हो। तो इस तरीके का सर्किट दे रखा है, सारी अमाउंट है, आई बी है, आर बी है, आर एल है, आई सी है, वी सी सी है, सब है। Calculate the value of V B E and V C E. तब हम यहाँ पर किरचॉफ रूल लगाएंगे। करंट यहाँ से एंट्री मार रहा है प्लस, यहाँ से बाहर जा रहा है माइनस। तो हम सबसे पहले इस वाले लाइन पे ऐसे लगा देते हैं किरचॉफ रूल, ठीक है। तो अब क्योंकि ये दोनों लाइन कनेक्टेड है वी सी सी के साथ, तो वी सी सी माइनस में आई बी आर बी माइनस में V B E is equal to 0। समझ पड़ा बच्चा? यहाँ से मैं चला वी सी सी, फिर प्लस से माइनस की तरफ गए तो माइनस में आई बी आर बी, फिर आप इधर गए, फिर आप इधर गए, तो वी बी ई आपका माइनस होगा। क्यों? क्योंकि ये एन है, ये पी है, ये एन है, तो ऑफकोर्स नेगेटिव की तरफ जा रहे हो, इसलिए यहाँ पर माइनस में वी बी।
You have given V C C, R B आपके पास में है, वी बी ई निकालना है, वी सी सी आपके पास में है, अच्छा आई बी भी है तो वी बी निकल गया, खेल ख़त्म हो गया यहीं पे। अगर इसी तरीके से हम इस वाले लाइन पे भी अप्लाई कर दें तो वी सी सी माइनस में I C into R L minus में V C E is equal to zero. So from this equation you can get the value of V C E. That's it. So मेरे प्यारे बच्चों, यहाँ पर आपका पूरा चैप्टर होता है समाप्त। अब आपको ये दो तीन बार आ गया, अच्छा मैं जितने बार करूँगा उतने बार आएगा। कॉपी द पेज नहीं, यस। सो बहुत बहुत शुक्रिया, थैंक यू सो मच, दिल से आप सभी लोगों का शुक्रिया फॉर वॉचिंग दिस वीडियो। बहुत अच्छा लगेगा बच्चा लोग अगर आप लोग अपने प्यारे प्यारे कमेंट देते हैं और वीडियो को शेयर भी करते हैं। इसी तरीके से प्रचंड Batch के अंदर लगातार NEET के सारे जो वीडियोस हैं आपको वो मिलते रहेंगे। इन्हें शेयर करिए अपने दोस्तों के साथ, देखिए, अच्छे से सीखिए। आपको कोई भी फीस यहाँ पर नहीं देना है, सिर्फ अपना प्यार देना है। एंड एक चीज़ ज़रूर ध्यान रखना कि अगर आप लोग नए हो इस चैनल पर तो सब्सक्राइब कर लेना। एंड साथ ही साथ कुछ इंटरेस्टिंग फैक्ट्स के लिए भी आप अपने बाबा एसएसपी के दूसरे चैनल एसएसपी शॉर्ट्स को भी ज़रूर सब्सक्राइब कर लीजिएगा। इन सभी के लिंक वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में है। नोट्स जो है वो भी आपको टेलीग्राम में मिल रहा है। एंड कुछ भी दिक्कत होती है आप मुझसे लाइव जुड़ सकते हो इंस्टाग्राम पर। इंस्टाग्राम की आईडी sachin sir physics है। तो बहुत बहुत शुक्रिया बच्चा लोग, thank you so much, see you all in the next session. Till then do whatever you want to do man, but don't trouble your mom. Take care, love you all, जय हिंद।